चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा ना एक छोटा सा और सिंपल सा कॉन्सेप्ट है और एक चैप्टर है बिल्कुल फर्स्ट और एकदम न्यू चैप्टर। और इस चैप्टर का ना आपका मैंने पहले ही बताया कि अकाउंट से कोई रिलेटेड नहीं है। चैप्टर का नाम क्या है? leverage. एक बार पहले समझ लेते हैं sir what is the leverage, leverage का मीनिंग क्या है, leverage होता क्या है, वो सारी चीजें समझ लेते हैं आज जो हम चैप्टर स्टार्ट करें। बेसिकली हमारा leverage चैप्टर है। सर leverage का मीनिंग क्या होता है? अगर हम सिंपल शब्दों में बात करें तो इजी। सर इजी का मतलब हम कम एफर्ट लगा के, बहुत कम एफर्ट लगा के हम ज्यादा से ज्यादा आउटपुट निकाल पाए। और ये हम टर्म्स में, फाइनेंस के टर्म्स में बात कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपका सेल्स जो है वो सौ रुपए का है और मेरा प्रॉफिट जो है वो मान लेते हैं दस रुपए का है। ठीक है, हमारा सेल्स कितने का था? सौ रुपए का, और प्रॉफिट कितने का था? दस रुपए का। अगर मेरा सेल्स हो एक सौ पचास रुपए तो मेरे सेल्स में कितने परसेंट का इंक्रीमेंट लग गया बताओ? सौ से अगर डेढ़ सौ हुआ तो कितने परसेंट का इंक्रीमेंट लग गया? तो हमारा फिफ्टी परसेंट बढ़ गया। लेकिन प्रॉफिट मेरा हो गया, प्रॉफिट कितना हो गया? सीधा दस से बीस। अब देखो दोनों में डिफरेंस है, हमारा सेल्स में इंक्रीमेंट कितना लगा? फिफ्टी परसेंट, लेकिन प्रॉफिट में कितना इंक्रीमेंट लग गया हमारा? प्रॉफिट में कितना इंक्रीमेंट लग गया हमारा? वॉइस नॉट क्लियर, इको आ रही है। वॉइस तो इंक्रीज तो कर दूँगा लेकिन इको साउंड है ना, ये दिक्कत दे रहा है। इको साउंड क्या है? कोई फिल्टर भी नहीं लगाया मैंने तो। देखना पड़ेगा ये। चलो अभी देखो रिकॉर्डिंग, नो डाउट आपको रिकॉर्डिंग ठीक मिल जाएगा क्योंकि पता नहीं क्या इशू आ रहा है। सर ठीक है, क्लियर है, अब ठीक है, अब ठीक है वॉइस। बच्चे कह रहे हैं अब ठीक है, देखना एक बार धीरज, पहले से बेटर है क्या है? मैंने एक फिल्टर था वो हटा ही दिया इसमें से।
पहले से ठीक है ना? चलो कोई बात नहीं, स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है ना। तो मैं क्या कह रहा था, अगेन देखिए, हमारा चैप्टर है leverage financial management का। अभी आपने एक माइंड से एक दिमाग निकाल दीजिए कि हम financial management पढ़ रहे हैं, और एक दिमाग निकाल दीजिए कि हम एक सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं। आप ये देखिए कि मेरे कुछ एक सवाल है, उस सवाल का आप धीरे धीरे, आपको पता है वो, बस मैं आपसे पूछता जाऊंगा, आप जवाब देते जाइएगा, आपको पता चल जाएगा कि व्हाट इज, मतलब कि हम सीखने क्या वाले हैं। सिंपल सी बात है। सब्जेक्ट दिमाग से निकाल दीजिए, एक हम कॉलेज की पढ़ाई कर रहे हैं, ये सब चीजें दिमाग से निकाल दीजिए। मेरा कंसर्न है, एक वर्ड है leverage, और ये इंग्लिश वर्ड है, और हम कॉमर्स में इसके इजी वर्ड से जाना जाता है। इसको समझते हैं, जैसे मेरा सेल्स मान लो कि सौ रुपए था, अब मेरा सेल्स डेढ़ सौ हो गया, तो मैं आप सभी से बोलूंगा कि फटाफट बताइए परसेंटेज के टर्म्स में कि हमारा सेल्स कितने परसेंट बढ़ गया। कमेंट में भी बच्चे बताएंगे, आप भी बताएंगे जो बच्चे ऑफलाइन है, कि हमारा सेल्स कितने परसेंट बढ़ गया। तो जवाब है सर सौ से एक सौ पचास हुआ, तो हमारा फिफ्टी परसेंट हमारा क्या बढ़ गया सर। इसके बाद हमारा प्रॉफिट कितना है, दस रुपए, और दस रुपए से हमारा प्रॉफिट कितना हो गया, बीस रुपए हो गया। तो आप मुझे जवाब दीजिए कि हमारा प्रॉफिट कितने परसेंट बढ़ गया, तो जवाब होगा, मैंने इजी क्यों बोला, अब देखिए हमने सेल्स को बढ़ाने में एफर्ट कितना लगाया है, पचास परसेंट, लेकिन प्रॉफिट बढ़ने में एफर्ट कितना लगा, मतलब उतना एफर्ट नहीं लगा लेकिन प्रॉफिट बड़ी तेजी से बढ़ गया। सेम इसको हम समझते हैं, जैसे आप सिंपल सी बात है, कम एफर्ट, जैसे कि चैप्टर के थीम ही ये है, अगर आप इस पॉइंट को अगर देखते हैं तो बड़ा इजीली समझ में आ जाएगा। जैसे आपने ये देखिए, आपने कभी ना कभी ये गेम प्ले किया होगा, अगर खेला है ये गेम तो ठीक, नहीं तो देखा होगा। अगर कोई यहाँ पे बहुत कमजोर सा इंसान बिठा दिया जाए और यहाँ पे कोई ताकतवर इंसान बिठा दिया जाए, और दोनों को अगर इंडिविजुअल बोला जाए, कमजोर इंसान को कि भाई ताकतवर इंसान को, बहुत मोटे इंसान को उठाओ गोद में, तो नहीं उठा सकता वो। क्यों नहीं उठा सकता? उसकी कैपेसिटी नहीं है, लेकिन कुछ टेक्निक्स लगाने से वो कर सकता है। आपने ये सी सौ वाला गेम देखा होगा जिसके अंदर अगर एक कमजोर इंसान भी इधर बैठ जाए तो इस साइड अगर हेल्थी हेल्दी इंसान भी कोई बैठा हो तो वो इसको उठा सकता है एफर्ट लगा के। तो इसका क्या मैसेज है? मैसेज ये है, यहीं से ड्राइव हुआ वर्ड leverage, कि एफर्ट कम, यानी ये बहुत, अब वेट इधर ज्यादा है लेकिन ये इसको उठा सकता है। गेम तो यही चलेगा ना, एक बार ये उठाएगा, एक बार ये उठाएगा, अगर एक ही उठा के बैठ जाएगा तो गेम ही नहीं चलेगा ये तो। तो ये इसको उठा सकता है, कम एफर्ट लगाएगा, एफर्ट मतलब पावर कम लगेगा और ये उठा सकता है। तो इसी से हमारा leverage वर्ड को लिया गया है। leverage का मतलब है कम एफर्ट और ज्यादा रिजल्ट। एफर्ट कम है और रिजल्ट कितना मिल गया, कम एफर्ट रिजल्ट ज्यादा। अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखते हैं, यहाँ पे जो मैं बता रहा था, एफर्ट सेल्स में कितना लगा, पचास परसेंट, और प्रॉफिट में हंड्रेड, यानी प्रॉफिट आपका रिजल्ट ही है। हर बिजनेस के लिए प्रॉफिट क्या है, रिजल्ट है। और हर बिजनेस के लिए एक मार्केट में सामान को बेचना क्या है, एफर्ट है। एफर्ट उसने पचास परसेंट का मारा बढ़ाने के लिए, लेकिन रिजल्ट में उसको कितना मिल गया, हंड्रेड परसेंट मिल गया। तो ऐसे सिचुएशन में देखा जाए हंड्रेड परसेंट मिल गया। अभी भी बच्चे कह रहे हैं वॉइस क्लियर नहीं आ रही, थोड़ी बहुत अभी भी नहीं आ रही क्लियर। चलो अभी देखते हैं, ज्यादा लंबी क्लास में सोचा था डेढ़ दो घंटे की लूंगा, लेकिन थोड़ी क्लास लूंगा, आप थोड़ा सा मैनेज कर लीजिए आज आज बस। हम आगे देखते हैं सर leverage में क्या है। थीम जो था हमारा मेन leverage का क्या था सर, मेन थीम अगर देखा जाए ना leverage का, तो leverage का यही है कम एफर्ट। इसके अंदर आपको समझाने की कोशिश गया है तीन पॉइंट से, बोला गया है आपको। एक तो डिग्री ऑफ, अब leverage को जब कभी भी हम चेक करेंगे ना, आंसर देंगे ना, डिग्री से आंसर देंगे। तो एक तो है हमारा operating leverage, operating leverage, एक है हमारा फाइनेंसिंग leverage और एक है हमारा combined leverage. एक है हमारा operating leverage, एक है हमारा फाइनेंसिंग leverage और लास्ट हमारा कंबाइन। ये तीनों leverage सीखना है। ऑपरेटिंग का रिलेशन किससे होता है सर, फिक्स कॉस्ट से। अभी आपको कुछ ज्यादा बातें समझ में नहीं आएगी, जब मैं एग्जांपल और मैं उनका मैं स्टेटमेंट बनाऊंगा सब कुछ समझ में आ जाएगा। फिक्स कॉस्ट से इसका होता है इंटरेस्ट से, इसका रिलेशन है इंटरेस्ट से। अभी ना भी समझ में आया, मैं सिर्फ एक बना देता हूं ताकि आपको, और जो इसका होता है उसका दोनों से होता है, फिक्स कॉस्ट से भी और प्लस इंटरेस्ट को मिला के निकालते हैं इसको, ठीक है। अब चलिए आप सभी को जो पता है हम उसकी बात कर लेते हैं। एक आपके सामने मैं एक स्टेटमेंट बनाने जा रहा हूं और ये स्टेटमेंट पूरे financial management के चैप्टर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। और वो स्टेटमेंट आपने पहले कभी ना कभी बनाया हुआ है, ऐसा नहीं कि फर्स्ट टाइम देखेंगे हम इसको।
सबसे पहले ना हम सेल्स लिखते हैं। मान लिया जाए हमने यहाँ सेल्स लिखा। अब सेल्स में से हम माइनस कर देते हैं सर वेरिएबल कॉस्ट। हम सेल्स में से क्या माइनस कर देते हैं सर? Variable cost. अगर सेल्स में से हम वेरिएबल कॉस्ट निकाल देना और वेरिएबल कॉस्ट को आज के बाद मैं बोलूँगा वीसी, तो हमें जो रिजल्ट मिलता है उसको बोलते हैं कंट्रीब्यूशन। उसको क्या बोलते हैं हम? कंट्रीब्यूशन। तो अगर आप सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट को माइनस कर देंगे तो उसको क्या बोला जाएगा सर? कंट्रीब्यूशन। ठीक है, अब इसमें से हम क्या माइनस करेंगे सर? इसमें से हम माइनस कर देंगे फिक्स कॉस्ट। इसमें से माइनस कर देंगे हम फिक्स कॉस्ट। जब आप फिक्स कॉस्ट को माइनस कर दोगे तब आपको मिलता है ईबीआईटी। कई बुक में, कई बार कॉलेजेस में आपको सुनने को मिलेगा पीबीआईटी। ईबीआईटी, ई का मतलब अर्निंग होता है, बी का मतलब बिफोर और आई मतलब इंटरेस्ट और टी मतलब tax. Profit before interest and tax या फिर earning before interest and tax. ठीक है, तो क्या प्रोसीजर है? सबसे पहले हमारा सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करेंगे तो क्या निकलता है? कंट्रीब्यूशन। उसके बाद फिक्स कॉस्ट माइनस करेंगे तो क्या आएगा? ईबीआईटी। अब जाके हम माइनस कर देते हैं इसमें से इंटरेस्ट। अब इसमें से अगर हम इंटरेस्ट को माइनस कर दें तो फिर जो हमें रिजल्ट निकलेगा उसको हम बोलेंगे ईबीटी या पीबीटी। अब अगर इसमें से हम माइनस कर दें सर टैक्स, इसमें से क्या माइनस कर दें सर टैक्स, तो हमें एक रिजल्ट मिलता है दैट इज पीएटी या फिर ईएटी। पीएटी या ईएटी, ठीक है, पीएटी या फिर ईएटी। अब जो पीएटी ईएटी हमारा निकल गया, इसको थोड़ा नीचे कर देते हैं। टैक्स हमने माइनस नहीं किया ना अभी। ईबीआईटी ईबीआईटी टैक्स ऊपर आएगा, ये नीचे आएगा। चलो थोड़ा ऊपर नीचे हो गया, इसको ले जाते हैं यहाँ टैक्स।
ये थोड़ा ऊपर इसका अमाउंट ये, ठीक है। अब जो ईएटी और ये पीएटी जो निकला है, अब इसको पैट भी बोल देते हैं, ईएटी। अब इसको एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। मैं ना एक साइड में कॉलम ड्रॉ कर देता हूं और यहां पे एक अपना ही एग्जांपल ले लेते हैं, उस एग्जांपल से समझ। मान लेते हैं मेरा सेल्स जो है वो हजार रुपए का है, ठीक है, और मेरा वेरिएबल कॉस्ट जो है वो चार सौ रुपए है। तो अब जो मेरे पास रिजल्ट आया वो कितना आया, इस छह सौ को क्या नाम देंगे हम, कंट्रीब्यूशन, सिंपल सी बात है। अब इसमें से हम माइनस करेंगे फिक्स कॉस्ट, दैट इज मान लेते हैं दो सौ रुपए। सर ये फिक्स कॉस्ट भी क्वेश्चंस में गिवन होगा और वेरिएबल कॉस्ट भी क्वेश्चन में गिवन होगा और सेल्स भी क्वेश्चन में गिवन होगा, लेकिन सेल्स में भी इन टर्म्स ऑफ यूनिट हो सकता है, इन टर्म्स ऑफ अमाउंट हो सकता है। तो अगर हम सेल्स की बात करें तो सेल्स अगर इन टर्म्स ऑफ यूनिट हुआ तो बड़ी सिंपल सी बात है, आपको हमेशा जो सेल्स रखना है वो इन टर्म्स ऑफ रुपीस रखना है। अगर यूनिट हुआ तो यूनिट इनटू में पर यूनिट आपका जो भी होगा कॉस्ट उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, per unit selling price, per unit selling price से मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर मैंने कहा पांच हजार यूनिट है, दस रुपए का एक है, तो बताओ सेल कितना है, आप बोलोगे पांच हजार इंटू में दस, सर पचास हजार रुपए की सेल, ठीक है। Sir fix cost always given होगा। अब जो हमें माइनस करके रिजल्ट मिल रहा है दैट इज हमें क्या मिला, चार सौ रुपए। इसको क्या नाम देंगे, profit before interest and tax. अब बारी आ गई इंटरेस्ट की। सर अगर इंटरेस्ट की हम बात करें तो इंटरेस्ट मैंने मान लिया सौ रुपए। अब सर इंटरेस्ट कैसे निकाला जाएगा, इंटरेस्ट कैसे निकाला जाएगा, या तो आपका इंटरेस्ट निकालने की बात करते हैं, इंटरेस्ट कैसे निकाला जाएगा, दो तरीके से हो सकता है इंटरेस्ट, या तो गिवन हो सकता है आपको क्वेश्चन में, या फिर आपको परसेंटेज गिवन हो सकता है। सर अगर गिवन हुआ, क्या गिवन होगा सर, फिक्स अमाउंट गिवन होगा आपको, फिक्स अमाउंट। क्या गिवन होगा सर आपको, फिक्स अमाउंट, या फिर आपको क्या गिवन होगा, परसेंटेज। अगर आपको परसेंटेज गिवन हुआ तो आप क्या करोगे सर, आपको परसेंटेज किस किस पे हो सकता है, लोन के ऊपर हो सकता है, या फिर आपका बॉन्ड के ऊपर हो सकता है, या फिर आपका डिबेंचर के ऊपर हो सकता है। ये सारे परसेंटेज निकाल के आप इंटरेस्ट को कैलकुलेट करोगे और इन सभी को ऐड करके जो इंटरेस्ट आएगा मैं उस इंटरेस्ट की यहां बात कर रहा हूं, मतलब तीनों इंटरेस्ट मिला के सौ रुपए। समझ में आई बात आपको? अगर मैंने सपोज करो, मुझे जवाब देना, मैंने कहा कि भैया टेन परसेंट डिबेंचर है।
रुपीस दस हजार का। तो बताइए इंटरेस्ट कितना होगा? दस हजार का डिबेंचर है तो इंटरेस्ट कितना होगा बताओ? एक हजार। सिंपल, हमने अकाउंट्स में बहुत अच्छे से कैलकुलेट किया हुआ है। सेम ऐसे हो सकता है टेन परसेंट लोन है तो उसका परसेंटेज होता है, लोन निकाल लेते हैं, है ना, वो सारा काम कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा आ गया, इसी तरीके से इंटरेस्ट निकल गया, बचा तीन सौ। टैक्स का रेट हमेशा गिवन होगा, मान लेते हैं फिफ्टी परसेंट है तो वन फिफ्टी हो जाएगा। अब बचे कितने मेरे? वन फिफ्टी। अब जो ये एक सौ पचास है इसको क्या नाम दिया हमने? अर्निंग आफ्टर टैक्स, या फिर आप बोल सकते हो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। अब इस प्रॉफिट के ऊपर किसका अधिकार है? इस प्रॉफिट के ऊपर अगर मैं इधर लेके चलता हूं, अगर मैं पीएटी के बात करूं, इस पीएटी के ऊपर किसका राइट है सर? इस पीएटी के ऊपर दो लोगों का राइट है। एक होता है हमारा प्रेफरेंस शेयर होल्डर का और एक होता है हमारा इक्विटी शेयर होल्डर का। सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर का पहले राइट होगा, यानी जब डिस्ट्रीब्यूशन होगा, हमारे पास पैट पता है कितना है, मैंने एग्जांपल में डेढ़ सौ रुपए है, इस डेढ़ सौ में पहले प्रेफरेंस शेयर मान लेते हैं, प्रेफरेंस शेयर होल्डर का डिविडेंड बन रहा है पचास रुपए, तो अब इक्विटी शेयर होल्डर के कितने हिस्से में जाएगा? सौ रुपए, ठीक है ना। तो यानी जो भी हमारा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आया उस प्रॉफिट पे दो लोगों का राइट्स होगा। सबसे पहला जो राइट होगा वो किसका होगा? किसका होगा? सबसे पहला राइट जो होगा वो होगा हमारा प्रेफरेंस शेयर होल्डर का। उसके बाद जो दूसरा राइट होगा वो किसका होगा? इक्विटी शेयर होल्डर का। अब इक्विटी शेयर होल्डर के अंदर भी डिविडेंड डिक्लेयर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। आप सभी ने कंपनी लॉ में पढ़ा होगा या फिर आपने कैश फ्लो स्टेटमेंट अगर कभी किया होगा, dividend declare but not paid interim dividend, ये पंगा आता है। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे भी क्या आ गया सर, ये सौ रुपए के भी दो पार्ट हो सकते हैं। कौन कौन से पार्ट हो सकते हैं सर इस सौ रुपए के? हो सकता है कि ये डिविडेंड दिया जाए और डिविडेंड ना दिया जाए। अगर डिविडेंड दे देंगे इसमें से, और हो सकता है डिविडेंड ना दिया जाए, that is retain earning. Dividend मैंने मान लो सौ में से बोला पच्चीस रुपए दे दिया जाए तो रिटेन अर्निंग कितना होगा हमारा? पिछहत्तर रुपए। इसको नेक्स्ट पेज पे और इलेबरेट कर देता हूं मैं, किसको सर? पीएटी को, या फिर कह लेते हैं ईएटी, ठीक है ना। नेक्स्ट पेज पे मैं वहां स्पेस मिल नहीं रहा था, फिर मैं पीछे दिखा दूंगा। यानी सर इसके दो हिस्से हैं, दो हिस्से किसके होंगे? प्रेफरेंस शेयर होल्डर और इक्विटी शेयर होल्डर। अब प्रेफरेंस शेयर होल्डर को मेरा क्या था, एक सौ पचास था, मान लेते हैं पचास रुपए प्रेफरेंस शेयर होल्डर को मिल गया। ऐसे सिचुएशन में प्रेफरेंस शेयर होल्डर की कहानी खत्म। अब इक्विटी शेयर के होल्डर के कितने पैसे आ गए? सौ रुपए। अब इस पैसे का दो फैसला हो सकता है, कुछ पार्ट रिटेन अर्निंग हो सकता है, रिटेन अर्निंग, और कुछ पार्ट आपका डिविडेंड में दिया जा सकता है। अब यहाँ परसेंटेज हो सकता है, मैंने सपोज करो मैंने कहा डिविडेंड का ना ट्वेंटी परसेंट है, डिविडेंड मैं कितना दे रहा हूँ ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट इसका निकाला जाता है, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट कितना चला जाएगा डीपीएस में सर, बीस रुपए, और बाकी अस्सी रुपए कहाँ पहुँच जाएगा, तो ट्वेंटी रुपीज। अब मैं मान के चल रहा हूं मेरे पास जो शेयर होल्डर है ना वो आ, टोटल शेयर होल्डर के नंबर में बात करूं तो टोटल शेयर होल्डर हमारे पास सपोज करो दस है। नंबर ऑफ शेयर होल्डर अगर मैं बात करूं मेरी कंपनी में नंबर ऑफ शेयर होल्डर, तो कितने नंबर मैंने प्रेजेंट कर दिए दस। अब बीस रुपए इन दस लोगों में बटेंगे। अब ये बीस रुपए जो होगा ना उन दस लोगों में बटेगा। तो अगर मैं ईपीएस निकालूं अर्निंग पर शेयर, तो बीस रुपए की कमाई है और कितने लोगों में बटेगा दस में, तो हर लोगों के हिस्से में कितना जाएगा, इसको हम ईपीएस कॉल करते हैं, अर्निंग पर शेयर। इसको क्या बोलेंगे हम, अर्निंग पर शेयर। अब हर एक के पर्सन के कितना जा रहा है, दो रुपए, हर पर्सन के खाते में जा रहा है दो रुपए। अब हम अगर देखें हर एक पर्सन के खाते में दो रुपए है और फेस वैल्यू अगर आपका कितना है दस रुपए, तो दस रुपए पे अगर आप दो रुपए का पेमेंट कर रहे हो इसका मतलब बीस परसेंट ही दे रहे हो। तो एक होता है हमारा डीपीएस, आगे चल के आएगा, मैं अभी बस हिंट दे रहा हूं, ये पुराना है सारा, ये ट्वेल्थ वाला ये मान के चलो आप। तो डीपीएस होगा। डीपीएस क्या होता है, डिविडेंड पर शेयर। क्या होता है डिविडेंड पर शेयर का वैल्यू, मतलब आपका ये क्या है, dividend per share divided by या डिविडेंड, और ये परसेंटेज में आएगा divided by face value into hundred. तो आप चेक करोगे ट्वेंटी परसेंट आ गया। ये इतना रेलेवेंट नहीं है, जिसको समझ में नहीं आ रहा हम बाद में दोबारा समझ लेंगे। यानी सर जो हमारा ये एक सौ पचास रुपए बना है, एक सौ पचास रुपए के कितने टुकड़े हो गए, मैं इसे हटा रहा हूं यहां से, एक सौ पचास के दो टुकड़े हो जाएंगे। ये बात क्लियर हुई क्या आपको? चलिए सर ये बात अगर क्लियर हुई तो मैं यहीं पे लेके चलता हूं, यहीं लेके चलते हैं, इसी वन फिफ्टी को लेके चल रहा हूं मैं। मान लेते हैं प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड माइनस करने के बाद हमारे पास पचास रुपए माइनस किया, तो जो अगला नेम आएगा ना उसे बोलेंगे earning for equity, earning for equity. और अर्निंग फॉर इक्विटी कितना माना जाएगा, सौ रुपए। मैंने पीछे शायद एक पॉइंट मैंने गलत बता दिया, ये ईपीएस नहीं होगा, इसको डीपीएस ही बोलेंगे, ये डीपीएस होगा।
ठीक है, मैं एक बार ये वाला ध्यान में मत रखिएगा, बाय मिस्टेक मैं किसी और कॉन्सेप्ट पे चला गया। ये डीपीएस ही रहेगा। डिविडेंड पर शेयर कितने आ गए? डिविडेंड पर शेयर दो रुपए, हर शेयर का डिविडेंड कितना हो गया? दो रुपए। फॉर्मूला क्या है? डिविडेंड हमारा अपॉन में number of share, dividend upon number of shares. Formula देख लीजिए, dividend divided by number of share, ठीक है। और ये अर्निंग आ गया, रिटेन अर्निंग बोलते हैं हम, आज आगे देखेंगे। सर ईपीएस क्या होता है? ईपीएस होता है is equal to earning for equity, earning for equity divided by number of share. मेरे एग्जाम्पल में अगर मैं ईपीएस पूछूं तो नंबर ऑफ शेयर कितने हैं? नंबर ऑफ शेयर्स मैंने कितने माने हैं? तो 10 से डिवाइड कर देंगे तो हमारा, अब इसको अगर डिवाइड करते हैं तो आएगा ईपीएस। ईपीएस कितने आ जाएगा हमारा? ईपीएस आ जाएगा हमारा दस रुपए। कैसे आया ईपीएस सर? ईपीएस आ गया हमारा सौ divided by number of shares लिख रहा हूं मैं दस, तो यानी दस रुपए ईपीएस आ गया। leverage के अंदर पहले हम इस स्टेटमेंट को समझते हैं, फिर leverage की बात करेंगे। तो ये आपको कहीं ना कहीं पहले आपने कहीं ना कहीं देखा होगा, जिसने नहीं देखा होगा बड़ा सिंपल, एक बार फिर से देख लेते हैं हम। सबसे पहले क्या लेते हैं? सेल्स। सेल्स में से क्या माइनस करते हैं? Variable cost. Variable cost minus करने के बाद जो हमारे पास रिजल्ट आता है वो क्या आता है सर? उसको क्या नाम देते हैं हम? कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है? हम बिजनेस के अंदर जो काम करते हैं ना, फिक्स कॉस्ट पे कभी भी हम अपना बिजनेस को नहीं देखते। फिक्स कॉस्ट तो फिक्स है, वो तो जीरो सेल पे भी आपका होना है। हम देखते हैं वेरिएबल कॉस्ट हमारा रिकवर हो पा रहा है नहीं हो पा रहा है। तो वेरिएबल कॉस्ट को इसलिए यहाँ पे कंट्रीब्यूशन बोल दिया गया। अब एक बार मुद्दे की देखो, अगर आप कंट्रीब्यूशन को देखो तो अगर मैं आपसे बोलूं कि प्रॉफिट और फिक्स कॉस्ट इन दोनों हिस्सों को आप ध्यान से देखना, अगर ऐड कर दूं यानी चार सौ और प्लस दो सौ कर दूं तो छह सौ आ जाएगा। चार सौ दो सौ छह सौ ही होता है। एक फॉर्मूला अपने माइंड में सोचो ड्राइव हो गया। कौन बच्चा बताएगा क्या फॉर्मूला बन गया? कंट्रीब्यूशन इज इक्वल टू क्या बन सकता है ड्राइव करके? प्रेफरेंस या डिविडेंड, आप सब अपनी बातें कर रहे हो। प्रेफरेंस या डिविडेंड में सभी का आंसर दूंगा। प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड तो नॉर्मल कि जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दिया जाता है। अभिषेक का जवाब आ गया फिक्स कॉस्ट प्लस में फिक्स कॉस्ट प्लस में ईबीआईटी फिक्स कॉस्ट। अब तुषार ने बोला सेल्स माइनस कंट्रीब्यूशन, यानी अलग अलग बच्चों के अलग अलग आंसर आए, तो इसका मतलब सर कंट्रीब्यूशन के भी दो फॉर्मूले मतलब के बन सकते हैं। सर कंट्रीब्यूशन पूछा नहीं जाएगा, हालाँकि बस आपके मैं माइंड को बता रहा हूं कि अगर आ जाता है एग्जाम में कुछ ऐसा पूछा जाए तो हो सकता है एक सेल्स माइनस वीसी, एक बच्चे ने कुछ ने जवाब दिया, और दूसरा हो सकता है contribution is equal to fix cost plus में, सभी बच्चे इससे एग्री कर रहे हैं, इसको थोड़ा ऊपर कर दें, इसको नीचे कर, एक मिनट रुकिए, इसको अरेंज करते हैं आपके लिए, इसका तो कोई काम है नहीं। पर सभी बच्चों का लगभग सेल्स माइनस वेरिएबल। बॉन्ड बता दीजिए, बॉन्ड क्या होता है। अब देखिए एक एक चीज पूछ रहे हैं स्टूडेंट के, सर ये क्या होता है। देखो लोन, आपने बैंक से लोन लिया है, सिंपल सी बात है, आपको लोन चाहिए, लोन है उस पर आप ब्याज दोगे, तो जो ब्याज दोगे दैट इज इंटरेस्ट। बॉन्ड क्या होता है, कुछ एक सरकारी कंपनी जो होती है ना, गवर्नमेंट, जैसे एसबीआई है, अगर उसको पैसे की जरूरत होगी ना तो उसे डिबेंचर इशू करेगा, लेकिन क्योंकि वो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट में इसने बहुत सारा पार्ट टेक ओवर 51% स्टेक किया हुआ है, तो वो बोल देते हैं अपने नाम को डिबेंचर नहीं बोलते, बॉन्ड बोलते हैं। जैसे मान लो मुझे पैसे की जरूरत है, पैसा मैं शेयर से भी इकट्ठा कर सकता हूँ, मैं बैंक लोन से भी इकट्ठा कर सकता हूँ, और साथ के साथ और कहाँ से मैं इकट्ठा कर सकता हूँ, देखो शेयर से हो गया, बैंक लोन से हो गया, और मैं एक डिबेंचर से भी इकट्ठा कर सकता हूँ। तीन ही जगह है मेरे पास पैसा इकट्ठा, बाकी रिलेटिव रिलेटिव को छोड़ देते हैं। मुझे पैसे की जरूरत है, मान लेते हैं आज 100 करोड़, मैं बैंक के पास जाऊंगा कि मुझे पैसे चाहिए, बैंक वाले या तो देंगे या तो मना कर देंगे। बैंक वाले ने नहीं दिया, मैं इक्विटी शेयर होल्डर के पास जाऊंगा, इक्विटी शेयर होल्डर से पैसे मिलेंगे, नहीं तो फिर मैं लास्ट डिबेंचर इशू करूंगा। अब हम आ जाते हैं डिबेंचर पे। अब मैं एक सिंपल सी कंपनी हूँ, मेरे कंपनी का गवर्नमेंट का कोई कनेक्शन नहीं है, मैंने 100 करोड़ रुपए के डिबेंचर इशू कर दिए और आप लोगों से मेरे पास पैसे आ गए, तो जो मैंने इशू किया दैट इज डिबेंचर। लेकिन अब मान लो मैं एसबीआई हूं, मैंने 100 करोड़ के आपको आ, मतलब आपसे मुझे 100 करोड़ मिल गए, बदले मैंने जो भी आपको सर्टिफिकेट दिया डिबेंचर दिया, तो लेकिन एसबीआई बोलता है हम तो एसबीआई हैं तो हम अपने उसको डिबेंचर नहीं बोलेंगे, उसको क्या बोलेंगे, बॉन्ड। तो बेसिकली बॉन्ड शब्द जो है ना वो गवर्नमेंट कंपनी यूज कर लेती है डिबेंचर के लिए, और नॉर्मल कोई अदर कंपनी है तो वो क्या यूज करती है, वो बहुत सिंपल डिबेंचर यूज करती है। ये डिफरेंस है और बाकी कोई फर्क नहीं है, दोनों में ब्याज रेट होता है, सब कुछ वही रहता है, ठीक है।
Sales variables live class, पता नहीं क्या बोल रहे हैं। ठीक है, चलिए एक चीज आपने मुझे बताया, सेल्स, सेल्स में से फटाफट मेरी तरफ ध्यान दीजिएगा, सेल्स, सेल्स में से माइनस करेंगे अगर हम वेरिएबल कॉस्ट, क्या रिजल्ट आएगा? कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन में से क्या माइनस करेंगे? फिक्स कॉस्ट, तो क्या रिजल्ट आएगा? ईबीआईटी। उसमें से क्या माइनस कर देंगे हम? इंटरेस्ट, तो क्या आंसर आएगा? ईबीटी। क्या आंसर आएगा? ईबीटी आएगा। ठीक है, अब अगर हम इंटरेस्ट माइनस करेंगे ईबीटी, ईबीटी में से क्या माइनस करेंगे हम? टैक्स, तो क्या आ जाएगा? ईएटी, अर्निंग आफ्टर टैक्स। लेकिन leverage कहता है हमें टैक्स से मतलब नहीं है, हम दो ही चीज पे कंसंट्रेट कर रहे हैं, एक फिक्स कॉस्ट और एक इंटरेस्ट। आप पीछे देखिए मैंने क्या बोला कि leverage जो है operating leverage फिक्स कॉस्ट से, फाइनेंसिंग leverage और combined leverage. Leverage का मतलब है एफर्ट, मान लेते हैं एफर्ट। तो आप ध्यान दीजिए ऑपरेटिंग, ऑपरेटिंग का मतलब क्या होता है? बिजनेस चलाना। बिजनेस चलाने के लिए आपको सिर्फ फिक्स कॉस्ट एक ऐसा मेन कंपोनेंट्स होता है जो बहुत आपको रिकवर करने की जरूरत होती है। तो operating leverage में सबसे बड़ा मेजर फैक्टर कौन होगा? Fix cost. इसलिए इसका फॉर्मूला हम आगे और भी चलेंगे। इसका फॉर्मूला अगर बोलूं ना operating leverage का, मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं operating leverage, और क्योंकि ये डिग्री ऑफ operating leverage होता है तो डीओएल लिख देता हूं। तो इसका फॉर्मूला हो जाता है contribution divided by EBIT. Sir contribution, अभी फॉर्मूला देखिएगा कैसे बना है, अभी वो भी आएंगे। कंट्रीब्यूशन अपॉन में ईबीआईटी। अब आप थोड़ा सा लॉजिक लगाओ, कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी के बीच में क्या है? कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी के बीच में क्या है सोचो। कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी के बीच में क्या है? Fix cost. अगर मैं बोलूं मेरा फिक्स कॉस्ट है ही नहीं तो अपॉन करके तो आंसर क्या आ जाएगा? वन। तो इसलिए मैंने बोला कि operating leverage को निकालने के लिए आपका कौन इन्वॉल्व रहेगा? Fix cost. यानी ये हमें ये बताएगा कि हमारा कितना फिक्स कॉस्ट हमारा इन्वॉल्व है, कितने परसेंट हमारा ईबीआईटी के ऊपर फिक्स कॉस्ट देना पड़ रहा है, हमें प्रॉफिट के ऊपर कितने परसेंटेज फिक्स कॉस्ट देना पड़ रहा है एक तरीके से। इसका फॉर्मूला क्या होगा इंटरेस्ट का? कोई बच्चा इसका फॉर्मूला बना सकता है क्या? अगर ये फॉर्मूला आपको समझ में आ गया, मैं अगला फॉर्मूला आपसे बनवाना चाहता हूं, अभी किसी को कुछ पता है नहीं। मैंने बोला सर operating leverage का फॉर्मूला क्या है, और आपने मुझे बताया था कि operating leverage में कौन रोल प्ले करेगा? Fix cost. तो आपने बताया सर कंट्रीब्यूशन अपॉन में क्या कर दिया? ईबीआईटी। यही करा आपने। अब मैं जानना चाहता हूं फाइनेंसिंग leverage का फॉर्मूला। मैंने बताया फाइनेंसिंग leverage में कौन इन्वॉल्व होता है सर? फाइनेंसिंग leverage में कौन इन्वॉल्व होता है सर? इंटरेस्ट। इसका क्या फॉर्मूला हो सकता है बताइए, इसका क्या फॉर्मूला हो सकता है?
डिवाइड क्या होना चाहिए? ईबीटी। दोनों के बीच का आपको क्या करना है, दोनों का बीच का गैप परसेंटेज कैलकुलेट करना है कि कितने परसेंट जा रहा है हमारा, ठीक है। कंबाइन बोलता है इन दोनों को जोड़ दो। अब अगर आप ध्यान से देखो ना, कंबाइन का फॉर्मूला पता है क्या है? अब इन दोनों को जोड़ते हैं, इन सॉरी इन दोनों को हम क्या करते हैं, जो मतलब फिक्स कॉस्ट और इंटरेस्ट को जोड़ दो या मल्टी जोड़ने की बात कर रहे हैं, और बेसिकली फॉर्मूले को मैं मल्टीप्लाई करूँगा, या मैं यहीं पे मल्टीप्लाई कर देता हूँ। मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए एक बार, क्या होगा? कंट्रीब्यूशन अपॉन में ईबीआईटी इनटू ईबीआईटी अपॉन में ईबीटी। देखिए अब क्या निकला रिजल्ट, कैंसिल आउट। फॉर्मूला क्या बना हमारा इसका? ईबीटी। ठीक है, अब मुझे फॉर्मूला मैंने हाइड कर दिया है, एक बार फटाफट से माइंड में लगाइए कि सबसे पहले अगर हम operating leverage की बात करें तो operating leverage में कौन इन्वॉल्व होता है? Fix cost. फाइनेंसिंग leverage में कौन इन्वॉल्व होता है? और कंबाइन में, कंबाइन का मतलब दोनों इन्वॉल्व हो जाएगा, तो कंबाइन का फॉर्मूला क्या बना था? कंट्रीब्यूशन अपॉन में, यानी सर leverage के लिए सिर्फ और सिर्फ हमें यहीं तक का पॉइंट चाहिए, इसके बाद वाली चीजें जो मैंने बताया वो बस एक जनरल नॉलेज प्रोस्पेक्टिव से एक्स्ट्रा था, ठीक है ना। अब operating leverage का फॉर्मूला क्या है बताओ फटाफट, बोलो फटाफट, दिमाग लगाओ आपके सामने क्या बनेगा? कंट्रीब्यूशन अपॉन में ईबीआईटी। फाइनेंसिंग का क्या बनेगा? ईबीआईटी अपॉन में, बताओ, ईबीआईटी अपॉन में ईबीटी, क्योंकि वहाँ पे इंटरेस्ट आपका इन्वॉल्व होगा। और फाइनेंसिंग में क्या बनेगा हमारा, सॉरी कंबाइन में क्या बनेगा? कंट्रीब्यूशन अपॉन में, और दूसरा ये भी हो सकता है दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए आगे एक और पॉइंट देखते हैं हम, अभी हम leverage पे ही डिस्कस करेंगे। चलिए आ जाइए अगेन फॉर्मेट को।
अब जो आपको एग्जाम में फॉलो करना है अगर आता है, कैसे करना है, जिस तरीके से अभी हम लिखेंगे वही फॉलो करके चलना है, ठीक है ना। फॉर्मेट में बिल्कुल बना के चल रहा हूँ। अमाउंट आ गया, पर्टिकुलर आ गया, ठीक है। एक एग्जाम्पल मैं लिख लेता हूँ, एग्जाम्पल लिख लिया मैंने। एक्स वाई जेड लिमिटेड है जिसका सेल्स है दस हजार रुपए, कंट्रीब्यूशन या प्रॉफिट है, वेरिएबल कॉस्ट है थर्टी परसेंट, फिक्स कॉस्ट है दो हजार, इंटरेस्ट है एक हजार, calculate calculate different type of leverage. अब डिफरेंट टाइप ऑफ leverage की बात कर रहे हो सर, तो आप बता दो कितने टाइप के leverage मैंने अभी सीखे हैं। सर leverage डिफरेंट की बात करें तो कितने टाइप होंगे सर? तीन टाइप के होंगे। एक कौन सा होगा, एक कौन सा होगा और एक कौन सा होगा? Combine. Operating leverage, financing leverage, combine. और इसको डिग्री leverage को ना डिग्री के टर्म्स में नापते हैं, तो इन सभी के आगे मैं डी लगा देता हूं और आप भी डिग्री ऑफ combined leverage लिख सकते हैं। और ये ना D O L, D F L और ये स्टैंडर्ड वर्ड है, आप एग्जाम में भी लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि नहीं लिखा जाएगा, आप लिख सकते हो। जैसे E P S, E B I T, ये सारे मैंने शॉर्ट फॉर्म लिखे हैं, लेकिन शॉर्ट फॉर्म वैलिड है हमारे एग्जाम के लिए, इसलिए मैं यहाँ पे लिख के चल रहा हूँ, ठीक है। अब हमें निकालना है, सबसे पहले क्या लेंगे हम? सेल्स। सेल्स कितने का है? दस हजार। इसके बाद क्या माइनस करें हम? Variable cost. वेरिएबल कॉस्ट कितने? थर्टी परसेंट। हमेशा याद रखना, जब कभी किसी भी सेल्स के आगे या प्रॉफिट के आगे ये नहीं बताता कि किसका परसेंटेज, वेरिएबल कॉस्ट या प्रॉफिट के आगे ये नहीं बताता किसका परसेंटेज है, तो क्या अजम्पशन लेते हैं? सेल का ही होगा वो, ठीक है। तो परसेंटेज यहाँ पे कैसे निकालेंगे सर? दस हजार इंटू में थर्टी परसेंट और ये आ गया हमारा तीन हजार। इसको क्या नाम देंगे? कंट्रीब्यूशन। इसको क्या नाम देंगे? कंट्रीब्यूशन।
सर कंट्रीब्यूशन क्या आ गया? सात हजार। इसके बाद आगे देखा जाए इसमें से क्या माइनस कर दें सर? फिक्स्ड कॉस्ट। क्या माइनस करें? फिक्स्ड कॉस्ट। कितने रुपए? दो हजार। तो इसको क्या नाम देंगे? क्या नाम देंगे? ई बी आई टी। कितने आ गए? पांच हजार। इसके बाद हम क्या माइनस करेंगे? माइनस करेंगे हम इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कितने परसेंट? एक हजार दे दिया तो सीधा एक हजार। तो जो अब रिजल्ट आएगा क्या आ जाएगा? ईबीटी। अगर मैं सवाल में टैक्स भी दे दूं, टैक्स थर्टी परसेंट, अब मुझे बताइए leverage निकालने में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का कोई यूज है क्या? नहीं है। तब भी आपको इतना ही आंसर करके फिर आगे निकालना है, ठीक है। अब इसके बाद डिफरेंट leverage है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, बड़ी सिंपल सी बात है, मैं इसको एक कलर का कर देते हैं सबको। चलिए सर अब ध्यान दीजिए, सबसे पहले निकालेंगे डी ओ एल। आप या तो एग्जाम में ऐसे कर सकते हैं, इसको नाम दे दीजिए ए, इसको नाम दे दीजिए बी और इसको नाम दे दीजिए सी। एक तो ये ऑप्शन है। तो डी ओ एल का मैं फॉर्मूला एक ये भी लिख सकता हूं क्या, ए अपॉन में, ठीक है, या फिर आपको पता ही है इसको क्या बोलते हैं हम, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। आपको कैलकुलेटर अलाउड है एग्जाम में, आप डायरेक्ट कहीं कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, यहीं कैलकुलेट कर देंगे। दैट इज क्या आएगा, सात हजार डिवाइडेड बाय पांच हजार। क्या है आंसर, सात हजार डिवाइडेड बाय पांच हजार, वन पॉइंट फोर। इसी के सामने आंसर दे दिया, एक ही स्टेटमेंट है, नो नीड टू के एक्स्ट्रा वर्किंग नोट करो। फॉर्मूला भी यहीं दिखा दिया एग्जामिनर को, आंसर भी यहीं चल रहा है। दूसरा क्या निकालेंगे, डी एफ एल। क्या होता है डी एफ एल, बताना एक बार। डी एफ एल क्या होता है? डिग्री डिग्री डिग्री। डीएफएल क्या होता है, बच्चों ने जवाब दे भी दिया है। डीएफएल क्या होता है, डिग्री ऑफ financial leverage. मेरे साथ जितने भी बच्चे लाइव है ना, साथ के साथ मन में भी रिवीजन करो, और मैं बोलता हूं तो बोलो ताकि आपको ना थोड़ा सा रिमाइंड रहे। डिग्री ऑफ financial leverage इसको कैसे बता सकते हैं सर, इस शॉर्ट फॉर्म में क्या हो सकता है, कोई बताएगा मुझे?
क्या होगा? बी अपॉन में सी, ठीक है। इसका मतलब sir E B I T divided by E B T, ठीक है। और इसी को सॉल्व करें तो क्या होगा हमारा? पाँच हजार डिवाइडेड बाय चार हजार, ये आ गया वन पॉइंट, ठीक है। यानी जो है ना हमारा रिस्क फैक्टर, ये फोर यानी फोर्टी परसेंट हमारा रिस्क फैक्टर है। आप ध्यान से देखिए, आपका operating leverage किसके बीच में था? पाँच हजार और सात हजार के बीच में। दो हजार है। आप अगर दो हजार रुपए प्रॉफिट का निकालिए, प्रॉफिट का दो हजार कितने परसेंट के बराबर होता है? मैंने बोला कि हमारा पाँच हजार प्रॉफिट है, इसमें दो हजार तो मेरा ब्याज माइनस करने के बाद है, ठीक है। अब प्रॉफिट से कंपेयर करिए तो कितने परसेंट है, तो आप सिंपल सी बात बोलेंगे सर दो हजार डिवाइडेड बाय पाँच हजार इंटू हंड्रेड यानी फोर्टी परसेंट। अब ये वन पॉइंट फोर पता है क्या, ये परसेंटेज शो करता है अल्टीमेटली, यानी हम जितना भी पैसा कमाते हैं ना और उसके अंदर हमारा फोर्टी परसेंट रिस्क है, प्रॉफिट का फोर्टी परसेंट हमारा रिस्क है। अगर operating leverage बात कर रहे हो तो फोर्टी परसेंट रिस्क किसका है सर? फिक्स कॉस्ट का है। अगर मुझे, क्योंकि ये मैनेजमेंट लेवल पे सीख रहे हो तो मैनेजमेंट लेवल पे पता है क्या होता है, आप इतना सारा कुछ थोड़ी निकालोगे, आपको डेटा होता है, डेटा निकालते ही क्विक जवाब। मेरे, मैंने किसी से पूछा भाई डीओएल बता, मैं मैनेजमेंट और सबसे टॉप लेवल पे बैठे होते हैं ये जो financial management होते हैं ना, सबसे टॉप अकाउंटेंट वगैरह सीए वगैरह, ये सीधा सीएफओ वगैरह होते हैं। बोलते हैं भाई डीओएल क्या है, उसने बोला सर डीओएल टू है। मैंने कहा यार प्रॉफिट का तो डबल रिस्क चल रहा है यहाँ पे, तो दो हो गया ना, एक तो हमारा नॉर्मल प्रॉफिट है, दो बता दिया तो रिस्क तो हंड्रेड परसेंट है, तो रिस्क ही बहुत ज्यादा है। अब किसी ने बोला कि सर वन पॉइंट वन है, चल दस परसेंट का रिस्क ले ले। समझ में आ रहा है? ऐसे फैसले लिए जाते हैं। हम जैसे जैसे चैप्टर में आगे बढ़ते जाएँगे तो और डिटेलिंग आपको पता चलता जाएगा। बहुत बेसिक है, और यकीन मानो जो मैंने ये सवाल लिखा है ना, ऐसे ऐसे सवाल आप बुक में भी दिखा दूँगा, लास्ट ईयर में भी दिखा दूँगा, यही क्वेश्चन सात सात नंबर में पूछे जाते हैं और इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछा जाता। मैं तो आपको पूरा डिटेल में लेके जाऊँगा कि क्या क्या चीजें होता है, लेकिन बुक में इससे ज्यादा कुछ नहीं पूछा जाता। तीनों leverage पूछते हैं सात नंबर। पिछले साल के bcom प्रोग्राम में, ऑनर्स में, सब में यही क्वेश्चन पूछा गया था। बस आपको बेसिकली फॉर्मूला, और बच्चे ये भी फॉर्मूला याद नहीं करते, छोड़ के आ जाते हैं क्वेश्चन। अब देखो लास्ट कौन सा है हमारा, डीसीएल, क्या हो गया, डिग्री ऑफ combined leverage. क्या कह सकते हैं इसको, ए अपॉन में सी। और दूसरा एक और फॉर्मूला हो सकता है इसका, देखो क्या हो सकता है, डी ओ एल इंटू में डी एफ एल भी कर दोगे तो चलेगा। मैंने मल्टीप्लाई करके दिखाया था वहां पे। आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, रिस्की फैक्टर निकाल लेते हैं, 1.4 इंटू में 1.25, आंसर 1.75 आ रहा है, यानी 75%। दोनों को मिला के 75% का रिस्क है। 75% का किसका रिस्क है सर? इंटरेस्ट और फिक्स कॉस्ट का, दोनों को मिला के। प्रॉफिट कितना था हमारा? 5000, और 5000 पे आपका रिस्क कितना हो गया? 2000 एक 3000, तो 5000 का 3000 कितना होता है? 5000 का अगर आप 75% निकालोगे तो उसके हिसाब से हमारा जो है एक परसेंटेज के ऊपर बैठ जाता है वो, ठीक है ना। तो अब आप इसको ऐसे भी निकाल लो, चाहे ए अपॉन में सी, यानी सर कंट्रीब्यूशन कितना है 7000 डिवाइडेड बाय 7000 डिवाइडेड बाय क्या बताया था आपने, सी कर दो 4000, तो देखो आपका आंसर 1.75 आएगा। तो अगर आपसे डीसीएल पूछा जाए ना, तो डीसीएल में आप ना फॉर्मूले से मत लिखो, आप दोनों के जो आंसर है उसको क्या कर दो, कंबाइन कर दो। ये क्या था हमारा एग्जाम में करने का तरीका। अगर आपको दूसरे मेथड से करना है तो यहां तक आप सॉल्यूशन करिए। यहाँ पे पहले लिखिए क्या, मैंने 10 ईयर में जैसे मैंने सॉल्यूशन डाला है, यहाँ पे लिखिए क्या, operating leverage और फॉर्मूला, फिर आंसर। फिर क्या लिखिए आप, आप फाइनेंसिंग leverage, फॉर्मूला, फिर आंसर। फिर क्या लिखिए आप, combined leverage, फॉर्मूला, आंसर। ये आपने स्टेटमेंट बना ली और इधर आंसर दे दिया। 7 नंबर में ज्यादा टाइम इसमें एग्जाम में नहीं लगना होता। समझ में आई बात आपको? यानी सर अभी तक हमने क्या सीखा, financial leverage, सॉरी अभी तक leverage में क्या सीखा सर? leverage का मतलब होता है कम एफर्ट लगा के रिजल्ट बहुत ज्यादा ले लेना, बिल्कुल सही जवाब। सर leverage के अंदर हमने देखा कि हमें डिफरेंट टाइप के leverage निकालने होंगे। When one year data given, when one year data given, हमने देखा सर डिफरेंट टाइप के leverage निकालने होंगे। कितने leverage निकालने होंगे sir? Number 1 degree of, बताओ डिग्री ऑफ, तो इसे डीयूएल कह दे। दूसरा डिग्री ऑफ, बोलो financial leverage. तीसरा degree of combined leverage, DCL. Degree of operating leverage, degree of financial leverage, degree of combined leverage. Sir इसका फॉर्मूला क्या था, कौन बताएगा फॉर्मूला? operating leverage. आप दिमाग में फॉर्मेट रखो और सिंपल सी बात है, ऊपर वाला टेबल डिवाइडेड बाय नीचे वाला टेबल, सिंपल सी बात है, ऊपर वाला डिवाइडेड बाय नीचे वाला, याद रखने का सिंपल, क्योंकि बच्चा ना भूल जाता है यार कंट्रीब्यूशन ऊपर रखना था कि ईबीआईटी रखना था।
तो आपको सिंपल से याद रखना है, ऊपर वाला टेबल से नीचे वाला करना है। तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा सर? फॉर्मूला बन जाएगा हमारा यहाँ पे क्या, कंट्रीब्यूशन, ऊपर में क्या था, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। इसमें परसेंटेज नहीं लगता, ध्यान रखिएगा, ठीक है। डीएफएल का फॉर्मूला क्या बनेगा, ईबीआईटी और अपॉन में ईबीटी, और इसका तो मल्टीप्लाई कर दो, यही लिख देता हूँ डीओएल इंटू में डीएफएल लिख देता हूँ, ठीक है। ये तीनों दोनों का फॉर्मूला बन जाता है। अब हम जो मैं पहले लिख रहा था, शायद अब आपको थोड़ा थोड़ा ये समझ में आने लगेगा कि सर वाई आपने operating leverage में फिक्स कॉस्ट लिखा, क्योंकि आप समझ पा रहे होंगे कि operating leverage निकालने में फिक्स कॉस्ट ही इन्वॉल्व होता है और उसी का एक परसेंटेज या उसी का एक हमें टर्म्स पता चल पाता है। इसके बाद हमने देखा कि फाइनेंसिंग में क्या होता है, हमारा फाइनेंसिंग में सिर्फ क्या इन्वॉल्व होगा, इंटरेस्ट इन्वॉल्व होगा, और कंबाइन में दोनों इन्वॉल्व होगा, ठीक है। एक हमने एग्जाम्पल भी देख लिया, एग्जाम्पल के साथ साथ हमने इसको आगे कंटिन्यू भी किया। अब हम बात करते हैं, ये leverage आप तब निकाल पाओगे जब आपको सिंगल ईयर का डेटा गिवन है। कई बार आपको बोलेगा 2013 और 14 का दे देगा और बोलेगा operating leverage निकालो, दोनों साल को कंपेयर करके operating leverage निकालो, ठीक है ना। ये कब का है हमारा, सिंगल ईयर का डेटा। कई बार आपको दो साल का कंपेयर करके निकालने को बोलेगा। तो when more than one year data, when two year given, जब दो साल का आपको डेटा गिवन हो तो क्या करें। ऐसे सिचुएशन में भी तीन होंगे, क्या होंगे, D O L, D F L, बाकी इसके ऊपर हम डिटेल में डिस्कशन अभी करना बाकी है, आज की क्लास में तो नहीं होगा, हमारा आगे होगा। एक होगा D C L, D O L, D F L और डी सी एल। अभी मैं सिर्फ फॉर्मूला लिखूंगा, इसका एक्सप्लेनेशन मेरे को थोड़ा टाइम लगेगा, मतलब कि एक क्लास लग जाएगा। इसका फॉर्मूला होता है हमारा चेंज इन ईबीआईटी, या फिर इसको अभी रहने देते हैं, नहीं तो ये फिर बोलोगे सर इसका क्या है, ये इसका अपोजिट फॉर्मूला आ जाता है, चेंज इन ईबीआईटी अपॉन में चेंज इन आपका कंट्रीब्यूशन आ जाता है यहाँ पे, मतलब अपोजिट हो जाता है। तो क्यों होता है पहले हम प्रॉपर देखेंगे, ठीक है। अब मुझे एक बात बताइए, leverage का मतलब हम क्या देख रहे थे, कोई बताएगा leverage?
कम एफर्ट इजी, यानी कम एफर्ट ज्यादा रिजल्ट। इस थ्योरी को एक बार प्रूफ भी कर लेते हैं। एक बार इस थ्योरी को हम, जो हमारे अभी क्वेश्चन किया इसी में हम एक बार प्रूफ करके देख लेते हैं क्या रहता है इसका एफर्ट, ठीक है। क्योंकि कई बार ना लोगों का मानना है कि भैया लोन लेके मत काम करो यार, बेकार होता है लोन लेके काम करना। पूछा क्यों? ब्याज दोगे ये दोगे, लेकिन कुछ लोग बोलते हैं भाई लोन लेके काम करो बेनिफिट होगा, क्योंकि लोन नहीं लोगे तो आपके इक्विटी होंगे, कैपिटल होंगे, जितने नंबर ऑफ ऑनर होते हैं तो डिस्ट्रीब्यूशन भी उतना ज्यादा जाता है, तो सभी के हिस्से में थोड़े आते हैं, और नंबर ऑफ ऑनर कम होंगे तो कम जाएँगे। तो उसी चीज को हम आगे देखते हैं, इसी क्वेश्चन पे आगे कर लेते हैं। पहले यहाँ तक हर बच्चों को क्लियर है तब आगे बढ़ूं, पता चले कि मैं बहुत ज्यादा आगे निकल गया और बोले सर पहले जो फर्स्ट पेज पे बताया था वहाँ से कुछ समझ में नहीं आ रहा, दोबारा बता दो। वो सारे जितने भी श्रेया आपका जितने भी क्वेश्चंस है, अभी सिर्फ मैं बेसिक एक बार फॉर्मूला तो आपको याद करा दूँ, उसके बाद फॉर्मूला कैसे बनाए, इसका मीनिंग क्या है और क्यों हम इसको अप्लाई कर रहे हैं और कहाँ कहाँ अप्लाई होता है, वो सब चीज देख लेंगे। हल्का clear, Abhishek clear, Shreya okay. Hand raise अभी ना एक से दो दिन, मतलब दो दिन के बाद आपका हैंड रेज का ऑप्शन इनेबल हो जाएगा जहाँ पे आप क्वेश्चन पूछ पाओगे। तो अभी ना हैंड रेज क्योंकि ना देखो लैपटॉप के अंदर एक ही जैक है तो वहाँ पे लगाया हुआ है, यूएसबी जैक मंगवाया हुआ है, एक से दो दिन में ऑर्डर किया है, वो आ जाएगा, फिर आपका हैंड रेज का भी ऑप्शन ले लेंगे। दिया क्लियर क्लियर। सर एक बार समझा दो, आंसर आता है डिग्री में, मतलब क्या है? डिग्री का मतलब क्या होता है? किसी चीज को मापने का डिग्री होता है। डिग्री आप वो मत समझिएगा दिल्ली यूनिवर्सिटी वाला। डिग्री का मतलब होता है किसी को कि, जैसे फीवर को कैसे नापते हैं कि कितने डिग्री टेम्परेचर है, तो इसीलिए इसके आगे बस एक डिग्री लगाया हुआ है, बाकी नाम इसका सिंपल operating leverage है। कई बार बोल दिया जाता है find degree of operating leverage, तब बच्चा बोलता है सर operating leverage तो सीखा लेकिन डिग्री ऑफ operating leverage नहीं सीखा। तो एक तरीके से इसलिए लगाया जाता है, बस एक रिस्पेक्टिव मान लो, बाकी operating leverage होता है सिर्फ। क्लियर क्लियर क्लियर। चलिए एक और पॉइंट देख लें। हम ये वाला पार्ट अभी छोड़ रहे हैं, ये वाला पार्ट कर लिया, इसी पार्ट पे हम आगे चलते हैं।
देखिए सर, मैं ना डेटा लिख दूं, डेटा क्या, एक और कॉलम बना लेता मैं पहले ही दो कॉलम तैयार कर लेता हूं। चलो मान लो एक्स वाई जेड लिमिटेड है और ये सारा ना कंपनी का होता है मेनली। और क्या लें क्या लें, सेल्स ले लेते हैं बीस हजार एंड वेरिएबल कॉस्ट। एक बच्चे ने पूछा सर वेरिएबल कॉस्ट बता दो क्या होता है। वेरिएबल कॉस्ट होता है जैसे जैसे हम सेल करते हैं एक यूनिट को बेचने का खर्चा उसे वेरिएबल कॉस्ट कहते हैं, एक यूनिट को बनाने का खर्चा उसको वेरिएबल कॉस्ट में काउंट करते हैं। मान लेते हैं आठ हजार, फिक्स कॉस्ट दस हजार, इंटरेस्ट एक हजार, ठीक है। Find different type of leverage. Question simple है, चलो फटाफट निकाल देंगे बच्चे ये तो। सेल्स सर आपने बताया बीस हजार माइनस वेरिएबल कॉस्ट कितने हैं आठ हजार, इसके बाद कंट्रीब्यूशन बारह हजार माइनस क्या करें कितने हैं, ये क्या आ गया हमारा E B I T, E B I T minus क्या कर दें, क्या कर दें बताओ, इंटरेस्ट कितने हैं, और ये बच गया हमारा ई ए टी एक हजार, ठीक है। एक मैं सिंपल सा डेटा पूछना चाह रहा हूं, उस डेटा का जवाब देना, तब मैं एक क्वेश्चन इसमें ऐड ऑन करूंगा। दो हज़ार दस में मेरा सेल्स जो था दो हज़ार है और दो हज़ार ग्यारह में मेरा सेल्स तीन हज़ार है। मुझे बताओ परसेंटेज के टर्म्स में कितने परसेंट बढ़ गया है।
परसेंटेज के टर्म्स में कितने परसेंट बढ़ गया है? कौन कौन बच्चा बताएगा? श्रेया ने फिफ्टी परसेंट, अभिषेक फिफ्टी परसेंट। जितने बच्चे हैं सभी कमेंट में किया करो, मैं कमेंट पढ़ता हूं आपके, देख रहा हूं मैं। सर ईएटी क्यों? अच्छा हाँ सही बोल रहे हो, ईएटी नहीं होगा, ईबीटी होगा, ये मैंने ध्यान नहीं दिया, ईबीटी, ठीक है। सभी का जवाब एकदम करेक्ट। अब मैं इस फिफ्टी परसेंट को थोड़ा सा जस्टिफाई करता हूं, कैसे आया होगा। इन दोनों के बीच का डिफरेंस एक हजार और डिवाइड मैं करूंगा दो हजार से, और इनटू किससे करूंगा मैं, हंड्रेड से। इनटू किससे करूंगा मैं, हंड्रेड से, तो ये आ जाएगा हमारा फिफ्टी परसेंट। यानी किसी का हमें परसेंटेज अगर दो साल का डेटा दे और उसका परसेंटेज निकालना हो तो क्या होता है हमारा डिफरेंस अमाउंट दोनों के बीच का, और डिवाइड किससे कर देते हैं हम, बेस ईयर। बेस ईयर दो साल होते हैं, आपने स्टेट्स सबके पास आएगा अभी, स्टेट्स में पढ़ोगे या कभी आपने इलेवंथ में भी पढ़ा होगा तो इंडेक्स नंबर में देखा होगा आपने। तो बेस ईयर, बेस ईयर का मतलब होता है कौन सा, प्रीवियस ईयर, करंट ईयर ये है, पिछला साल ये है, तो बेस ईयर, या फिर आप बोल सकते हो प्रीवियस ईयर, पिछला साल, और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। यही फॉर्मूला लगा के निकाला है। अब फिफ्टी परसेंट देखो आपने बता दिया सही था, और मैंने भी वही फॉर्मूला लगाया बता दिया। बस मैं आपको फॉर्मूला बनाना के बताना चाह रहा था कि भाई एक्चुअल में ये आया कैसे। समझ में आई बात आपको? यहां तक कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। और वेरिएबल कॉस्ट का ना परसेंटेज कोई बच्चा बताएगा आठ हजार कितने परसेंट है, बीस हजार का आठ हजार कितने परसेंट है? मैं कुछ परसेंटेज देखना चाहता हूं आपने कितने पढ़ी है और क्या क्या करा हुआ है अभी तक। कितने परसेंट है कौन बताएगा? आप बताओ। बीस हजार रुपए हमारा सेल्स है, वेरिएबल कॉस्ट आठ हजार है, तो कितने परसेंट है बताओ? जवाब आया चालीस परसेंट। लाइव वाले बच्चे बताओ, चालीस परसेंट दिया, दिया का सबसे तेज आंसर आ रहा है। चालीस चालीस चालीस, सभी बच्चों ने बताया चालीस। डिफरेंस कैसे आएगा? डिफरेंस दो तीन दो हजार माइनस इन दोनों के बीच का, तो एक हजार डिफरेंस आएगा बस। चालीस परसेंट, इसका मतलब चालीस परसेंट एकदम हंड्रेड परसेंट आपका करेक्ट आंसर है। और कैसे निकाला मैं बता देता हूं आपका। जो हमारा इसके बीच का हमें निकालना क्या है, ये कितने परसेंट है, तो आपने लिखा वीसी अपॉन में क्या लिखा, सेल्स इनटू में हंड्रेड। सर ऐसा क्या करा हमने? बिल्कुल ऐसा ही करा आपने, आठ हजार डिवाइडेड बाय बीस हजार इनटू में सौ। अब बताओ कितने परसेंट आ रहा है साहब?
ये है सिक्सटी परसेंट। सिंपल दिख तो रहा है आपको, चालीस परसेंट तो आठ ही, एक मिनट, सिक्सटी थोड़ी आएगा, फोर्टी आएगा सर। सिक्सटी कैसे निकाल रहे हो, फोर्टी आएगा। तो लो फोर्टी आएगा भाई, सही बता रहे थे, ये आएगा फोर्टी आएगा, सिक्सटी थोड़ी आएगा। कोई बच्चा बोल रहा है सिक्सटी आएगा, सिक्सटी तो बारह हजार आएगा। कैलकुलेटर ओरिजिनल लो। एफसी मतलब होता है फिक्स कॉस्ट, मैंने एफसी लिख दिया, फिक्स कॉस्ट। फुल वर्ड ना आप ना रजिस्टर पे लिख लीजिएगा। फिक्स कॉस्ट क्या होता है, नंबर ऑफ यूनिट बढ़ जाए, नंबर ऑफ यूनिट घट जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। यानी सर आप अगर आपके पास सेल्स हो और वेरिएबल कॉस्ट हो तो आप निकाल सकते हो उसका परसेंटेज, निकाल सकते हो नहीं निकाल सकते हो? मैं भी आपको निकाल निकाल के बता रहा हूं ऐसे, क्योंकि मैं नीचे एक चेंजेस करना चाहता हूं और उसके हिसाब से मैं आपसे आंसर जानना चाहता हूं, बस और कुछ भी नहीं है। अब बताइए फिक्स कॉस्ट तो हमेशा फिक्स ही रहेगा। अगर मैं बताऊं बीस हजार सेल पे मेरा दस हजार है, तो कौन बच्चा बताएगा मेरा तीस हजार के सेल्स पे मेरा फिक्स कॉस्ट कितना होगा? कौन बताएगा तीस हजार के सेल्स पे फिक्स कॉस्ट क्या होगा? जल्दी बताइए, तीस हजार के सेल्स पे फिक्स कॉस्ट कितना होगा? बच्चे कह रहे हैं थ्री डी साउंड आ रहा है। <laughs> तीस हजार के सेल्स पे आप बताइए हमारा फिक्स कॉस्ट कितना होगा? दिया का आंसर आ गया दस हजार, दस हजार, एक ने पंद्रह हजार बता दिया, पंद्रह हजार भी आंसर आ रहा है, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार। नहीं, आपका आंसर गलत है। आंसर है राइट दस हजार। जिन बच्चों ने पंद्रह हजार बताया है उसका आंसर है दस हजार। इसलिए मैं पूछ पूछ के कर रहा हूं क्योंकि मैं बिल्कुल जीरो से कराना चाहता हूं। कुछ बच्चे थोड़ा बोर तो हो जाएंगे, सर क्या क्या बता रहे हैं, ये तो पता ही चल रहा था। अब देखो जैसे दो हज़ार दस में मेरा सेल्स, अब ध्यान देना, दो हज़ार दस में मेरा सेल्स अगर दस हजार है तो सर दो हज़ार ग्यारह में मेरा सेल्स अगर पंद्रह हजार है, अगर मैंने कहा कि यहाँ का फिक्स कॉस्ट पांच हजार है तो सर यहाँ का भी फिक्स कॉस्ट कितना होगा, पांच हजार। दो हजार अगर मैं बारह का सेल्स बताऊं पचास हजार है तो तब भी फिक्स कॉस्ट क्या होगा हमारा, पांच हजार। दो हजार तेरह का अगर मैं सेल्स बोलूं दो लाख है या एक लाख पचास हजार है, तब भी मेरा फिक्स कॉस्ट क्या होगा, पांच हजार। यानी मैं कहना चाहता हूं कि फिक्स कॉस्ट नेवर चेंज, कभी चेंज नहीं होता हमारा आउटपुट के बढ़ने या फिर घटने से। इसी तरीके से पिछले वाले क्वेश्चंस के अंदर हमारा फिक्स कॉस्ट मैंने पूछा था आपसे कि बीस हजार पे अगर हमारा दस हजार है तो तीस हजार पे फिक्स कॉस्ट कितना होगा, दस हजार। और इंटरेस्ट भी कभी चेंज नहीं होगा, इंटरेस्ट भी वही रहेगा। समझो ये बात? तो एक तरीके से इंटरेस्ट भी कई बार ना फिक्स कॉस्ट के जैसा रिएक्ट करता है, वो चेंज नहीं हो रहा, क्योंकि जितना लोन लिया उतना ही ब्याज जाना है। सेल्स बढ़ने से ऐसा थोड़ी होगा कि हमारा सेल्स बढ़ गया ब्याज थोड़ा ज्यादा दे दूं क्या मैं आपको, नहीं हो सकता, जितना लोन लिया था उतना ही होगा। मैंने कहा कि मैं ना अब वही क्वेश्चन रिपीट कर देता हूं, क्वेश्चन पॉइंट नंबर टू यहां लिख रहा हूं। If if sales increase by ten thousand then what percentage change in, देखो सवाल ने क्या पूछा, एक लाइन लिखा मैंने, अगर हमारा सेल्स ना दस हजार से बढ़ जाए, इसका मतलब सर सेल्स हमारा हो जाए दस हजार से बढ़ाने का मतलब तो यही होगा कि बीस हजार में हम दस हजार ऐड कर दें, तीस हजार हो जाए, तो हमारे ईबीआईटी के परसेंटेज में कितना फर्क आएगा। ये हमारा प्रेजेंट डेटा है और ये हमारा एक्सपेक्टेड डेटा या करंट डेटा बोल लो। परसेंटेज निकालने के लिए ये मैंने इसलिए फॉर्मूला लिखा है, निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले बताओ कौन बच्चा बताएगा अब वेरिएबल कॉस्ट क्या होगा। अगर आपको वेरिएबल कॉस्ट फोर्टी परसेंट पता है तो सर अब कितना हो जाएगा और ये कितना बचेगा हमारा, बारह अठारह हजार। अब मुझे बताओ फिक्स कॉस्ट कितना होगा। अभी बताया सर दस हजार ही रहेगा फिक्स कॉस्ट, तो सर फिक्स कॉस्ट अगर माइनस कर दे तो कितना बचेगा, आठ हजार। अब ये भी यही रहेगा, कितना आया सात हजार। अब ईबीआईटी कितने परसेंट चेंज हुआ मैं इधर करके दिखा देता हूं, ठीक है। ईबीआईटी कितने चेंज हुआ है, तो डिफरेंस लेंगे दोनों के बीच का। What is the difference, छह हजार। मैं वही फॉर्मूला साइड में लिखा है, मैं बार बार लिखना नहीं चाहता क्योंकि किसी परसेंटेज चेंज को डेल्टा लगा देता हूं, ये लो, किसी परसेंटेज चेंज को कैसे करा जाए। तो परसेंटेज चेंज में क्या था, डिफरेंस, डिफरेंस क्या था हमारा, डिवाइड किससे किया जाए बताओ, डिवाइड हम किससे करें, छह हजार से करें। बेस ईयर क्या है हमारा बताओ। अच्छा डिफरेंस क्या आएगा छह हजार, मैं मेरे को लगा आप छह हजार से डिवाइड करने का बोले, डिफरेंस छह हजार आएगा भाई, रिपीट कर दिया छह हजार, ठीक है। डिवाइड किससे करें, कौन बताएगा डिवाइड कितने से, एक हजार से डिवाइड होगा, इनटू बताइए कितने परसेंट आ रहे हैं, साठ परसेंट। कितने परसेंट, चेक कर लो भाई, आप कुछ भी बोल देते हो। छह सौ परसेंट। कितने परसेंट आ गए सर, छह सौ परसेंट। यहाँ पे भी साठ दे रहे हैं बच्चे, छह सौ, हाँ।
मैंने परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी कहाँ बोला? ईबीआईटी तो लिया मैंने। अच्छा मैं ईबीटी लिख देता हूँ, ये मेरा क्वेश्चन थोड़ा सा, इसको ईबीटी दोनों ही ले लेंगे। ईबीटी पूछ लिया, चलो ईबीटी पूछ लिया, कोई बात नहीं। ईबीआईटी बोला था, ऊपर वाला भी लेने होगा तो ऊपर वाला भी आप इजीली निकाल सकते हो, इनके बीच का भी डिफरेंस निकाल लोगे, ठीक है। ये ईबीटी है भाई, ईबीटी है, लिखने और बोलने में गलती हो गई। यानी हमारा प्रॉफिट कितने परसेंट बढ़ चुका है पिछले बार की तुलना में, कितने परसेंट बढ़ चुका है? 600% बढ़ चुका है। सेल कितने परसेंट बढ़ा है, कौन बच्चा बता सकता है? कोई बता सकता है सेल्स कितना बढ़ा है? सेल्स कितने परसेंट बढ़ा है यहाँ से यहाँ तक जाने में? आपने जवाब दिया, यहाँ निकाल के भी देखा है, ये रहा, यही सेम ही डिजिट तो है। तो कितने परसेंट बढ़ा है? यहाँ एक जीरो और आएगा, यहाँ एक जीरो, छोड़ो ये अलग क्वेश्चन था, ठीक है। कितने परसेंट बढ़ा है सेल्स? हमारा एफर्ट जो है सेल्स में पचास परसेंट है, लेकिन रिजल्ट कितने परसेंट मिल गया? 600% जंप हो गया हमारा। दैट इज leverage, कि हम कम एफर्ट लगा के ज्यादा परसेंटेज प्रॉफिट का इंक्रीज कर लेते हैं। ये बिजनेस के लिए ना बहुत रिस्की भी है और बहुत फायदेमंद भी है। सर रिस्की क्यों है? अगर मैं इस टाइम पे अगर थोड़ा सा भी इधर चला गया ना, सेल्स अगर मेरी पंद्रह हजार आ गई, मैं फट से लॉस में आ जाऊंगा, क्योंकि यहाँ फिक्स कॉस्ट जो है ना हमारा ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट सेल्स का है। यानी जब ऑर्गेनाइजेशन में फिक्स कॉस्ट और इंटरेस्ट बहुत ज्यादा होता है सेल्स का, अप्रॉक्स फिफ्टी सिक्सटी परसेंट, तो उसके प्रॉफिट भी बहुत तेजी से बढ़ता है और लॉस भी बहुत तेजी से होता है हमारा, ठीक है ना। उन चीजों पे हम देखेंगे चेंज वाले में, पहले ये समझ में आया आपको, ठीक है। इसके अंदर एक और क्वेश्चन मैं ऐड कर दूंगा, डिफरेंट टाइप ऑफ leverage जो बोला था वो नहीं निकाला, आप डिफरेंट leverage इसका निकाल पाओगे? इसको कहाँ रखें, कहाँ रखें, साइज छोटा कर दें। चलिए दोनों का leverage बता दीजिए फटाफट। मैं ए, अब ये तो इधर ही आ जाएगा, D O L, D F L, D C L, कौन बच्चा बताएगा? D F L, D F L बता दो फटाफट, इसका दोनों का बताना है, अब इसका भी बताना होगा और इसका भी बताना होगा, बताइए।
वन पॉइंट और आगे डीएफएल है ये, ये क्या है डीओएल सिक्स, देखो कितना रिस्की हो गया ये, सिक्स पॉइंट, ये वाला बताइए, ये होगा हमारा इसका टू पॉइंट रिस्की, ये भी एक से बहुत ज्यादा है। इसका भी बताओ, ये डीएफएल का ये किसका है ये बताओ। तो सीधा सीधा बताओ ना, आप कभी इधर का बता रहे हो कभी इधर का बता रहे हो, मैं ही कैलकुलेट कर देता हूँ। दो, एक बार क्रॉस वेरीफाई कर लो भाई, ट्रस्ट नहीं कर सकते। ठीक है, आठ हजार सात हजार, ठीक है ठीक है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। हमारे सवाल में क्या क्या था, और बिल्कुल ये एग्जाम वाले क्वेश्चन है, ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन कैसे आएगा, बिल्कुल एग्जाम वाले क्वेश्चन है। नंबर वन कि सर यहाँ पे डीएफएल क्या था, डीएफएल या डीयूएल में बात करूँ तो तीनों हमने डिग्री भी निकाल लिया, डेटा को हमने स्विच भी कर दिया, और परसेंटेज। अब आपसे ये भी पूछा जा सकता है परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी बताइए। अगर मैं आपसे पूछूँ परसेंटेज चेंज इन, कोई बता सकता है क्या? बिल्कुल बता सकते हैं। ईबीआईटी को ले लेंगे, डिफरेंस कितना है, छह डिवाइडेड बाय दो हजार इंटू में कितने हो गए, हाँ। तो अब देखिए मेनली अब मेरे मन में क्वेश्चन ये आ रहा है, अब मैं इसको ना नाम दे देता हूँ, एक कंपनी वन है ये और एक कंपनी टू है। अब कौन सा कंपनी बेहतर है इन दोनों के कंपैरिजन में, कौन सी कंपनी बेटर है इन दोनों के कंपैरिजन में? तो मैं मुझे पता है कि इसका डीएफएल क्या, डी डीयूएल क्या है, इसका operating leverage क्या है, कम। तो जितना ज्यादा कम operating leverage होगा वो उतना बेटर होगा, यानी ये बेस्ट है।
सर एफएल में भी कौन सा बेस्ट है? यही बेस्ट है, और कंबाइन में भी यही बेस्ट है। ऐसा नहीं है कि एक जिसका बेस्ट आ गया सारा ही उसका बेस्ट होता है, ऐसा कभी भी नहीं आता। मेरे हिसाब से जिसका आपका operating leverage कम है, कम जिसका आपका फाइनेंसिंग leverage कम है, जिसका आपका combined leverage कम है, वो कंपनी हमेशा बेस्ट माना जाता है, ना कि ज्यादा वाला। वैसे तो नॉर्मली हम क्या सीखते हैं, जो नंबर ज्यादा है वही बढ़िया है हमारे लिए, लेकिन इस वाले सिचुएशन में जो नंबर जितना कम होगा वो रिप्रेजेंट करेगा कि मोर हेल्दी है कंपेयर टू अदर बिजनेस के। हाँ वीडियो अभी रिकॉर्ड हो जाएगी और मिल भी जाएगी, चिंता मत करो, वीडियो मिल जाएगी और ये मॉर्निंग में ही अपलोड हो जाएगी ये सारी वीडियो। आ, ओवर करते, बस लास्ट टॉपिक था, बस ये बताना था और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो अभी तक क्या कर लिया, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट था। सिलेबस को तो छोड़ते हैं, बुक को भी छोड़ते हैं। हमने यहाँ से स्टार्ट किया था, याद होगा। leverage क्या होता है, इजी होता है। इजी का मतलब हम कम एफर्ट लगा के, और अभी तक बस इसी पे मैं डिस्कस करता जा रहा हूं कि operating leverage जिसके अंदर क्या इन्वॉल्व है, इसके अंदर क्या इन्वॉल्व है, थ्योरी आ जाएगा। What do you mean by the operating leverage, तो मैं बता सकता हूं operating leverage क्या होता है, बिजनेस का फिक्स कॉस्ट को डिफाइन करता है बिटवीन किसके, आपके कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी। तो जब थ्योरी वाले हम सेक्शन को करेंगे तो मैं बता दूंगा, ठीक है। फाइनेंसिंग में इंटरेस्ट था, दोनों को कंबाइन कर दिया। सर इसका पूरा फॉर्मेट आपको अच्छे से क्लियर है, क्या माइनस करेंगे क्या प्लस करेंगे। इसके अंदर हमारे काम की चीजें इतनी थी, यानी अगर देखा जाए तो जो अगला फॉर्मेट है सिर्फ इतना काम का होता है हमारा leverage चैप्टर के लिए। और बाकी सर यूनिट नंबर कौन सा चल रहा है, ये यूनिट नंबर थ्री का हमारा ये चैप्टर सेकंड चल रहा है। हमने वो चैप्टर पिक किया जो कि आगे हमें काम आएगा बाकी सारे चैप्टर में। एक क्वेश्चन ये देख लिया, डबल करके भी हमने सारा चेक कर लिया, ठीक है। कोई दिक्कत किसी बच्चे का नहीं? तो हम नेक्स्ट क्लास, कल छुट्टी रहेगी, परसों अगेन क्लास होगी आपकी, टू बी कंटिन्यू। leverage को हम आगे लेके चलने वाले हैं और, और leverage में क्या करना है नहीं करना है उसके आगे देखेंगे। अभी दो साल के डेटा वाला पेंडिंग है, फिर हम बुक का क्वेश्चन उठाएंगे और अगली क्लास में हम बुक के क्वेश्चन स्टार्ट कर देंगे करना, ठीक है। तो फर्स्ट क्लास जिन बच्चों की है, मैं कोशिश यही करूंगा कि भाई आपके कोई टॉपिक ऐसा ना हो कि ना समझ में आया हो। बाकी जितने बच्चे ज्वाइन होते हैं तो आपके कंटेंट में फोल्डर गिवन है, वहां से आप पहले देख लो फर्स्ट क्लास, और बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत सिंपल है, देख सकते हो। चैप्टर leverage ही देखना। जो बच्चे ज्वाइन हो रहे हैं, कुछ बच्चों का कंफ्यूजन है कि सर वर्किंग कैपिटल या फिर रिसीवेबल मैनेजमेंट अभी मत देखिए, मैं बता दूंगा कैसे देखना है नहीं देखना, उसके हिसाब से हो जाएगा, ठीक है।
चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो एक क्वेश्चन आपके बुक का है, ये सभी के बुक में मिल जाएगा। बुक का नाम मैंने बता दिया था आरपी रस्तोगी, लेकिन सेमेस्टर थ्री की बुक अभी प्रिंटिंग नहीं हुई है, प्रिंटिंग प्रेस में है अभी, ऑलरेडी वर्क इन प्रोग्रेस कह सकते हो उसको। तो जैसे ही होगा उसके लिए मैं आपको फटाफट से इंटीमेट कर दूंगा और बुक का लिंक भी दे दूंगा, जी बुक आ गई है, फटाफट से आप ले सकते हो, ठीक है ना। अभी फिलहाल बुक नहीं आई है तो अभी हम ऐसे ही काम चलाएंगे, थोड़े जितने क्वेश्चंस हैं, और आपको इसके पीडीएफ वगैरह मिल जाएंगे, जो भी है, जो भी क्लास नोट्स होते हैं वो मिल जाएंगे सभी बच्चों को। तो सर क्वेश्चन क्या कहता है, पढ़ते हैं। Calculate degree of operating leverage. Degree of operating leverage, degree का मतलब मैंने बताया था किसी चीज को चेक करने का एक तरीका होता है, और बेसिकली क्या होगा हमारा operating leverage है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में मैंने भी बोला था डीओएल, और degree of financial leverage DFL भी निकालना है, and degree of combined leverage जिसे डीसीएल बोल दिया। The following firm and interpret result. इसके बाद आपको रिजल्ट पे भी थोड़ा सा गौर करना है। रिजल्ट पे गौर क्या करना है कि कौन से फर्म का बेटर है, तो भाई सबसे कम जिसका leverage होगा वही बेटर होगा हमारा। लेकिन कई बार ऐसा हो सकता है किसी का operating leverage कम है और किसी का फाइनेंसिंग leverage कम है, तो हमें दोनों एस्पेक्ट में इसके आंसर देने पड़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम अगर फॉर्मूला में लिखने की बात करूं, क्योंकि हम यहीं पे पूरा का पूरा कर लेंगे, अगर फॉर्मूला लिखूं तो पहले सबसे पहले डीओएल का फॉर्मूला आप सभी को अच्छे से याद होना चाहिए। क्या होता है, भूल जाओ तो सबसे पहले ऊपर वाला डिवाइड करो और वो स्टेटमेंट आपको पूरा याद होना चाहिए, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। फॉर्मूला क्या था सर? सर फॉर्मूला था इसका कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। इसके बाद हमारा था डी, आपका कौन सा था, डी एफ एल। फॉर्मूला क्या था सर इसका, ईबीआईटी, और एग्जाम में आप पूरा लिख सकते हो, स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, डिवाइडेड बाय ईबीटी। इसके बाद डीसीएल के दो तरीके थे, या तो आप इन दोनों के आंसर को मल्टीप्लाई कर दो, हमने प्रूव भी किया था, या फिर सेकेंडरी आप क्या कर सकते हो, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी। आपकी मर्जी, आप जैसे मर्जी निकालिए, सारे आंसर हंड्रेड परसेंट करेक्ट माने जाएंगे। मैं एक क्वेश्चन को पहले पूरा रीड कर देता हूं कि भैया क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्या जानना चाहता है। कहता है हमारे पास तीन तरीके के फर्म है, firm A, firm B, firm A, और मैंने मार्कर सेलेक्ट नहीं किया। हमारे पास तीन तरीके का फर्म है, फर्म ए है, फर्म बी है, फर्म सी है, यानी तीन अलग अलग बिजनेस है। तो इसका मतलब अगर हम leverage निकालेंगे, तीन leverage निकालना है तो ए फर्म का भी तीनों निकालना पड़ेगा और बी फर्म का भी तीनों निकालना पड़ेगा और सी फर्म का भी तीनों। ये क्वेश्चंस एग्जाम में भी आया हुआ है और मैं बोलूँगा एज अ प्रैक्टिस के लिए ये है। कहता है आउटपुट, आउटपुट का मतलब होता है हमारा सेल्स का यूनिट। आउटपुट का मतलब होता है हमारा क्या सर? सेल्स का यूनिट होता है आउटपुट का मतलब, ठीक है ना। जैसे हमने दस हजार यूनिट बेचे हैं तो आउटपुट से उसे कंसीडर किया जाता है। तो भैया हमने साठ हजार यूनिट, पंद्रह हजार यूनिट और एक लाख यूनिट बेचा है। फिक्स कॉस्ट दे रखा है। अब ऐसा मत सोचना कि सर फर्म ए और फर्म बी में फिक्स कॉस्ट कैसे बदल गया। भाई दोनों अलग-अलग बिजनेस है, दोनों अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन है। अगर होता ना कि दो हज़ार दस, ग्यारह, बारह या फिर आपका सेल्स बढ़ाना होता एक ही फर्म के अंदर तो फिक्स कॉस्ट एक रहता। यहाँ पे ये फर्म अलग है और ये फर्म अलग है, इसलिए दोनों में फिक्स कॉस्ट भी अलग-अलग देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब वेरिएबल कॉस्ट पॉइंट टू कहता है तो पॉइंट टू एक यूनिट पे बीस पैसे, पॉइंट टू, यहाँ पे डेढ़ पैसा, यहाँ पे दो पैसे हैं, तो वो मैं मल्टीप्लाई करके दिखा दूँगा। इंटरेस्ट फिक्स दे रखा है सर। यहाँ डैश का मतलब क्या है? डैश का मतलब है सर यहाँ पे इंटरेस्ट है ही नहीं, जीरो इंटरेस्ट है। सेलिंग प्राइस पर यूनिट, हर यूनिट को सेल्स करने का यूनिट दे रखा है, तो हमें वही स्टेटमेंट बनाना है जो कि हमने लास्ट क्लास में सीखा था। जिन बच्चों की फर्स्ट क्लास है उनको भी ये स्टेटमेंट समझ में आ जाएगा। ऐसा नहीं कि ये स्टेटमेंट में कोई दिक्कत आने वाली है, बस आपको ध्यान से कॉन्सेंट्रेट करके फोकस करके सुनना है। तो मैं एक फॉर्मेट बनाऊँगा और ऐसा नहीं है कि ये वाला फॉर्मेट आप पहली बार करोगे, हम बहुत कभी ना कभी इसको यूज करते आए हैं, लेकिन वहाँ पे इतना हम डिटेल में नहीं देख रहे थे, लेकिन फिर भी यूज किया है। चलिए तीन फर्म का कॉलम बना लेंगे सर। एक फर्म हो गया, दो फर्म हो गया, और आप भी एग्जैक्टली सेम आंसर निकालेंगे। तीन फर्म हो गया, ठीक है ना। तीनों फर्म का यहाँ पे नाम डाल देते हैं सर। यहाँ पे फर्म ए, फर्म बी और फर्म सी पर्टिकुलर, ठीक है। फर्म ए, फर्म बी और फर्म सी। सबसे पहले क्या लिखते हैं हम? सेल्स लिखते हैं, है ना। सबसे पहले क्या लिखेंगे हम? सेल्स लिखेंगे। तो चलिए आइए लिखते हैं सेल्स। तो सर सेल्स एक का मैं बता दूँगा, बाकी का आप वैसे ही कैलकुलेशन करिएगा जैसे होता है। एक का अगर मैं बताऊँ तो सेल्स होगा क्या सर? सेल्स होगा हमारा यूनिट, यूनिट पहले वाले का कितना है? साठ हजार यूनिट, ठीक है, साठ हजार यूनिट। और एक यूनिट का रेट आपको यहाँ गिवन है सेल्स का, दैट इज पॉइंट सिक्स, तो इनटू में हम करेंगे पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? दैट इज छत्तीस हजार। पहले पॉइंट में किस सबको क्लियर है सर? दूसरे का सेल।
आउटपुट लिख सकते हैं, सेल्स की जगह आपको आउटपुट लिखना है, आउटपुट लिखो, लेकिन स्टैंडर्ड फॉर्मेट हम सेल्स लेके चल रहे हैं तो सेल्स ही लिखेंगे, ठीक है। चलिए छत्तीस हजार जवाब भी दे दिया बच्चों ने। अब दूसरे का कैसे निकालना है देखो, दूसरे का आउटपुट ये है यानी सेल्स और इनटू में पांच, तो पंद्रह इंटू पांच मैं डायरेक्टली सेवेंटी फाइव थाउजेंड कर रहा हूं। यहाँ पे किसी बच्चे को दिक्कत हो तो मैं बोल रहा हूं ध्यान से सुनिएगा, आपको समझ में आएगा। यहाँ पे यूनिट दे रखा था कितना हमारा, मैं यूनिट ऊपर लिख ही देता हूँ। यहाँ पे यूनिट था सर साठ हजार और यहाँ पे यूनिट है पंद्रह हजार और यहाँ यूनिट है एक लाख। अब इन सभी को मैंने सेलिंग प्राइस से मल्टीप्लाई किया है। इसके बाद यहाँ से माइनस क्या करते हैं sir, variable cost. Variable cost भी पहले वाले का मैं करके दिखाऊंगा, बाकी सब इसी तरीके से होना है। हर किसी का पहले वाले का वेरिएबल कॉस्ट बीस पैसा है तो जीरो पॉइंट टू हो जाएगा हमारा, तो ये आ जाएगा हमारा बारह हजार, ठीक है। वेरिएबल कॉस्ट बारह हजार। सर बी का कैसे निकालोगे, बी का वेरिएबल कॉस्ट डेढ़ रुपए है तो पंद्रह हजार इंटू में डेढ़ हो जाएगा, तो पंद्रह इंटू पंद्रह कितने होते हैं, दो सौ पच्चीस, बाईस हजार पांच सौ। और अगले का दो पैसा है तो एक लाख, अरे इसका तो ये लिखा ही नहीं हमने, इसका दस पैसा है दस हजार और दो पैसा है तो दो हजार, ठीक है। तीनों का मैंने लिख दिया। इसके बाद हमें क्या करना है सर, इसमें से माइनस कर देना है और एक न्यू रिजल्ट हमें जनरेट होके मिलता है। सिंपल है, बिल्कुल सिंपल। और जो इसके बाद माइनस करके आता है ना, हम थोड़ा सा स्टैंडर्ड नाम यूज कर रहे हैं, दैट इज कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन एक बढ़िया सा नाम यूज कर लिया कंट्रीब्यूशन। मैं आगे से सी ओ एन टी डॉट भी लगा दूंगा, वो चलेगा, ठीक है ना। क्या लिख लिया, कंट्रीब्यूशन। तो माइनस करना है तो छत्तीस माइनस करेंगे तो क्या आएगा सर, चौबीस हजार। माइनस करेंगे तो क्या आएगा आप बता दीजिए, ये वाला मैं कर देता हूं। जितने बच्चे ऑफलाइन में सभी कैलकुलेटर से करिएगा, जो नहीं लाए ये कैलकुलेटर लिखिए। आप सभी का है कहाँ कैलकुलेटर? फिफ्टी टू फाइव हंड्रेड। F C दस हजार बच्चों ने निकाल के बता भी दिया, बावन पाँच सौ, बावन पाँच सौ, बावन पाँच सौ। चलिए चलिए चलिए, बिल्कुल सही। कुछ बच्चों ने तो आंसर भी निकाल दिया, अक्षय ने आंसर भी निकाल दिया। कोई बात नहीं, हम देखो धीरे धीरे करेंगे। अब इसमें से क्या माइनस करोगे सर आप? सर इसमें से पता है क्या माइनस करने वाले हैं हम? सर इसमें से माइनस करेंगे हम इंटरेस्ट, नहीं फिक्स कॉस्ट, पहले फिक्स कॉस्ट आएगा भाई, पहले फिक्स कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट। इसके बाद ना हम फिक्स कॉस्ट माइनस करते हैं। इसको मैं वीसी मतलब वेरिएबल कॉस्ट है, फिक्स कॉस्ट को मैं कहूंगा आगे से एफसी भी बोल दूंगा मैं।
अब फिक्स कॉस्ट पहले वाले केस का है सात हजार, दूसरे वाले केस का है चौदह हजार और तीसरे वाले केस का है मात्र पंद्रह सौ। जब इसमें से माइनस कर दिया जाएगा तो माइनस करने के बाद सर क्या रिजल्ट आएगा हमारा? हमारा रिजल्ट आने वाला है E B I T, E B I T. Sir minus करेंगे सात हजार तो कितने बचेंगे? सत्रह, सेवनटीन थाउजेंड, और यहाँ चौदह हजार माइनस कर दो अड़तीस हजार पाँच सौ, और दूसरी साइड माइनस करो कितने? छह हजार पाँच सौ रुपए, ठीक है। अब इसमें से हमें क्या माइनस कर देना है सर? इसमें से माइनस कर देना है हमें माइनस इंटरेस्ट। सर इंटरेस्ट कैसे निकालोगे? हर किसी का इंटरेस्ट दे रखा है, पहले वाले का चार हजार, दूसरे वाले का आठ हजार और तीसरे वाले का सर है ही नहीं, तीसरे वाले का सर है ही नहीं, ठीक है सर। अब जो निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा हमारा ई बी टी, और हमारा leverage के लिए इतना ही काम होता है। तो ये आ जाएगा हमारा तेरह हजार और ये आ जाएगा तीस हजार पांच सौ और ये आ जाएगा पैंसठ सौ। जो बच्चे नए हैं, फ्रेशर हैं जो बच्चे, उनको भी दिक्कत नहीं आएगा। सिंपल देखो, सबसे पहले होता है सेल्स, सेल्स में से माइनस क्या करते हैं? वेरिएबल कॉस्ट। तो एक नया नाम जनरेट करते हैं हम, जो कि मैंने पिंक वर्ड से लिखा हुआ है, न्यू नाम जनरेट किया है, दैट इज कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन के बाद क्या माइनस करते हैं हम? फिक्स कॉस्ट। तो एक न्यू नाम जनरेट हो जाता है, दैट इज क्या होता है? ई बी आई टी। इसका फुल फॉर्म क्या है sir? Earning before interest and tax. इसको profit before interest and tax भी बोला जाता है। इसके बाद हम इंटरेस्ट माइनस करते हैं तो एक न्यू नेम जनरेट हो जाता है, दैट इज क्या है हमारा? ई बी टी। इसे अर्निंग बिफोर टैक्स बोलते हैं। अब तीनों leverages पूछे हुए हैं तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डी ओ एल, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डी ओ एल, और फॉर्मूला आपके सामने यहाँ लिखा हुआ है तो मैं फॉर्मूला लिखूंगा नहीं, आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, एग्जामिनर को एक जगह फॉर्मूला लिख दीजिए, एग्जामिनर समझ जाएगा। और इसको नाम ए दे दिया, इसको नाम बी दे दिया, इसको नाम सी दे दिया, हमने अपना एक नाम दे दिया, ठीक है। तो डी ओ एल क्या होगा हमारा? ए अपॉन में बी, ठीक है, यानी कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। और डीसीएल क्या होगा? डीसीएल नहीं, डीएफएल क्या होगा सर? डीएफएल होगा बी अपॉन में सी। और सर डीसीएल क्या होगा? डीसीएल इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन कर लीजिए, या फिर आप कैसे निकाल सकते हैं सर, या फिर कैसे निकालेंगे?
ए अपॉन में सी, ऐसे लिख दीजिए फॉर्मूला, क्योंकि आपके रजिस्टर में स्पेस है तो पूरा पूरा लिखिए, नहीं तो आप ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है, समझ में आया। दूसरा एक और तरीका सर, और कोई तरीका नहीं है बिल्कुल, यहाँ पे आप कैलकुलेशन करके हर किसी का फर्म ए का तीनों निकाल दीजिए, फिर फर्म टू का तीनों निकालिए, फिर फर्म थ्री का, वो थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो जाएगा। तो पहले का आंसर बताइए क्या आता है, मैं यहाँ करके दिखा देता हूँ। पहले का आ जाएगा चौदह चौबीस हजार, मैं एक कॉलम का निकालूंगा, बाकी ऐसे ही करना है। चौबीस हजार डिवाइडेड बाई सत्रह हजार, क्या आ गया वन पॉइंट फोर वन। दूसरे का क्या होगा सर, तो पहले डिवाइड सत्रह हजार डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय तेरह हजार, वन पॉइंट थ्री जीरो। तीसरे का सर क्या आएगा, डिवाइड करेंगे तो तेरह हजार वन पॉइंट एट थ्री, इसको मल्टीप्लाई कर दो या फिर आप लिख सकते हो चौबीस हजार डिवाइडेड बाय तेरह हजार, क्या आ गया वन पॉइंट एट थ्री। समझे? चलिए अगले वाले कॉलम का बता दीजिए, वन पॉइंट थ्री सिक्स थ्री, दो डिजिट तक ले लें, तीन जाने की आवश्यकता नहीं है। अगला वन पॉइंट टू सिक्स, अगला वन पॉइंट, मल्टीप्लाई कर दो आप सीधा वन पॉइंट सेवन वन। ठीक है, अब थर्ड वाले पोर्शन का निकाल लेते हैं, क्या आएगा बताओ, वन पॉइंट टू थ्री बच्चों ने बताया। कैलकुलेशन आप भी करके चेक करिएगा, जितने बच्चे लाइव में हैं सभी बच्चे चेक करिएगा। और नेहा, नीशू, जिसका भी जवाब आ रहा है अभी देख लेते हैं सभी का। अगला क्या है, वन। अब देखिए मजे की बात सर, इसके अंदर बीच में तो कुछ है ही नहीं, तो वन का मतलब क्या होगा कि भैया अगर मैंने बोला degree of operating leverage one आ रहा है तो मतलब फिक्स कॉस्ट नहीं है, क्योंकि अगर मैं ये फिक्स कॉस्ट मान लो, सपोज करो ये फिक्स कॉस्ट मैं यहां से हटा दूं तो फिर हमारा यहां पे क्या आएगा, ये भी नहीं आएगा, ये भी हट जाएगा, और ये हट जाएगा तो क्या आएगा। तो आप देखो अगर फिक्स कॉस्ट इसमें ना होता तो कितना आता operating leverage, आप क्या करते, इसको डिवाइड इससे करते तो वन ही आता, समझ में आया। और ऐसे ही इंटरेस्ट नहीं है तो क्या आया, वन ही आया। इसका मतलब सर अगर जो भी कंपोनेंट्स मिसिंग होते हैं उसके केस के अंदर उसका वन आता है, तो वन तक हमारे लिए कोई दिक्कत नहीं है। वन का मतलब भैया कोई फर्क नहीं पड़ता, वन तो हमारा बेसिक है ही है, लेकिन दिक्कत तब आता है जब वन के आगे बढ़ता है हमारा। तो ये मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा वन पॉइंट अब बोला गया है इसके अंदर इंटरप्रेट करना है आपको, इंटरप्रिटेशन देना है, क्या देना है, रिजल्ट पे। तो सब तीनों के अपने अपने रिजल्ट है। अगर देखा जाए, मैं लिखूंगा नहीं, मैं समझाता जाऊंगा, आपके पास किताब है तो वहां पे कंक्लूजन बस एक रीडेबल है। इससे बेटर ये है फर्म ए और बी सी तीनों, तीनों में कंपेयर करके बताना है, तो मैं बोलूंगा तीनों में से सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस फर्म सी का चल रहा है क्योंकि इसका सबसे कम operating leverage है, ठीक है। इसके बाद फाइनेंसिंग में भी सबसे बेस्ट है ये क्योंकि इसका कम है, यहाँ पे इंटरेस्ट का कोई चक्कर ही नहीं है। इसके बाद कंबाइंड में भी ये बेस्ट है, ठीक है। तो ये कंक्लूजन देना है कि हमारा जो operating leverage, फाइनेंसिंग leverage जो भी है, इन सभी में से बेस्ट कौन सा है, बस आपको ये बताना था। तो ये सवाल नंबर था हमारा फर्स्ट आपकी किताब का, ये हमने डन कर लिया। किसी को कोई दिक्कत है तो फटाफट कमेंट में बता दीजिए, नोटिंग का मैं प्रॉपर टाइम दे दूंगा। 1.3111 सभी का, अंकित का, सभी का जवाब आ गया है। हैंड रेज का अभी एक, एक दिन और रुकना होगा हैंड रेज के लिए, क्योंकि इसके अंदर एक और पॉइंट्स देखेंगे, ठीक है। सभी को क्लियर? आगे बढ़ जाएं, एक और क्वेश्चन ले। हो गया नोट। नोट कैसे देना है आपको? नोट नॉर्मली आप कंक्लूजन इंटरप्रिटेशन का है, मैं दिखा दूंगा अभी क्लास के बाद, इसका मैं दिखा दूंगा नोट कैसे देना है। और उस तरीके से नॉर्मल अपने लेमैन लैंग्वेज में लिख सकते हो कि आप गिवन, गिवन जो एग्जाम्पल था इसमें से best as per operating leverage C firm माना जाएगा, एंड ऑल्सो फाइनेंसिंग leverage के हिसाब से भी सी है, एंड अगर दोनों बेस्ट है तो कंबाइन तो ऑब्वियस बात है कि वो बेस्ट रहेगा ही रहेगा तीनों फर्म के कंपैरेटिवली। बस इतना लिखना है। चलिए सर एक और सवाल देखते हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ये 2019 में पूछा गया था एग्जाम में, लेकिन इसको करने से पहले ना हम एक आपका कॉन्सेप्ट डेवलप करना चाहते हैं। इससे पहले एक कॉन्सेप्ट डेवलप कर लें हम अपना, थोड़ा सा एक कुछ एक पॉइंट्स और अंडरस्टैंडिंग बढ़ा ले ताकि क्वेश्चन पढ़े तो लगे कि ये तो हम कर ही लेंगे, ठीक है। सर क्या कॉन्सेप्ट है? सिंपल सी बात देखो, सबसे पहले मैंने क्या कहा था फॉर्मेट के हिसाब से, सबसे पहले होता है सेल्स। लेट्स अज्यूम भी मैं करता जाऊंगा 100 रुपए का सेल है, ठीक है। इसमें से माइनस क्या करते हैं, वेरिएबल कॉस्ट, अब यहाँ पे वेरिएबल कॉस्ट में मैंने बोला अगर आपको सत्तर परसेंट तो आपको पता चल जाएगा कि वेरिएबल कॉस्ट कितना है, सत्तर है, समझ रहे हो। और अगर आपको वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज ना दे, सीधा अमाउंट दे, तो क्या हम इसका परसेंटेज निकाल सकते हैं वेरिएबल कॉस्ट का? जी हाँ, इसका परसेंटेज निकाला जा सकता है। और वो क्या परसेंटेज होगा सर? सत्तर, फॉर्मूला लिख देता हूं, परसेंटेज क्या होगा आपका? अगर ये सीधा सत्तर दे तो वीसी अपॉन में सेल्स इनटू में हंड्रेड अगर कर दें तो ये वेरिएबल कॉस्ट का एक परसेंटेज आ जाता है। सर ये क्या आता है? वीसी का परसेंटेज, वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज, जो बहुत बड़ी बात नहीं है, हम करते हैं। अगले पॉइंट पे जाएंगे तो ये क्या आएगा हमारा? कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन कितने आएगा? थर्टी। अगर मैं कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज पूछूं तो कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज पता है कैसे आएगा सर? कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज आएगा हमारा contribution divided by sales into hundred, ठीक है। और आगे चल के आप जो मैनेजमेंट अकाउंट वाले बच्चे हैं ना, तो मैनेजमेंट अकाउंट के अंदर भी आप देखेंगे वहां पर तो बहुत डिटेल में गिवन है ये। तो कंट्रीब्यूशन अपॉन में सेल्स, सर कंट्रीब्यूशन अपॉन में सेल्स क्या है सर? ये परसेंटेज किसका आ गया सर? कंट्री का परसेंटेज आ गया। अब एक मजे की बात देखो, अगर सेल्स वेरिएबल सत्तर था तो कंट्रीब्यूशन पता है कितने परसेंट आएगा? मैं इसका निकाल के भी बताऊं तो आपको पता चल रहा होगा सर, सीधी सीधी बात है, पता चल रहा होगा आपको कि कितने परसेंट आ रहा है, तीस परसेंट, है ना। अगर आपको वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज बता दें तो आप कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज बता सकते हो, अगर आपको कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज बता दें तो आप वेरिएबल का बता सकते हो। इसका मतलब सर हमेशा hundred percent is equal to hundred percent किसका होता है हमेशा सर? ये सेल्स का रहता है हमेशा, इज इक्वल टू वीसी का परसेंटेज और प्लस किसका? कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज। यही होगा। आपके सामने मैंने सिचुएशन भी बनाया हुआ है, आप देखिए हाँ या ना, पहले समझिए आप इस बात को, क्या यही बन रहा है? ये सिचुएशन मैंने इसलिए सिंपल से लिया है कि भैया सेल्स जो होता है वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज और कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज को जोड़ दिया जाए। आप देखिए सत्तर में क्या जोड़ दीजिए, आप तीस जोड़ दीजिए तो आप कहाँ पे पहुंच जाएंगे? सेल पे पहुंच जाएंगे। यही बात है यहाँ पे, यहां तक समझ में आ रहा है? अब मान लो मैं आपसे थोड़ा सा और एडवांस क्वेश्चन पूछ लूं कि मैं बोलूं आपको कि हमारा ना ये सत्तर रुपए है, सपोज करो मैं आपको बोलता हूं कि मेरा कंट्रीब्यूशन ना सत्तर रुपए है, ठीक है, और वीसी का परसेंटेज ना, वीसी का परसेंटेज है वो भी सत्तर परसेंट है, तो आप मुझे बताइए कि मेरा सेल्स कितना होगा, क्वेश्चन मार्क है।
आपको क्या दे रखा है, कंट्रीब्यूशन कितना दे रखा है 70, और वीसी का परसेंटेज कितना है 70। आप तभी किसी चीज को 100% पे ले जा सकते हैं जब आपको जो अमाउंट गिवन हो और उसका परसेंटेज गिवन हो। यानी सर यहाँ पे तो वेरी सिंपल, अगर आपने बोला वीसी का परसेंटेज 70 है तो इसका मतलब सर कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज तो हम बता सकते हैं कितने परसेंट होगा कंट्रीब्यूशन का, दैट इज 30%। और आपको मैंने यहाँ पे क्या दिया है अमाउंट के टर्म्स में, कंट्रीब्यूशन। आपको कंट्रीब्यूशन अमाउंट के टर्म्स में पता है, कंट्रीब्यूशन परसेंटेज के टर्म्स में पता है, तो आप 100% वैल्यू फाइंड कर सकते हो। कैसे करोगे सर? तो सेल्स इज इक्वल टू क्या होगा, ये फॉर्मूला लगा लो, ये आपको पता है, परसेंटेज दे रखा है, इधर उधर करोगे आ जाएगा आपका, क्योंकि आप क्या लिखोगे, कंट्रीब्यूशन की जगह पे कंट्रीब्यूशन, सेल्स की जगह पे क्वेश्चन मार्क और ये परसेंटेज की जगह पे परसेंटेज। बाकी मैं डायरेक्टली बता देता हूं कैसे आएगा। सेल्स इज इक्वल टू 70 और डिवाइडेड बाय कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज 30 और इनटू में क्या कर देंगे हम 100, दैट इज आपका कितने आगे बताओ, बताओ कितना है, 233, जो भी आ गया ये देख लीजिए। क्या आपको कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज मिल जाए और कंट्रीब्यूशन का अमाउंट मिल जाए तो डायरेक्टली सेल्स निकाल सकते हो? जवाब यस सर, डायरेक्टली हम सेल्स भी निकाल सकते हैं। समझ में आ रहा है? 233 बच्चों का जवाब भी आ गया, 233, 233, 233। लेकिन क्या आप वेरिएबल कॉस्ट अमाउंट के टर्म्स में निकाल सकते हो? क्या आप वेरिएबल कॉस्ट अमाउंट के टर्म्स में निकाल सकते हो? यहाँ पे वेरिएबल कॉस्ट निकाल सकते हो, नहीं निकाल सकते? सर निकाला जा सकता है, सेल्स का ही तो था सर ये 70%। किसका 70% होगा? सेल्स का। नाउ आपने सेल्स तो फाइंड कर लिया है, समझ रहे हो बात? किसका परसेंटेज, ये क्या है हमारा बताओ, ये क्या है हमारा सेल्स है, और ये जो मैंने वीसी का परसेंटेज बोला ये क्या था हमारा, सेल्स का ही तो परसेंटेज होता है अल्टीमेटली। तो अगर मैं इसका 70% निकाल लूं तो कितना आता है बताओ जरा एक बार। हाँ 163 पॉइंट वगैरह छोड़ देना, उसके ऊपर ज्यादा ध्यान मत देना, तो वीसी भी निकाल लिया। समझ रहे हो बात? यानी किसी का परसेंटेज दे दे और उसका अमाउंट पता चल जाए तो हम सेल्स को निकाल सकते हैं, है ना? अगर चलो एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, आप मुझे बताना, फिर मैं इसे रब कर दूंगा यहां से। आ, मैंने कहा कि मेरा ना कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज है, ध्यान देना, कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज है 40% और वेरिएबल कॉस्ट है, धीरे धीरे करते हैं आगे चलते हैं, और कंट्रीब्यूशन है 400। तो मेरा क्वेश्चन मार्क है, आप मुझे बताइए सेल्स और दूसरा मुझे बताइए वेरिएबल कॉस्ट। चलिए बताइए फटाफट क्या आएगा। दो क्वेश्चन मैंने पूछा आपसे, बहुत सिंपल सिंपल से क्वेश्चन।
163 हरिओम का आंसर आ गया हजार रुपए, अक्षय 60, नीशू हजार, आरजू हजार, सेल्स हजार, सेल्स हजार और वीसी 400। सभी बच्चे हजार, वीसी 400, सभी बच्चों ने जवाब दिया। तो सभी बच्चों ने मुझे सही जवाब दिया। सर आपने पता है सेल्स कैसे निकाला? क्योंकि आपको दोनों की परसेंटेज पता था और यहाँ पे फॉर्मूले में ही अप्लाई कर दिया या जैसे भी। तो मैं क्या करूँगा सर, 400 डिवाइडेड बाय 40 इंटू में 100, तो आपने 1000 निकाल लिया। अगर आपको ये पता चल गया तो वेरिएबल कॉस्ट में निकाल लोगे आप, है ना। लेकिन सर वेरिएबल कॉस्ट तो तभी निकालेंगे जब वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज पता चले। तो लेकिन सर हमें कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज पता है तो वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज तो क्या होगा, 100 माइनस कॉन्ट्री का परसेंटेज। यही तो मैंने बताया। अगर आप इस फॉर्मूले को ध्यान से देखें, ये दोनों प्लस है तो इधर उधर करके निकाल नहीं सकते क्या? तो ये कितना आ जाएगा हमारा सर, ये आ जाएगा कॉन्ट्री का परसेंटेज 40 था तो ये आ गया 60। आपने इसका झट से, अब वेरिएबल कॉस्ट 600 आएगा। कुछ बच्चे 400 बता रहे थे तो वेरिएबल कॉस्ट 600 आएगा आपका, 400 नहीं आएगा 600 आएगा। 60 नहीं है भाई, 60 नहीं है, 600 है। परसेंटेज के टर्म्स में 60 है। अगर वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज आपसे पूछूँ कितना वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज होगा, 60। यानी सिंपल सी बात, अगर मेरे को कंट्रीब्यूशन बता दे 100 में से माइनस करके वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज निकाल लेंगे। अगर वेरिएबल कॉस्ट बता दे तो 100 में से माइनस करके कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज निकाल लेंगे। 600 600। यहाँ तक हर बच्चों को क्लियर है एकदम से पॉइंट, यहाँ तक क्लियर है? तो चलिए आगे क्वेश्चन पे चलते हैं। इसके बाद की कहानी आपको सिंपल सी पता है बात है कि क्या होता है हमारा फिक्स कॉस्ट होता है। अगर फिक्स कॉस्ट 10 रुपए है तो इसका मतलब ये कितना आ जाएगा हमारा, 20 रुपए आ जाएगा। और आगे फिर इंटरेस्ट वगैरह सो ऑन चलता रहता है, ठीक है। अगर हम सेल्स के लेवल को बढ़ा दें या घटा दें, सेल्स के लेवल को बढ़ा दें या घटा दें तो हमारे फिक्स कॉस्ट पे कोई भी फर्क, लेकिन वेरिएबल कॉस्ट उसी प्रोपोर्शनेट परसेंटेज में चेंज हो जाता है जिस प्रोपोर्शनेट परसेंटेज में हमारा बढ़ रहा है या फिर घट रहा है, ठीक है। चलिए अब एक सवाल देख लेते हैं हम, क्या कहता है सवाल में। मैं एक फॉर्मेट बना लूं छोटा सा, फिर मैं सवाल को भी पढ़ दूंगा आपके लिए।
चलिए सर, मैंने अपने लिए बनाए दो कॉलम, क्यों बनाया बाद में बताएंगे। सबसे पहले हम प्रेजेंट लिख देते हैं, या फिर अभी कुछ भी नहीं लिख रहे, बिल्कुल ब्लैंक छोड़ रहे हैं इसको, ठीक है। पहले क्वेश्चन हम पढ़ लेते हैं। कहता है a firm sales rupees one lakh, एक लाख है, दस लाख है, दस लाख, दस लाख का सेल्स है, वेरिएबल कॉस्ट सात लाख का है। यानी सवाल में आपको सेल्स दे रहा है सर, और सेल्स जो है वो है दस लाख का, और वेरिएबल कॉस्ट कितने का है हमारा, सात लाख का। तो ये दिख नहीं रहा होगा, थोड़ा सा डार्क है। एंड फिक्स कॉस्ट जो दे रखा है दो लाख का दे रखा है आपको। डेप्ट, डेट क्या होता है सर? डेट कर्जा, लाइबिलिटी, लोन, डिबेंचर को डेट भी बोलते हैं हम शॉर्ट फॉर्म में। कहता है डेट दे रखा है आपको कितने का, पांच लाख रुपए का, और उसके ऊपर परसेंटेज दे रहा है आपको दस percent. What the operating and financing and combined leverage, बोलता है भैया बता दो आप ऑपरेटिंग, फाइनेंसिंग और combined leverage बताओ। इस सवाल में एग्जाम में पूछा गया है, कौन सा ईयर में, जिसके पास बुक होगा देख सकते हैं, शायद दो हज़ार उन्नीस वगैरह में आया हुआ है। आगे क्या कहता है sir, if the firm want to double earning. अब ये वाले ध्यान रखिएगा, पहले हमने यहां तक कर लेते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर हम अगले वाले पार्ट पे आएंगे। पहले आधा पार्ट कर लेते हैं फिर हम आगे पढ़ेंगे। जो जो जानकारी दे रखा है उसको हम लिख लेते हैं सर। सबसे पहले क्या दे रखा है, यहाँ पर्टिकुलर लिखना है आपने, और सबसे पहले क्या दे रखा है हमें, सेल्स, और सेल्स कितने का है, पांच छह जीरो, माइनस में वेरिएबल कॉस्ट सात लाख, इसमें से माइनस करेंगे that is come contribution, contribution तीन लाख, इसमें से क्या माइनस करेंगे सर, फिक्स कॉस्ट। सवाल में फिक्स कॉस्ट दो लाख गिवन है, तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा that is हमारा ईबीआईटी। अब ईबीआईटी आएगा कितना सर, दो लाख माइनस करोगे तो कितने आ जाएंगे, एक लाख। इसमें से माइनस करोगे क्या सर, इंटरेस्ट। एग्जामिनर ने यहाँ पे चालाकी दिखाई, आपको बताया भाई साहब हमारा कर्जा पांच लाख का है और इस पांच लाख के ऊपर हम ब्याज जो देंगे वो कितने परसेंट देंगे, दस परसेंट। तो इसका मतलब सर ये पचास हजार रुपए का आपका इंटरेस्ट आएगा जो आपने फाइंड किया है। अब जो आएगा निकल के वो आ जाएगा ईबीटी, that is आपका कितने आ गए, पचास हजार। यहां तक अगर हर बच्चों को क्लियर है, और इसके बाद तीनों टाइप के leverage पूछे हुए हैं, तो लो जी तीनों टाइप का leverage निकाल देते हैं, D O L, D F L और D C L. Sir D O L, D F L, D C L, इनका फॉर्मूला क्या होता है आपको इधर पहले लिखा था, आपको याद भी होगा, तो यहां पे मैं सिंपली लिख देता हूं। सर क्या होगा, कंट्रीब्यूशन अपॉन में ईबीआईटी।
इसका क्या होगा? EBIT divided by EBT, और इसका आपको पता है दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। मैं लिख नहीं रहा फॉर्मूला, अभी अभी तो लिखा ही था, बार बार लिख के क्या करेंगे। पहले वाले का देखा जाए तो क्या है तीन, और दूसरे वाले का देखा जाए तो दो, और कंबाइन का देखा जाए तो मल्टीप्लाई करके छह। हमने यहाँ तक के पार्ट को बड़े अच्छे से कंप्लीट कर लिया, किसी को कोई डाउट है तो बताइए। तीन दो छह बच्चों ने निकाल भी लिया। चलिए अब आगे की कहानी पढ़ते हैं। सवाल क्या कहता है? कहता है इफ फर्म, फर्म का मतलब business company, if firm want to double earning before interest and tax, यानी ईबीआईटी को फर्म चाहती है डबल कर दें। डबल का मतलब जितना अभी है उसका दो गुना कर दें। How much raise in sales, sales में कितना बदलाव होगा, need to be percentage basis. आप बताइए कितने परसेंट सेल्स में बढ़ोतरी करनी पड़ेगी। इसके दो मेथड, एक शॉर्टकट है एक लॉन्ग है। पहले हम लॉन्ग मेथड से पहले समझेंगे, फिर शॉर्टकट मेथड से जब परसेंटेज चेंज वाले दो साल का डेटा होगा तो मैं वहाँ बताऊँगा। अभी पहले हम नॉर्मल समझते हैं। तो सवाल क्या कहना चाहता है कि इसका ईबीआईटी डबल हो जाए। ईबीआईटी डबल का मतलब क्या होता है सर? ईबीआईटी डबल का मतलब है सर, बड़ी सीधी सी बात है, मैं इसी के साथ में लाइन खींच देता हूं। ये बोलना चाहता है कि ये दो लाख हो जाए तो बताओ क्या होगा, यही बोलना चाहता है, समझ रहे हो? दो लाख रुपए है ना, अगर दो लाख रुपए हो जाए तो क्या होगा? तो भाई पचास हजार तो फिक्स है, ये तो पचास हजार ही रहने वाला है। जितना पूछा है मुझसे कहीं ज्यादा आंसर दे सकते हैं, इसको मैं इस फॉर्मेट में ही बता रहा हूं। तो सर ये कितना आ जाएगा हमारा? ठीक है, ये मैंने एक्स्ट्रा निकाला है, हम इससे ऊपर की साइड जाने वाले हैं। अब बताओ फिक्स कॉस्ट जो है इस लेवल पे भी कितना रहेगा? हमें नहीं पता कि सेल्स कितना बढ़ने वाला है, नया सेल्स कितने वाले वाला है, हमें नहीं पता। मैं लिख देता हूं यहाँ पे न्यू, न्यू पूछा है हमें, क्वेश्चन मार्क अभी नहीं पता, लेकिन धीरे धीरे पता जरूर कर लेंगे। अब ध्यान रखिए कि आपने अगर एक लाख दो लाख को ऐड करें तभी तीन लाख आया होगा, तो सेम यहाँ दो और दो लाख ऐड करेंगे तो हमें ये पता चल गया ये कितना हो जाएगा। आप सभी अगर इससे एग्री करते हैं तो आगे हम बढ़े। चार लाख कैसे आए समझ में आया? अब आपको अच्छे से पता है कि सर आपका वीसी का परसेंटेज जो है वो आपको देख के ही पता चल रहा है, इसलिए मैं लिख रहा हूं डायरेक्टली। अगर कुछ और अटपटा अमाउंट होता तो निकाल के दिखाता। सत्तर परसेंट है, देख के ही पता चल रहा है हमें कितने परसेंट है, बताइए पता लग रहा है कितने परसेंट है? सत्तर परसेंट। अगर आपको देख के ही पता चल रहा है साहब के सत्तर परसेंट है तो आपको देख के ही पता चल रहा होगा ये कितने परसेंट होगा।
अभी यही सीख रहे थे ना। तो अगर आपको ये थर्टी परसेंट पता है और अमाउंट भी पता है तो क्या सेल्स निकाल पाओगे? अभी बताया था मैंने। तो सेल्स निकाल सकते हैं, नहीं निकाल सकते? बिल्कुल निकाल सकते हैं सर, अमाउंट पता है, दैट इज अमाउंट क्या है हमारा चार लाख डिवाइडेड बाय आपका कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज। तो फॉर्मूला ना आप हंड्रेड ना करें, सिर्फ जीरो पॉइंट थ्री करेंगे तब भी आ जाएगा, क्योंकि मैंने पॉइंट थ्री कर दिया, या फिर आप ऐसे भी कर लीजिए जो आपकी इच्छा है। चार लाख डिवाइडेड बाय, अरे डिवाइडेड बाय थर्टी इंटू में हंड्रेड, कोई बात नहीं है। बताइए क्या आया? ये आ गया thirteen lakh thirty three thousand तीन सौ तैंतीस रुपए। तीन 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 दो चार एक तीन कम है, दो चार पांच, हाँ तो तीन बार तीन बार छह नहीं, छह बार तीन, क्यों? तेरह लाख तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस। अच्छा एक ज्यादा हो गया, मुझे क्यों लग रहा है कम है? अच्छा ठीक है, दो चार छह, छह मैंने सात, छह बार तीन आएगा ना, ठीक है। तो सर आपको ना एक बात पता चल गई, कम ये पता चल गया, एक दो तीन चार पांच छह। क्या आप वेरिएबल कॉस्ट निकाल सकते हो? कौन बच्चा वेरिएबल कॉस्ट निकाल पाएगा बताओ जल्दी, कैसे निकलेगा वेरिएबल कॉस्ट? पूछा नहीं है सवाल में, सवाल में बोला है सेल्स बता दो कितना होगा, वो तो हमने बता दिया। बस आपके लिए मैं जानना चाहता हूं कि क्या होगा, बताइए वेरिएबल कॉस्ट क्या होगा? नौ लाख तैंतीस हजार तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस। ये सिर्फ, अब आप देखो अगर आपको इसके कोई भी कंपोनेंट्स को डबल ट्रिपल कुछ भी बोले तो आप पूरी स्टेटमेंट निकाल सकते हो। मैं बस आपको ये बताना चाहता हूं, कहीं से भी कोई भी पिक करके निकाल सकते हो, लेकिन उसके लिए आपको बेसिक कंसेप्ट पता होना चाहिए क्या कि कंट्रीब्यूशन परसेंटेज, वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज तभी निकाल पाओगे, ठीक है। नाउ आप ये भी निकाल पाओगे इजीली डीएफएल। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में कि ईबीआईटी डबल हो तो बताओ हमारा डीएफएल, डीसीएल और डीओएल कितना होगा, पूछ सकता था, तो भी आपको ये पूरी स्टेटमेंट तो बनानी पड़ती, तो इसी तरीके से बनाते हैं। अब डीएफएल निकाल देते हैं, कितना है हमारा, कितना है डीओएल, चार दो आ गया, और ये कितना आ जाएगा, ये बढ़ जाएगा ना, दो और डेढ़ साढ़े तीन, घटेगा, बढ़ा रहे हो आप तो वन पॉइंट थ्री थ्री, और ये कितना आ जाएगा टू पॉइंट सिक्स सिक्स।
सिक्स सिक्स ही होगा ना, ठीक है। सवाल जो पूछा है अभी हमने आंसर नहीं दिया एग्जाम में, कहता है how much raise in sales. Sir answer, sales will be increase rupees, कितना रेज होगा सेल्स में, तो 10 था 13 हो गया, तो सेल्स विल बी इंक्रीज ये रहा तीन लाख तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए, ठीक है। इंक्रीज के साथ बाय भी लगा दो तो बेटर है, है ना। सेकंड कहता है नीड ऑन परसेंटेज बेसिस, भाई साहब परसेंटेज बेसिस के हिसाब से बताइए। तो आपको बताया था जब दो बार का डेटा गिवन हो तो परसेंटेज कैसे निकालते हैं, याद है? उसका गैप निकाल लेते हैं और पिछले वाला जहाँ से हमने डिफरेंस निकाला वो लेते हैं। तो परसेंटेज सेल्स कैसे निकलेगा, is equal to change in sales. Change को ना मैं डेल्टा बना देता हूँ, ये डेल्टा ही होता है ना, डेल्टा का मतलब क्या होता है सर? ठीक है, परसेंटेज के लिए डेल्टा इन सेल्स, अरे delta in sales divided by, divided by कौन सा ईयर, बेस ईयर कह लो आप। तो यहाँ पे देखा जाए तो हमारा चेंज कितना है, चार पांच, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, डिवाइडेड बाय इनटू में हंड्रेड, तो ये परसेंटेज चेंज होगा। समझ में आ रही बात? इसको एक शॉर्टकट तरीके से भी कर सकते हैं हम, लेकिन मैं शॉर्टकट तरीका सिर्फ करके दिखाऊँगा, उसको अभी समझा नहीं पाऊँगा क्योंकि उससे एक और कॉन्सेप्ट जुड़ा हुआ है, जब तक वो कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आएगा तो नहीं आएगा। शॉर्टकट तरीके में आपका सेल्स कितने परसेंट बढ़ रहा है, सौ परसेंट बढ़ रहा है, तो आपका percentage change in sales is equal to percentage change in EBIT divided by DOL. Percentage change in EBIT कितना था, सौ परसेंट डिवाइडेड बाय डीओएल कितना था परसेंट वाले का, देखो तीन, दैट इज thirty three point three three percent. दो लाइन में आंसर खत्म। लेकिन ये बना कैसे, बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, थोड़े एक दिन का समय लो, क्वेश्चन को संभाल के रखो, अगली क्लास में कॉन्सेप्ट पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा जब दो साल का डेटा आएगा तुम्हारा। समझ में आई बात आपको कि परसेंटेज चेंज इन सेल्स।
मैं एक बार दोबारा बता देता हूं कैसे आया हमारा, एक बार फिर से देखिए। हमारे पास क्वेश्चन ने क्या कहा कि ईबीआईटी को डबल करिए, हमने ईबीआईटी को डबल करा। ईबीआईटी डबल के बाद बोलता है एफसी जो यहाँ था वही एफसी लिया, तो इन दोनों को ऐड करके हम यहाँ पहुंच गए चार लाख। और हमने पहले से कैलकुलेट कर लिया भैया ये सत्तर परसेंट है तो ये तीस परसेंट होगा, हमने पहले कॉन्सेप्ट देखा तो इसका मतलब सर ये तीस परसेंट और ये तीस परसेंट, तो तीस परसेंट के इक्वल रख के हमने पूरी सेल्स निकाल ली, जो कि ये सेल्स हो गया हमारा यहाँ का। और इसी का कितने परसेंट निकाल लिया, सत्तर परसेंट, तो यहाँ पे आ गया ये सीधा का सीधा। अब इससे एक स्टेटमेंट बना लिया, हालांकि सवाल में ना तो ये बोला गया, ना तो ये बोला गया, ना तो ये बोला गया, हमने अपनी इच्छा से निकाला है कि अगर सवाल में आ जाए तो कैसे करेंगे, हमने पूरा स्टेटमेंट बना लिया। अब परसेंटेज चेंज निकालने का मतलब भैया इन दोनों का डिफरेंस ले लो, इन दोनों का डिफरेंस क्या आ गया, तीन लाख तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए डिवाइडेड बाय बेस ईयर दस लाख इंटू में हंड्रेड, हमारा एक परसेंटेज सेल्स का टर्म्स निकल गया। बिल्कुल एग्जाम में बस इसने बोला था परसेंटेज चेंज बताइए, अगर बोलता है ना ऑल्सो वेरीफाई द आंसर, तो आपको ये भी करना पड़ता और ऐसे भी करना पड़ता। मैं आगे बात करूंगा, मैंने तो अभी लिख दिया बस परसेंटेज चेंज वाला, ताकि आपको थोड़ा बहुत लगे कि हाँ ठीक है सर ऐसे भी हो सकता है, जिस बच्चों को लेंदी लग रहा हो। अभी सभी के शॉर्टकट हम आगे धीरे धीरे देखते जाएंगे जैसे पढ़ेंगे। यहां तक हर बच्चों को क्लियर है? सर वीसी से सेल्स नहीं निकाल सकते परसेंटेज में? बिल्कुल वीसी से भी सेल्स निकाला जा सकता है। आपको पता था एक बात, एक और मैं बात बताऊं, जैसे हमें ये पता था, ठीक है ना, हम सीधा सत्तर परसेंट भी निकाल सकते थे सीधा वेरिएबल, और वीसी से भी सेल्स निकाल सकते थे। अगर मैं बोलूं कि भैया बिना सेल्स के आप वीसी निकालिए, तो आप फॉर्मूला में पता है क्या लगाएंगे, चार लाख था और डिवाइडेड बाय कितने परसेंट के तीस, और आपको पता है वीसी का परसेंटेज सत्तर है तो इंटू में सत्तर करिए, सीधा आपका निकल के आएगा डायरेक्टली ये। यानी मैं सर बताना चाहूं तो जितने का अमाउंट है उसका परसेंटेज नीचे रखिए, इसके बाद जो आपका मन कर सकता है परसेंटेज ऊपर मल्टीप्लाई करते जाइए। अगर आपको सत्तर परसेंट निकालना है सत्तर निकालिए, चालीस निकालना है चालीस निकालिए, बीस निकालना है बीस निकालिए, हंड्रेड निकालना है हंड्रेड। सेल्स को हमेशा हंड्रेड परसेंट मानते हैं, इसलिए मैं स्टार्टिंग में क्या लिख देता हूं, इंटू में हंड्रेड। और अगर आप वीसी निकालना चाहते हैं तो वीसी का परसेंटेज आपको ऑलरेडी पता था सत्तर, आप सत्तर लिख के भी निकाल सकते थे, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब इसके ना जितने बच्चे हैं ना वो अपने अपने खुद ही एक फॉर्मूला और एक खुद ही शॉर्टकट डेवलप करते हैं, तो हर बच्चे का ठीक माना जाता है। मैं हर तरीके से बता दूंगा, जो भी बेस्ट रहेगा वो अपना ऑप्ट करके आप करते जाओगे। सर थर्टी कैसे आया, थर्टी पूछ रहे हैं कैसे आया। अगर आपको वेरिएबल कॉस्ट पता है कि सत्तर परसेंट है, क्योंकि ये सात लाख है, ये सत्तर परसेंट है, तो वेरिएबल कॉस्ट सत्तर पता है, तो कंट्री आपको पता ही चल गया थर्टी आएगा। देखो यहाँ पे बताया तो formula hundred is equal to VC percentage plus में कंट्री परसेंटेज।
फॉर्मेट का कुछ भी हेडिंग नहीं होगा, बस यहाँ पे कैलकुलेशन इनकम स्टेटमेंट कह सकते हो, कंप्यूटेशन ऑफ इनकम स्टेटमेंट, या सिर्फ इनकम स्टेटमेंट कह सकते हो इनका। और ऐसा कुछ नहीं लिखते, या फिर ऊपर लिख सकते हो calculation of operating leverage, financing leverage, combined leverage. Clear है यहां तक? एक और सवाल देखें, ये सवाल परसेंटेज चेंज वाला है, थर्ड अभी नहीं करेंगे, अगली क्लास के लिए बचा के रखते हैं, जो दो साल का डेटा है उसमें काम आएगा, बहुत सिंपल सा होता है ये। एक ये सवाल है आपके सामने, लेकिन इस सवाल को करने से पहले मैं आपको फिर से कुछ चीजें सिखाना चाहता हूं, ध्यान से देखिएगा। आपने इकोनॉमिक्स में इस टर्म्स का बहुत ज्यादा यूज किया है और पहले भी कहीं ना कहीं यूज किया हुआ है ये टर्म। तो फॉर्मूला एक होता है हमारा ब्रेक इवन पॉइंट, जिसको मैं शॉर्ट फॉर्म में, और जो भाई साहब बच्चे हैं ना किसमें, मैनेजमेंट अकाउंट, bcom ऑनर्स के बच्चों के कुछ के पास मैनेजमेंट अकाउंट है, सेमेस्टर पांच वाले बच्चों के पास, उनका तो पूरा एक चैप्टर है जिसमें से सिर्फ इस ब्रेक इवन पॉइंट के ऊपर पंद्रह नंबर का सवाल आता है, सिर्फ ब्रेक इवन पॉइंट के ऊपर पूरा का पूरा चैप्टर है वो। तो सर ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है? ब्रेक इवन पॉइंट का मतलब समझो पहले आप। सर ब्रेक इवन पॉइंट वो लेवल होता है जहां पे हमारी सारी के सारी फिक्स कॉस्ट रिकवर हो जाती है, उसको बोलते हैं ब्रेक इवन पॉइंट। जहां पे हमारा वो सेल्स, मान लेते हैं मेरा जो सेल्स है, सेल्स दैट इज हमारा हंड्रेड का है, ठीक है, और minus variable cost, variable cost मान लो सत्तर का है, तो बचे कितने, तीस। और अगर मेरा फिक्स कॉस्ट भी तीस है तो हम जो प्रॉफिट है वो तो जीरो आ गया ना। तो वो लेवल जहां पे हमारा नो प्रॉफिट नो लॉस होता है उसको क्या बोलते हैं, ब्रेक इवन पॉइंट बोलते हैं। या फिर हम बोल सकते हैं जहां पे sales is equal to TC हो जाए। सर ये क्या बोल दिया आपने, sales is equal to total cost. Total cost का क्या फॉर्मूला होता है सर? टोटल कॉस्ट हमारी दो चीजों को मिला के बनता है, बीसी प्लस में एफसी। ये सारे मैनेजमेंट अकाउंट में हम सीखते हैं, लेकिन अभी आपको इतना डिटेल मैं जितना बता रहा हूं समझ में आ रहा है ओके, नहीं तो अभी कर लेंगे वो तो ठीक है। ब्रेक इवन पॉइंट का फॉर्मूला जो होता है ना वो होता है sir fix cost divided by, दो बातें लिखा जा सकता है यहाँ पे, मैं लेकिन दूसरी बात नहीं, सिर्फ कंट्रीब्यूशन की बात करूंगा यहाँ पे, डिवाइडेड बाय कंट्रीब्यूशन यानी सीपीयू। सीपीयू समझ में आएगा? सीपीयू क्या है सर? ये पूरे फुल फॉर्म नहीं लिख देते हैं।
Fix cost divided by contribution per unit, unit के हिसाब से, ठीक है। या फिर एक फॉर्मूला और भी होता है, fix cost divided by contribution का परसेंटेज, जिसको हम ना कई बार इसी को हम पीवीआर भी बोलते हैं, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो, पीवीआर। इसको क्या बोलते हैं हम? प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो। कंट्रीब्यूशन के परसेंटेज को ही हम प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो भी बोलते हैं। ये क्या है सर? इसका फुल फॉर्म है सर प्रॉफिट रेशो, ठीक है। अब सर आपको यहाँ पे अगर मैं ये दे दूँ और आपको ये पता चल जाए और ये पता चल जाए, तो ये इन दोनों में से कोई भी एक, तो आप फिक्स कॉस्ट निकाल सकते हो। ये फॉर्मूला इसलिए बताया जा रहा है ताकि आप क्या निकाल पाओ, फिक्स कॉस्ट, क्योंकि फिक्स कॉस्ट जरूरत पड़ेगी आपको डिग्री ऑफ operating leverage निकालने में। बिना फिक्स कॉस्ट के क्या operating leverage निकाल लोगे? नहीं होगा, वो तो वन होगा। हमसे अब कभी भी पूछ लो, बोलो सर एक फर्म का ना फिक्स कॉस्ट है ही नहीं, मैं बोलूँगा operating leverage वन है, जाओ। उससे क्या होगा, आगे तो हो नहीं सकता, माइनस वगैरह तो होगा नहीं वो। सर एग्जाम्पल ले लेते हैं पहले। मैंने बोला सर सेल्स है, सेल्स है हमारा हजार, ठीक है, कंट्रीब्यूशन परसेंटेज मान लो थर्टी और ब्रेक इवन सेल्स मान लो नौ सौ। आपने निकालना है फिक्स कॉस्ट। सर बीईएस क्या है? ब्रेक इवन सेल्स है। सर बीईएस क्या है? ब्रेक इवन सेल्स है, ठीक है, समझ रहे हो? आपको क्या निकालना है? फिक्स कॉस्ट। तो सर फॉर्मूले के अंदर पुट कर लो ना, एक बार में आ जाएगा। क्या होगा sir? Break even point given है, बिल्कुल गिवन है, नौ सौ is equal to FC given है सर, बिल्कुल गिवन है एफसी। कितने एफसी? नहीं गिवन भाई, निकालना है ये तो। और परसेंटेज कंट्रीब्यूशन का 0.3 कर लो, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, बचपन से तो यही करते आए हम। तो कितने आ गए सर? 270 आ गया फिक्स कॉस्ट। देखो कितने आसानी से फिक्स कॉस्ट हमने निकाल लिया, समझे? अगर यही मैं सीपीयू देता, कॉस्ट पर यूनिट देता, कॉस्ट पर यूनिट क्या है सर? मान लो एग्जांपल नंबर टू, मैंने सेल्स बताया दस रुपए पर यूनिट एंड वीसी बताया मैंने छह रुपए पर यूनिट।
और मैंने ब्रेक इवन सेल्स बताया सर, ब्रेक इवन सेल्स बताया मैंने हजार यूनिट, ये भी यूनिट में ही दे रहा हूं मैं, सब कुछ यूनिट में। तो आपका सीपीयू क्या होगा, contribution per unit, CPU is equal to SP minus में VC, selling price per unit minus में वीसी, यही सीखा है कंट्रीब्यूशन का तो फॉर्मूला। तो क्या आएगा सर यहाँ पे हमारा 10 माइनस में 6 इज इक्वल टू 4 आ जाएगा। सर 4 क्या है ये, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। अब फॉर्मूला लगा के निकाला जा सकता है, नहीं निकाला जा सकता? सर बिल्कुल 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 निकाला जा सकता है। कैसे निकाले सर, निकाल देते हैं। 1000, फिक्स कॉस्ट पता है क्या? नो। सीपीयू पता है क्या? 4, मल्टीप्लाई करिए क्या आ गया, 4000 इज इक्वल टू, ठीक है, यानी अमाउंट के टर्म्स में दे दे पूरे में तब भी कर सकते हैं, वैसे भी कर सकते हैं। चलिए आइए, अब आपने अगर इतना समझ लिया है ना, और इसको इतना डिटेल में आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाता, मैनेजमेंट अकाउंट में बहुत डिटेल में है ये, आपको सिर्फ ये फॉर्मूला पता बताने के लिए मैंने थोड़ी बहुत टाइम लिया आपका। अब चलिए आ जाइए यहाँ पे क्वेश्चन पे, जो हम क्वेश्चन करना चाह रहे हैं। यहाँ पे ब्रेक इवन पॉइंट है, तो आप पूछते सर ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है ये बता दो हमें, इसलिए मैंने पहले ही बता दिया भाई। ब्रेक इवन पॉइंट को, कॉन्सेप्ट को ऊपर ले जाते हैं। चलिए सर पढ़े क्वेश्चन, कहता है X corporation has a estimated that the for a new production break even point, यानी ब्रेक इवन पॉइंट सवाल में दे दिया इसने, ब्रेक इवन पॉइंट दे दिया सर, और यूनिट के टर्म्स में है, और कितने हैं 2000। If item sold 14 per unit, और सेलिंग प्राइस भी दे दिया कितने 14, and cost department currently, sorry हाँ, cost department has currently identified the variable cost 9 पर, यानी वेरिएबल कॉस्ट 9। कौन बच्चा बताएगा कंट्रीब्यूशन? मैं आपका वेट कर रहा हूं, फटाफट बता दीजिए कौन बताएगा कंट्रीब्यूशन कितने हैं, कौन बताएगा कंट्रीब्यूशन कितना है? बच्चों ने फिक्स कॉस्ट ही निकाल के दिखा दिया। अच्छा पहले वाले क्वेश्चन था, इसमें कंट्रीब्यूशन बताइए कौन बताएगा? कैलकुलेटर चला रहे हैं कंट्रीब्यूशन निकालने के लिए। पांच रुपए, सिंपल सी बात है, 14 में से माइनस करो भाई, 5 है, पांच रुपए, पांच रुपए, पांच रुपए। सभी बच्चों का जवाब आ गया, दिया का जवाब आ गया, संजय का आ गया, अर्श का आ गया, राम का आ गया, सभी बच्चों का लगभग लगभग जवाब आ गया, हरिओम का आ गया, बिल्कुल सही जवाब। तो चलिए सर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। Calculate degree of operating leverage for sales volume 2500 unit and 3000 unit. What do you, इसके आगे का क्वेश्चन शायद कट गया, क्या है इसके आगे बढ़ना?
भाई पूरा क्वेश्चन लगाया करो। क्या है? What what do you enter the degree operating leverage sales volume 2500, ये ऊपर नीचे हो गया शायद। व्हाट डू यू, हाँ, their difference if any, their difference if any. चलिए कोई नहीं, हम तीनों leverage निकाल लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा ना टाइपिंग एरर कह लो वो कुछ, ठीक है। तो आगे देखते हैं तीनों टाइप के leverage निकालने हैं और कितने यूनिट पे, 2500 यूनिट पे, 3000 यूनिट पे। तो चलिए दो कॉलम बना लेते हैं, एकदम फटाफट से फुर्ती में निकल जाएगा ये तो। और ये जितने भी सवाल कर रहे हैं ना, ऐसा मत समझना ये सवाल आसान है तो हो रहे हैं तो पेपर में नहीं आएगा, सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं। कितने यूनिट पे बोला गया सर? एक यूनिट 2500 पे और एक यूनिट कितने पे सर? 3000 पे। पर्टिकुलर सबसे पहले क्या लेंगे हम सर? सेल्स। अब बात करते हैं सर सेल्स की। सेल्स की हम बात करें तो सेल्स कितना है सर? 2500 यूनिट पे कैसे निकालेंगे सर? बड़ा आसान है सर, 2500 और सेलिंग प्राइस 14 रुपए, तो इंटू में 14, एक का मैं करके दिखा रहा हूं, दूसरा का आप खुद कर लोगे। तो 2500 मल्टीप्लाई बाय 14 कितने होते हैं बताइए फटाफट से आप। 2500 इंटू में 14, 35,000, 35,000। अगला आप खुद बताइए, 3000 इंटू में 14 तो 42,000। माइनस में वेरिएबल कॉस्ट सर दे रखा है, वेरिएबल कॉस्ट चिंता करने की कोई जरूरत है नहीं। तो वेरिएबल कॉस्ट क्या होगा सर? 2500 इंटू में 9 दे रखा था, 9, तो कितने हो जाएंगे ये? 3000 इंटू में 9, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस हजार। हाँ है लाइन ना, हाँ वो चलो कोई नहीं देख लेंगे। कितने? 22,500, ठीक है। अब क्या निकलेगा? तीनों leverage निकालना है ना इसमें। कहता है कैलकुलेट डिग्री ऑफ, बस operating leverage निकाल दो, बात खत्म, सिर्फ ऑपरेटिंग ही बोला है ना। Calculate the degree of operating leverage.
for sales volume, सिर्फ ऑपरेटिंग निकालना है। कंट्रीब्यूशन क्या आ गया ये बताओ, बारह हजार पाँच सौ, और इसका क्या आ गया पंद्रह हजार। सर यहां तक तो आसान है, बस हमारा operating leverage निकल ही जाएगा अगर आप मुझे क्या बता दो, और एफसी पूरे क्वेश्चन में नहीं है, तो एफसी अब हमें निकालना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे सर? ब्रेक इवन पॉइंट दे रखा है, break even point unit into is equal to FC divided by CPU. CPU क्या होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। क्या होता है? कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, ठीक है ना। क्या होगा? Contribution per unit. Akshay का आ गया, ठीक है। तो ये हमें दो हज़ार पहले से दे रखा था ब्रेक इवन पॉइंट, आप सवाल में देखिए, क्वेश्चन में देखिए, पहले से दो हज़ार गिवन था। एफसी नहीं पता तो एफसी को एफसी छोड़ देते हैं, सीपीयू हमने निकाल लिया पांच, तो ये दैट इज आ गया हमारा कितने, दस हजार आ गया। तो अब यहां पे भी क्या होगा हमारा दस हजार, यहां भी क्या होगा दस हजार। चलिए सर अब आ गया हमारा ईबीआईटी। सर ईबीआईटी माइनस करेंगे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड माइनस करेंगे फाइव थाउजेंड, डीओएल निकाल देंगे सर। डीओएल क्या कहता है सर? डीओएल कहता है country divided by EBIT, contribution क्या है सर? ए और बी कर दो पांच, बहुत खतरनाक है ये। आगे चलो तीन, बस यही सवाल मैं पूछा था। अब यहाँ पे मैंने फॉर्मूला भी लिख दिया, यहीं कैलकुलेट कर लिया, एग्जामिनर एकदम खुश हो जाएगा। अगर आप और डिटेल में करना चाहते हो तो साइड में कर सकते हो। ये सवाल आपके एग्जाम में सात नंबर से लेके आठ नंबर के बीच में हर बार पूछा जाता है, और ये भी एग्जाम वाला ही क्वेश्चन है एक तरीके से। प्रोग्राम ऑनर्स, हर अब प्रोग्राम ऑनर्स के चक्कर में नहीं पढ़ना, आपने सवाल आ रहा है कर रहे हो, बात खत्म, नहीं तो महंगा पड़ जाता है फिर आपको कभी कभी, ठीक है। डीओएल पांच, डीओएल तीन, बिल्कुल सही जवाब, सभी ने जवाब दे दिया था, अंकित का भी आ गया था, तो फिक्स कॉस्ट निकालना भी बच्चे सीख गए हैं। यहां तक क्लियर है सभी को? एक और सवाल हो जाए, इसमें भी पहले कॉन्सेप्ट कराना है हमें, क्योंकि यहाँ पे दे रखा है फिक्स एसेट टर्नओवर रेशो। पहले यहाँ तक देखिए सभी को क्लियर है, अगर बोलते हैं एक सवाल और हो जाए तो कर लेंगे, नहीं तो कल करेंगे, कल भी क्लास होगी, अभी रेगुलर क्लास चलाऊंगा मैं आपकी।
Clear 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 clear. Yes Sakshi clear. Recalls एक सवाल और नेक्स्ट क्लास सर, ओके। पहले हम ये देख लेते हैं कि लास्ट क्लास में हमने कुछ चार से पाँच क्वेश्चंस किए थे। चैप्टर कौन सा चल रहा है सर? leverage. जो बच्चे नए स्टूडेंट हैं उनको पहले दो क्लासेस लेनी पड़ेगी, यानी आपके कंटेंट सेक्शन में है वो लीजिएगा, आपको समझ में आएगा एग्जैक्टली। आज क्योंकि जो बच्चे नए डायरेक्टली देखेंगे तो शायद उन बच्चों को आज समझ में ना आए। कल तक मैं बोल सकता था समझ में आ जाएगा, लेकिन आज थोड़ा सा एडवांस क्वेश्चन भी हमारा होगा, ठीक है। Too late, too late. चलिए सर, अब हम ने क्या क्या कर लिया। हमने leverages में सबसे पहले फॉर्मूला, स्टार्टिंग ही फॉर्मूला से करते हैं। operating leverage क्या होता है? operating leverage होता है हमारा कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी, और हमारा फाइनेंसिंग leverage क्या होता है? ईबीआईटी अपॉन में ईबीटी। और अगला कौन सा होता है? combined leverage, जिसे हम बोलते हैं कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी। इसमें दो साल का भी डेटा होता है, वो आज ही हम कवर करेंगे। फॉर्मेट है सिंपल सा, इनकम स्टेटमेंट है। इनकम स्टेटमेंट में क्या होता है सर? सबसे पहले होता है सेल्स। सेल्स में से क्या माइनस करते हैं? वेरिएबल कॉस्ट। तो जो रिजल्ट आता है उसको क्या बोलते हैं? कंट्रीब्यूशन। कंट्रीब्यूशन में से क्या माइनस होता है? फिक्स कॉस्ट। जो रिजल्ट आता है उसको बोलते हैं ईबीआईटी। फिर इंटरेस्ट करते हैं हम माइनस, फिर आता है ईबीटी, और ऐसे कंटिन्यू रहे, रहेगा हमारा। चलिए सर, इसके अंदर हमने कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट और फिर हमने कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी देखे थे। ये सारे लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चंस कर लिए थे। आज हम और भी इससे आगे क्वेश्चन करेंगे। दैट इज, ये हमारे सामने एक और क्वेश्चन है, और होमवर्क नहीं दिया था, आज होमवर्क भी दे देंगे आपको। चलिए, आपके बुक का ही क्वेश्चन है।
क्या कहता है क्वेश्चन देखते हैं और क्वेश्चन सीधा स्टार्ट करते हैं। देखिए सर, सिंपल क्वेश्चन है। कहता है आपको अभी पहले यूनिक क्या है इस क्वेश्चन में, एक आपको बैलेंस शीट गिवन है। यूनिकनेस क्या है आपको इस क्वेश्चन के अंदर बैलेंस शीट गिवन है। Sir earning before interest and tax, sir मुझे क्वेश्चन टू बता दो। सर मुझे कल के क्वेश्चन में जिसके डाउट है ना कल वाले क्वेश्चन में लास्ट में रुक के देख लेंगे, सामने स्लाइड दिखाऊंगा, वॉइस रेज, आप हैंड रेज करोगे और हैंड टू हैंड क्लियर हो जाएगा उनका डाउट, ठीक है ना। पहले हम एक क्वेश्चन कर लेते हैं। कहते हैं सर इक्विटी शेयर कैपिटल है, रिटेन अर्निंग है। आपको याद होगा मैंने सवाल में रिटेन अर्निंग भी बताया था कि क्या होता है, डिविडेंड में से जो बच जाता है। लॉन्ग टर्म डेट है तो सर इसके ऊपर आपको ब्याज निकाला जा सकता है। अगर अस्सी हजार है तो इसके ऊपर ब्याज बनेगा सर आठ हजार। Current liability, fix assets and current liability. कहता है the company total asset turnover ratio, sir total asset turnover ratio दे दिया, टोटल एसेट टर्नओवर रेशो, इसका फॉर्मूला आपको पढ़ा होगा आपने, क्या फॉर्मूला होता है सर? सेल्स अपॉन में टोटल एसेट, ये फॉर्मूला होता है। जिन बच्चों को फॉर्मूला नहीं पता, मैंने फॉर्मूला लिख दिया कि टोटल एसेट टर्नओवर रेशो में sales divided by total assets. कहता है फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट, यानी सर आपको फिक्स कॉस्ट भी दे दिया इसने, दैट इज आपके पास एक लाख। आगे कहता है वेरिएबल कॉस्ट परसेंटेज फोर्टी परसेंट, आपको वीसी दे दिया फोर्टी परसेंट, और the income tax rate thirty percent, यानी आपको IT income tax rate thirty percent. जो जानकारी गिवन है मैं सिर्फ यहां पे प्लॉट कर रहा हूं, अभी क्वेश्चन नहीं उतार रहा हूं, ऐसा नहीं कि मैं आगे करने जा रहा हूं। Calculate the company different type of leverage. Different type of leverage का मतलब अलग अलग टाइप के जितने leverage है उसको डिफरेंट टाइप ऑफ leverage कहते हैं, जैसे operating leverage, फाइनेंसिंग leverage और कंबाइंड, तीन ही हमारे leverage है, इससे ज्यादा leverage है नहीं। Face value of equity share ten rupees each हमारे, और given the face value equity share ten rupees each. सिर्फ इसके अंदर पूछा गया है डिफरेंट टाइप ऑफ leverage, लेकिन हम इस क्वेश्चन में ना ईपीएस भी निकाल के देख लेंगे, क्योंकि फेस वैल्यू शेयर्स का दे रखा है और हमें शेयर्स भी पता है, तो दैट इज ईपीएस भी हम निकाल लेंगे। सर फॉर्मेट तैयार करते हैं, जो फॉर्मेट सीखा था वही फॉर्मेट है, कोई बदलाव है नहीं फॉर्मेट के अंदर, जो स्टेटमेंट सीखा था एग्जैक्टली वही फॉर्मेट बनाने वाले हैं।
चलिए चलिए एक ही साल का बनाएंगे ना डेटा तो। ओहो, सिर्फ एक साल का डेटा बनाना है। ये आ गया अमाउंट, ये आ गया पर्टिकुलर। सबसे पहले क्या होगा सर? सेल्स। अब मजे की बात, पूरे क्वेश्चन में सेल्स ही नहीं दिया, ठीक है, सेल्स नहीं दिया, लेकिन आप क्या देखोगे यहां पे आपको इससे रिलेटेड अगर सेल्स निकालना है तो ये फॉर्मूला अप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि आपको स्टॉक, अ, टोटल एसेट टर्नओवर दे रखा है। अब इस फॉर्मूले में रखेंगे हम, और ये फॉर्मूला मुझे समझाने की ज्यादा जरूरत नहीं है। आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में भी आपने debtor turnover ratio, stock turnover ratio, asset turnover ratio सीखा हुआ है। आपने कॉर्पोरेट अकाउंट के अंदर भी कहीं ना कहीं देखा होगा। जिनको नहीं पता तो ऐसा नहीं कि रेशो पूरा इस्तेमाल होगा, मात्र एक आध रेशो है जो कि इसमें दे देते हैं, जैसे कि सेल्स वाला और एक debt equity ratio, debt upon में इक्विटी। अब बाकी कोई रेशो इस चैप्टर में नहीं आने वाला। तो आप जितने भी स्टूडेंट है ये सोच के बिल्कुल भी ना घबराएं, जो बच्चों को लगता है यार इसमें रेशो भी सीखना पड़ेगा, सिर्फ एक ही क्वेश्चन ऐसा है रेशो का। तो सर आपको ये इसने कितने दे दिए सर? ये तीन दे दिए आपको, तो तीन यहां लिख लिया। सेल्स की जगह पे सेल्स रख लेते हैं। सर टोटल एसेट्स क्या होता है? बैलेंस शीट का जो टोटल होता है ना, इसी को क्या बोलते हैं हम? Total assets. टोटल एसेट्स कितना है हमारा? तो सर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप सेल्स निकाल सकते हो बड़े आसानी से, कितने का? छह लाख। बताइए किसी बच्चे को कोई डाउट, सेल्स कैसे आया? बता भी दिया, आसिम ने बता दिया, प्रथम ने बता दिया, छह लाख रुपए। यश का आ गया, ठीक है, सभी बच्चों को समझ में आ गया, छह लाख रुपए आ गया। तो मैं सेल्स की जगह पे सेल्स प्लॉट कर दूं। अब माइनस क्या करें सर? अब वेरिएबल कॉस्ट का क्या दे रखा है? फोर्टी परसेंट दे रखा है, तो इसका फोर्टी परसेंट अगर हम निकालेंगे तो क्या होगा? दो लाख। अब यहां तक सभी बच्चे को क्लियर है, तो क्या आ गया? कंट्रीब्यूशन दैट इज तीन लाख साठ हजार। अब माइनस क्या करेंगे? Fix cost. Fix cost question में गिवन है एक लाख, बचा कितना? दो लाख साठ हजार। इसका नाम क्या देंगे? ईबीआईटी। पहले यहां तक देख लो, हर बच्चे को क्लियर है यहां तक? अभी पीयूष रेगुलर क्लास चल रही है आपका, रेगुलर क्लास हम ले रहे हैं, इसलिए आज की क्लास रखी है, तो कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो सकता है, मे बी टाइम टेबल नहीं अनाउंस हुआ हो लास्ट क्लास में। अभी रेगुलर क्लास लेंगे, दस बारह दिन रेगुलर क्लास रहेगी ताकि आपका एक यूनिट ये वाला खत्म हो जाए, फिर ऑल्टरनेट कर देंगे हम। अभी फिलहाल रेगुलर क्लास लेंगे और दो घंटे की क्लास की टाइमिंग कर दी है, तो उसके हिसाब से रहेगा। आगे देखते हैं सर क्या है, और माइनस में इंटरेस्ट। सर इंटरेस्ट कितने का है आपका? क्वेश्चन में गिवन है टेन परसेंट, यानी इंटरेस्ट टैक्स रेट है थर्टी क्या है, इनकम टैक्स है वो तो। इंटरेस्ट किस पे निकालोगे सर? लोन पे। लोन क्या है? मात्र एक डिबेंचर, तो ये आ गया आठ हजार। हर बच्चों को क्लियर है आठ हजार? ब्रैकेट लगाना चाहते हो तो लगा लीजिए, नहीं लगाना तो कोई बात नहीं, ऐसे भी कर सकते हैं। मैंने लगा दिया इस क्वेश्चन में, इसलिए सब जगह लगा दिया। टू फिफ्टी टू, ये क्या आ गया? प्रॉफिट ऑफ बिफोर अर्निंग ही लिखते हैं ना, हर जगह अर्निंग लिख रहे हैं तो अर्निंग ही लिखते हैं। चलो अब इसमें से क्या माइनस होगा सर? माइनस कर देते हैं टैक्स, क्योंकि मैं ईपीएस भी निकाल लेता हूं, हालांकि क्वेश्चन में नहीं बोला लेकिन इसमें निकाल लेते हैं। तो टैक्स माइनस करेंगे, टैक्स कितना होगा हमारा सर? टैक्स हो जाएगा हमारा सेवेंटी फाइव सिक्स हंड्रेड। अब माइनस करके क्या रिजल्ट आएगा? Profit after earning after tax या पैट बोल लो। माइनस करो क्या आता है? एक लाख छिहत्तर हजार चार सौ। अब हम ईपीएस निकालेंगे तो क्या होगा, इसको डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ शेयर से। Number of share that is number of shares कितने हैं सर, मैं इधर बता देता हूं निकाल के। सर हमारे टोटल साठ हजार था और एक शेयर दस का, तो नंबर ऑफ शेयर्स साठ हजार डिवाइडेड बाय दस, तो कितने हो गए, तो नंबर ऑफ शेयर्स हमारा छह हजार आ गया। और डिवाइड करोगे जब इन दोनों के बीच में तो आपका आ जाएगा अर्निंग पर शेयर।
टू पॉइंट यानी ईपीएस हमारा टू पॉइंट नाइन फोर का। समझ में आया? अब गलत आ रहा है, ट्वेंटी नाइन आएगा, अच्छा हाँ ट्वेंटी नाइन पॉइंट फोर, ठीक है। अब सर एक और सवाल का पॉइंट तो मेन तो रह गया, different type of leverage, operating leverage, financing leverage, combined leverage. अगर आपने ये स्टेटमेंट तैयार कर लिया तो ये सारे के सारे leverage निकालना बहुत आसान है, सिर्फ फॉर्मूला पता होना चाहिए। तो इसलिए इस सवाल में मैं फॉर्मूला ना लिख के मैं तीनों टाइप का यहाँ leverage फटाफट से निकाल देता हूं आपके आंसर को चेक करने के लिए। डीओएल बता दो बच्चों, डीएफएल बता दो, डीसीएल बता दो। देखते हैं डीओएल किसका आता है, 1.38, डीएफएल 1.03 और 1.42, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव डन। किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो बताइए। सभी का जवाब आ गया, सभी का जवाब आ गया। निधि, निशु, प्रदीप, दिया, भावना, सभी का जवाब लगभग लगभग आ गया। हर किसी किसी को क्लियर है तो हम अगले सवाल पे चलें। क्लियर है? बिल्कुल आ गया। इस सवाल को आप डिसाइड करेंगे कि मुझे करना है कि आपको करना है। पढ़ लीजिए सवाल, आपको डिसाइड करना है। अब देखो इतना आसान, इससे ज्यादा क्या मदद करेगा एग्जामिनर। जो हम स्टेटमेंट बनाते थे उन्होंने बना के दे दिया सब कुछ निकाल के, और बोलता है you are required different type of leverage both of the firm, दोनों फर्म का निकालो, और हम तो इससे पहले तीन फर्म का भी निकाल चुके हैं। और कहता है देयर रेलेवेंट रिस्क पोजीशन, तो जिसका ज्यादा leverage वो ज्यादा रिस्की और जिसका कम leverage वो कम रिस्की। ये करा दें या हो जाएगा? देखते हैं कितने बच्चे बोलते हैं कि करा दो ये भी।
कर लेंगे, कर लेंगे, हो जाएगा, बिल्कुल सही। तो इसके ऊपर होमवर्क हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, बिल्कुल सही। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लग रहा है मुझे। चलिए एक और क्वेश्चन आपके सामने। पहले एक बार हम सवाल समझ लें, क्वेश्चन को समझ लेते हैं, फिर करेंगे। कहता है the Karnal recreation limited company का नाम है, कंपनी के नाम से क्या करना, मैन्युफैक्चरिंग ऑफ फुल लाइन ऑफ आपका लॉन फर्नीचर वगैरह बनाता है। द एवरेज सेलिंग प्राइस पच्चीस सौ रुपए का एक सेलिंग प्राइस है और वेरिएबल कॉस्ट पंद्रह सौ रुपए पर यूनिट है, यानी भाई महँगा सामान बेच रहे हैं ये। फिक्स कॉस्ट पचास लाख रुपए का क्या है, फिक्स कॉस्ट है। ठीक है, आपसे क्या क्या क्वेश्चन में पूछता है। पहला पॉइंट ब्रेक इवन पॉइंट बताइए। तो आपको याद होगा लास्ट क्लास में हमने ब्रेक इवन पॉइंट पे डिस्कस किया था, दो दो फॉर्मूले लिखे थे। क्या था, फिक्स कॉस्ट अपॉन में सीपीयू और फिक्स कॉस्ट अपॉन में कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज, या उसका एक और नाम बताया था प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो। अगर आपने लास्ट क्लास का रजिस्टर रजिस्टर आपने सामने रखना है आपने, ताकि आप अच्छे से समझ पाए। ठीक है, ठीक है, चलिए find the degree of operating leverage. ओ लो, ये डिग्री ऑफ operating leverage बोल रहा है, बस ऑपरेटिंग बोलता है, लेकिन आप चार हजार पे बताना, पाँच हजार पे बताना, छह हजार पे बताना, आठ हजार पे बताना, यानी हम आपके साथ थोड़ा सा खेलना चाहते हैं कि हर अलग लेवल पे आप बताओ क्या डिग्री ऑफ operating leverage होगा। सिर्फ ऑपरेटिंग, फाइनेंसिंग भी नहीं, कंबाइन भी नहीं। ठीक है, दो सवाल तो आंसर मिल गया। Does degree of operating leverage increase और डिक्रीज प्रोडक्शन एंड सेल्स, क्या हमारा operating leverage बढ़ या घट सकता है प्रोडक्शन ऑफ सेल्स से? And the break even point, अगर ब्रेक इवन पॉइंट से अगर हमारा ज्यादा सेल हो तो क्या फर्क पड़ रहा है leverage पे, और ब्रेक इवन पॉइंट से कम सेल हो तो क्या फर्क पड़ रहा है leverage पे। वो तो जब हम प्रैक्टिकल अभी क्वेश्चन करेंगे तो समझ में आएगा। What conclusion would be the, आपको बताना है कि एक्चुअल में हुआ क्या। बहुत आसान है ये भी पॉइंट।
By what percentage EBIT will be increase, क्या परसेंटेज इंक्रीज होगा ईबीआईटी का if company sales should be increase by, अगर हम अपना सेल्स 10% बढ़ा दें तो ईबीआईटी पे कितना फर्क पड़ेगा। From the production and sales level 8000, और हमने क्या करा, अपना सेल्स कितना कर दिया, इंक्रीज कर दिया बाय 10%, लेकिन 8000 के लेवल से काउंट करना है आपको। 8000 लास्ट लेवल है, उससे 10% और बढ़ा देंगे तो क्या फर्क पड़ेगा। तो एक एक करके आराम आराम से एक एक पॉइंट को हम सॉल्व करते हैं, ऐसा नहीं कि बहुत जल्दी फटाफट फटाफट कर लेना है। पहला point break even point, break even point मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं और आपको पिछला क्लास में लिखवा दिया था। इसका क्या होता है हमारा फिक्स कॉस्ट अपॉन में, यहां पे सीपीयू आ सकता है ना, क्योंकि आपको पर यूनिट कॉस्ट पता है, है कि नहीं। तो यहां क्या आ जाएगा सीपीयू। तो सर आंसर मिल गया, फिक्स कॉस्ट कितने हैं 50 लाख, और divide CPU sir, CPU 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 यहां निकाल देते हैं। सीपीयू होता है सर सेल्स माइनस में वीसी, सेल्स है 2500 और वीसी है 1500 यूनिट, तो एक यूनिट का सीपीयू आ गया 1000। तो इसका आंसर आएगा सेल्स ब्रेक इवन पॉइंट, ये यूनिट में आ जाएगा सर, क्योंकि सीपीयू से यूनिट आता है। तीन जीरो घटा दें, 5000 यूनिट। अब देखो हमारे अगले क्वेश्चन में 4000 यूनिट पे भी है, तो 4000 पे देख लेंगे बढ़ रहा है, 5000 पे भी 6000 8000, उसके हिसाब से बताएंगे। 5000 5000, बहुत बच्चों का आंसर आ गया सर 5000 5000 और 5000 है हमारा, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है, डिफरेंट डिफरेंट लेवल लेवल पे हमें leverage निकालना है, सिर्फ ऑपरेटिंग यहीं पे हो सकता है। पॉइंट नंबर वन डन कर चुके हैं हम, यहीं कर लेते हैं पॉइंट नंबर टू स्पेस बना के। चलिए सर, कितने लेवल हो गए, एक दो तीन चार लेवल हो गए ना, यानी चार कॉलम, एक दो तीन चार, और एक इंक्रीज वाले के लिए भी मैं कर लेता हूं एक्स्ट्रा पांच, हालांकि उसके लिए आप अलग से करना, मैं यहीं करके दिखा देता हूं। सर एक करेंगे हम किस पे, चार हजार यूनिट, पांच हजार यूनिट, छह हजार यूनिट, आठ हजार यूनिट, और ये एक्स्ट्रा बनाया तीसरे क्वेश्चन के लिए, चौथे चौथे पॉइंट के लिए हम बाद में करेंगे, ठीक है सर। सबसे पहले सेल्स, तो चार हजार यूनिट इनटू में सेलिंग प्राइस क्या है पच्चीस सौ, एक मैं करूंगा बाकी आप करेंगे।
बताइए, दस लाख या एक करोड़? एक करोड़ ना, पाँच से करो तो एक सौ पच्चीस लाख। अरे बहुत ज्यादा डिजिट हो रहा है, इसको सिंपल करते हैं थोड़ा। सारे डिजिट लाख में है, ठीक है। तो कितने हो गए, एक करोड़ यानी सौ लाख, एक सौ पच्चीस लाख और पच्चीस, डेढ़ सौ लाख, आठ, दो सौ लाख। सारा मैंने लैक्स में कर दिया, ठीक है। यानी सौ है तो सौ लाख है, यानी एक करोड़ है, ये समझ लेना आप। एक सौ पच्चीस लिखा है तो एक सौ पच्चीस लाख यानी एक करोड़ पच्चीस लाख है। डेढ़ सौ लिखा है तो डेढ़ सौ लाख यानी एक करोड़ पचास लाख है। और ये आपका पूरे दो करोड़, ठीक है। माइनस वीसी, वीसी बोलता है हमारा सर पंद्रह सौ के हिसाब से है, तो चार हजार इंटू में तो साठ लाख, और पाँच हजार इंटू में पिछहत्तर लाख, इसके बाद पंद्रह नब्बे लाख और आठ एक सौ बीस लाख। यहाँ तक ही ले जाते हैं। क्या आ गया हमारा कंट्री? चालीस लाख, पचास लाख, साठ लाख और अब माइनस क्या करें? एफसी। सर एफसी तो एफसी है, ये तो हर जगह पचास लाख ही रहेगा ना। और ये क्या आ गया हमारा सर? ये तो माइनस में पहुँच गया, माइनस दस लाख, जीरो, दस लाख। अब डीओएल निकाल लो। देखो डीओएल जितना कम होगा ना, वो एक से ऊपर कंपेयर करना है। अगर माइनस में चला गया तो और खतरनाक, फिर तो आपकी कंपनी गई, क्योंकि आप ब्रेक इवन पॉइंट पे नहीं हो। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो इसका मतलब आपका फिक्स कॉस्ट रिकवर नहीं हो रहा। एक हमारा एक से ऊपर देखना होता है और एक से नीचे है तो वो तो बहुत डेंजरस जोन है भाई। आप खुद देखो ना, कंपनी दस लाख के नुकसान में बैठी है, कम से कम ये प्रॉफिट में तो बैठी है। तो आप किस कंपनी को नुकसान है या इन दोनों कंपनी के, इसका जीरो प्रॉफिट है, इसका दस लाख का लॉस है, किस कंपनी को, किस आ, आ, आप सेल्स को बोलोगे कि बढ़िया, तो मैं बोलूँगा भैया पाँच हजार बढ़िया है कम से कम।
ठीक है, तो इसके बाद हम डीयूएल निकाल लेते हैं हर किसी का। इसका डीयूएल निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस फोर। कितना डेंजर है ये तो। इसका डीयूएल निकालोगे तो कितने आ जाएंगे, पचास और जीरो, इन्फिनिटी हटाओ जीरो। इसका, इसका क्या आएगा, वन पॉइंट कितने आ रहे हैं, छह, और इसका अस्सी तीस। तो ब्रेक इवन पॉइंट के बाद, ये ना ब्रेक इवन पॉइंट के पहले का सेल है और ये ब्रेक इवन पॉइंट का सेल है, ये ब्रेक इवन पॉइंट के बाद का सेल है। हमारा ब्रेक इवन पॉइंट क्या है सर, हमारा ब्रेक इवन पॉइंट पांच हजार यूनिट का है, ठीक है। अब हमारा जो दूसरा पॉइंट था ये कंप्लीट हो गया, सिर्फ डिग्री ऑफ operating leverage, ये सारे leverages पूछे थे जो मैंने बता दिए। तीसरा पॉइंट कहता है क्या operating leverage break even point से क्या फर्क पड़ता है। तो अगर हम ब्रेक इवन पॉइंट से कम पे रहेंगे तो operating leverage very high, break even point जैसे के बाद जैसे जैसे सेल्स बढ़ेगा हमारा operating leverage क्या होता जाएगा, कम हो जाएगा। और हमारे लिए सबसे बेटर कौन सा है सर, सबसे बेटर आठ हजार वाला है, जहां पे हमारा operating leverage मिनिमम है, सबसे कम है, तो इसलिए ये हमारे लिए बेस्ट माना जाएगा। टू पॉइंट सिक्स सिक्स, ठीक है, यहां तक क्लियर है हर किसी को। अगले पॉइंट फोर्थ पॉइंट पे आते हैं। पहले तीन पॉइंट बोलिए, मैंने तीन पॉइंट डन कर दिया। इसके कंक्लूजन लिखना है आपको, आपको बुक में लिखा हुआ मिल जाएगा कंक्लूजन, वहां से लिख सकते हो। देखना बुक में है कंक्लूजन लिखा हुआ, इसमें देखते हैं है कि नहीं, क्वेश्चन ही नहीं है। क्लियर। और इवन दो मैं कहूंगा कि आप ना एक के बाद हमारा leverage का जस्टिफाइबल क्या होता है, एक के बाद अगर एक से कम जैसे माइनस आ रहा है ना तो इसको हाइफन डाल के छोड़ सकते हो। इसके आगे आप माइनस चार ना लिख के हाइफन डाल दोगे कि भाई इसका तो leverage हम कर ही नहीं सकते क्योंकि ये तो लॉस में ही चल रहा है। हमेशा पॉइंट के बाद का पॉइंट हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। आगे देखें, फोर्थ पॉइंट कहता है what percentage of EBIT will be increase. EBIT का क्या परसेंटेज इंक्रीज होगा? Company sales should increase by ten percent from the production level आठ हजार। तो भैया अगर आठ हजार से इंक्रीज करोगे तो ये मैं क्वेश्चन नंबर चार के लिए करने जा रहा हूं। आठ हजार का टेन परसेंट यानी ये कितने हो जाएंगे, बढ़ा दिया। अब अठासी सौ को आप पच्चीस सौ से मल्टीप्लाई करो।
220 तो बड़ा कमाया। हाँ ठीक है, 220, 8800 को 1500 से 132 और 220 माइनस 100। मैं थोड़ा लॉन्ग मेथड अपना रहा हूँ ये। 88 और सर फिक्स कॉस्ट तो महान है 38। क्या पूछा इसने कि हमारे ईबीआईटी पे क्या परसेंटेज इंक्रीज होगा। तो भैया पहले ईबीआईटी ये था ये था, तो अगर परसेंटेज चेंज की बात करें तो लास्ट क्लास में फॉर्मूला लिखवाया था, किसी को याद है? रजिस्टर ओपन करके देखो, निकाल के बताओ, देखते हैं कौन बच्चा इसका जवाब देता है। लास्ट क्लास में बताया था मैंने कि जब दो साल का डेटा गिवन हो या दो टाइम का डेटा गिवन हो, दो यूनिट का डेटा गिवन हो, तो उसका परसेंटेज कितना वेरिएशन हुआ कैसे निकालेंगे। प्रीवियस पहले लेंगे डिफरेंस और डिवाइडेड बाय प्रीवियस ईयर और इनटू में हंड्रेड। तो भैया डिफरेंस कितना है? परसेंटेज चेंज के लिए फॉर्मूला क्या होता है sir? Difference divided by base year. तो सर हमारे सवाल में कितना डिफरेंस है, बेस ईयर क्या है, चलिए बता दीजिए आप। 26.6 जवाब आ गया, 26.6, 26.6 बहुत बच्चों का जवाब आ गया। क्लियर है? कोई दिक्कत? ये क्वेश्चन भी हमारा डन हो गया। देखो du में 2010 में पूछा गया था और पूरे आठ नंबर या दस नंबर के बीच का सवाल आया होगा। चार पॉइंट है तो मेरे हिसाब से ढाई ढाई नंबर के पॉइंट भी एक बनते हैं, तो दस नंबर का सवाल था ये। और इसके साथ पांच नंबर की थ्योरी जरूर डाली होगी इन्होंने। और इस बार पेपर तो एनईपी वाले बच्चों का बीस नंबर का आएगा ये क्वेश्चन, तो ये तो मान के चलो आपके पेपर में बारह तेरह नंबर का सवाल आएगा। एफसी ज्यादा हो तो आपको बस हाइफन लगा देना है, उसका जस्टिफाई नहीं कर सकते operating leverage. आप operating leverage उसी का बता सकते हैं जहां पे आपको कुछ पॉजिटिव इनकम मिल रहा हो, तभी बताएंगे कि कितना आपका ऑपरेटिंग पे इंपैक्ट आ रहा है।
कंक्लूजन, मैं कंक्लूजन वैसे लिख दूंगा, आपके बुक में भी लिखा हुआ है, मैं सिंपल एक बार समझा देता हूं कि कंक्लूजन में क्या होगा। पहले पॉइंट में कोई कंक्लूजन नहीं है, दूसरे में कोई कंक्लूजन नहीं है, तीसरे में कंक्लूजन है कि सर अगर ब्रेक इवन पॉइंट से हमारा कम हो, जैसे 4000 यूनिट और 5000 यूनिट पे हमारे लिए कोई बेनिफिशियल नहीं है, operating leverage हम नहीं डिफाइन कर सकते, लेकिन 6000 और 8000 यूनिट पे operating leverage डिफाइन हो सकता है और बेस्ट operating leverage वो operating leverage माना जाता है जो कि लेस हो सबसे। तो इसका मतलब सर 8000 वाला पॉइंट हमारा ठीक है। ये हो गया दूसरे का कंक्लूजन। तीसरे का कंक्लूजन क्या होगा सर, व्हाट द परसेंटेज, तो परसेंटेज इंक्रीज होगा, बस इसमें तो आंसर लिखना है, कोई कंक्लूजन लिखना नहीं। इसका एक शॉर्टकट भी है, जिस शॉर्टकट को मैं परसेंटेज चेंज वाला टॉपिक जैसे आएगा मैं बता दूंगा। इसका होता है हमारा कितने परसेंट निकला हमारा, कितने परसेंट बढ़ाई है, दस परसेंट ना, और दस परसेंट डिवाइडेड बाय, यानी अगर मैं इसका फॉर्मूला लिखूं ना, फिर फॉर्मूला लिखूंगा तो मजा नहीं आएगा, आपके माइंड में क्वेश्चन हो जाएगा, जिसको कर अगली क्लास में मैं इसको शॉर्टकट भी करवाऊंगा। होता है operating leverage इनटू में percentage change in sales formula, operating leverage into percentage change in sales, यानी दस इंटू में टू पॉइंट सिक्स सीधा आंसर आ जाता है। तो उसको हम अगली क्लास में देखेंगे, कल वाली क्लास में सारा डिफरेंस, यानी कल ये चैप्टर खत्म हो जाएगा आपका। कोई डाउट? पॉइंट थ्री को अच्छे से लिखवा दे, मैं कंटेंट में डलवा दूंगा पूरा रिटर्न बुक वाले जो ने लिखा हुआ है, और थोड़ा इजी लैंग्वेज करके डलवा ही दूंगा content. Point number three sir eighty eight hundred कैसे आया? इसके अंदर ये पॉइंट नंबर फोर के लिए सॉल्यूशन है, इस पे दस परसेंट एड ऑन किया है, दस परसेंट बढ़ा दिया है, तो आठ हजार का दस परसेंट बढ़ाएंगे तो अट्ठासी सौ आएगा। लास्ट वाला पॉइंट, लास्ट वाले पॉइंट के अंदर आप यहाँ पे ये देखो कि पूछा ईबीआईटी में कितना चेंज आएगा, तो आपका आठ हजार से चेंज चेक करोगे तो मैंने इसी को इस्तेमाल कर लिया, तो आठ हजार से यहां से यहां चेंजेस की बात करें तो देखो आठ चेंजेस है और बेस क्या है तीस डिवाइडेड बाय बेस रखा इंटू हंड्रेड और ये आ गया twenty six point six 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 percentage होगा या सिक्स सिक्स सेवन कर दो, वो मैटर नहीं करता।
एक बार ये क्वेश्चन देखिए क्या हो जाएगा आपसे, ये हमने फर्स्ट क्लास में करा था इस टाइप का क्वेश्चन। एक बार ये देखिए क्या आप क्वेश्चन करोगे तो होमवर्क में डाल देंगे। कहता है you are required operating leverage, financing leverage, combined leverage of two company. आपको कैपिटल दे दिया, मतलब अभी नहीं, ये मुझे कराना पड़ेगा। डिबेंचर दे दिया, सेल्स दे दिया, एफसी दे दिया, हाँ हो जाएगा फिर तो। देखो आपको सेल्स दे दिया, आउटपुट यूनिट है यानी सेलिंग यूनिट, डिबेंचर, तो डिबेंचर चार लाख रुपए के आप ऊपर इंटरेस्ट निकाल लोगे, दैट इज बारह परसेंट। आप देख लीजिए, मैंने आपके सामने क्वेश्चन रखा, आप पढ़ लीजिए फिर बताइए हो पाएगा नहीं हो पाएगा। अगर आपसे हो जाएगा तो होमवर्क में रख देंगे इसको। बताइए हो जाएगा? क्योंकि एक दो क्वेश्चन आप भी प्रैक्टिस कर लोगे तो बेटर रहेगा। हो जाएगा, मैक्सिमम बच्चे कह रहे हैं सर हो जाएगा। कैपिटल का कुछ नहीं करना, अगर आप ईपीएस निकालना चाहते हो तो इसके थ्रू निकाल सकते हो। दस रुपए का एक शेयर मान लेना, जैसे मैंने पिछले वाले अभी सवाल में किया। अदरवाइज क्वेश्चन नहीं बोलता निकालने को, हम भी नहीं निकालेंगे। चलिए दो होमवर्क मिल गए आपको, इस पे आ जाते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है, the capital structure of Radhika limited consist ordinary share capital, और इनके पास शेयर कैपिटल एक लाख दस लाख रुपए का है, जिसकी एक की वैल्यू ये है, तो नंबर ऑफ शेयर्स निकल सकता है। एंड डिबेंचर दे रखा है आपको दस लाख रुपए का, दस परसेंट यहां से ब्याज निकल जाएगा। सेलिंग प्राइस पर यूनिट दे रखा है, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट दे रखा है, फिक्स एक्सपेंस दे रखा है आपको दो लाख रुपए, इनकम टैक्स रेट दे रखा है आपको thirty percent, the sales level expected आपको एक लाख यूनिट पे सारा काम करके बताना है, टू आपको one lakh twenty thousand unit, यानी एक एक लाख यूनिट से लेके एक लाख बीस हजार यूनिट पे एक करके दिखाना है। You are required percentage increase in earning per share, यानी ईपीएस में कितना परसेंटेज अर्निंग बढ़ जाएगा। तो सिंपल सी बात है, एक एक लाख पे निकालेंगे, एक एक लाख बीस हजार पे निकालेंगे, डिफरेंस लेके परसेंटेज निकाल लेंगे। Degree of financial leverage एक लाख यूनिट पे एंड एक लाख बीस हजार, वो तो निकाल ही देंगे। कौन सा यहाँ पे ऑपरेटिंग नहीं पूछा, कौन सा पूछ लिया, financing. Degree of operating leverage एक लाख और एक लाख बीस हजार। देख रहे हो क्वेश्चन कैसे लंबा किया जा रहा है, एक ही बार बोल देते डिफरेंट टाइप ऑफ leverage निकाल दो, बात खत्म। आगे कहता है comment on the behaviour of operating and financial leverage. Operating और financial leverage के बिहेवियर, यानी बढ़ रहा है तो क्यों बढ़ रहा है, घट रहा है तो क्यों घट रहा है। In relation to increase production, एक से एक बीस में प्रोडक्शन गया तो क्या होगा। हालांकि देखा जाए तो ये क्वेश्चन इतना मुश्किल है नहीं, कर ही लेते हैं फिर, नहीं है तो। बस दो साल का डेटा है, पॉइंट बहुत सारे बना दिए हैं इस क्वेश्चन को डराने के लिए, और एग्जाम में पूछा गया है। एक लाख, एक लाख सर सेल्स, अब सेल्स देखिए कितने, एक लाख यूनिट पे मैं एक का बता देता हूं, इनटू में सेल्स दे रखा था दस रुपए पर यूनिट, तो दस लाख और बारह इंटू बारह लाख, ठीक है, माइनस वीसी, तो सर एक लाख यूनिट है और एक छह रुपए का है, छह लाख और बारह सात लाख बीस हजार।
बताइए कंट्रीब्यूशन। सर चार लाख, चार लाख अस्सी हजार minus FC. Sir FC तो बता ही रखा है हर लेवल पे, क्योंकि कंपनी तो एक ही है ना। इसके बाद आ गया ईबीआईटी दो लाख और दो लाख अस्सी हजार माइनस इंटरेस्ट। सर इंटरेस्ट आपका डिबेंचर डेट दे रखा था, दैट इज दस लाख का, सॉरी ये रहा दस लाख रुपए का डेट है और दस परसेंट है तो एक लाख आएगा। मैं यहाँ निकाल देता हूँ दस लाख का into ten percent that is one lakh और वन लाख। अब आ जाएगा ईबीटी एक लाख और एक अस्सी, माइनस कर दो यहाँ से टैक्स। टैक्स है सवाल में तीस परसेंट है तो तीस हजार, फिफ्टी फोर थाउजेंड। अब आ जाएगा हमारा ईपीएस के अर्निंग पर शेयर कह लो या फिर अर्निंग फॉर इक्विटी या ईएटी लिख लेते हैं, सत्तर हजार और एक छब्बीस। अब एक एक क्वेश्चन बताते हैं। कहता है कि percentage increase earning per share में क्या परसेंटेज इंक्रीज होगा। पर शेयर को तो यही बटेगा ना, इसमें परसेंटेज कैसे पता करोगे कितना इंक्रीज हुआ, वही डिफरेंस। तो इसको थोड़ा क्वेश्चन तो देख लिया हमने, जगह बना ले थोड़ा, साफ कर देते हैं इसको। ओहो जीरो भी साफ हो गया। परसेंटेज चेंज इन ईपीएस, क्योंकि अल्टीमेटली ना यही पॉइंट ईपीएस में बटना है, अल्टीमेटली यही तो बटेगा। सोचो तो आप ईपीएस निकालोगे फिर चेंज निकालोगे तो कोई मायने नहीं रखता, आप सीधा इसी का डिफरेंस लेके कर सकते हो। हालाँकि ईपीएस भी निकाल देते हैं, चलो। Number of shares, number of shares, number of shares देखा जाए तो ये कहता है कि भैया एक दस लाख का है, सौ रुपए का एक है तो दस हजार, और यहां भी दस हजार, यहां आ जाएगा कितना, जीरो पॉइंट यहां क्या आएगा बताओ? डिवाइड करो सेवन ईपीएस, और यहां बताओ ट्वेल्व पॉइंट सिक्स। अब इन दोनों का डिफरेंस ले लो, ईपीएस बोला है तो, तो कितना five point six divided by seven, कितने परसेंट चेंज आए बताओ, कोई बता सकता है? हाँ बस अस्सी, एटी परसेंट चेंज आ गया। बच्चों ने बता भी दिया sir eighty percent, eighty percent, eighty percent, eighty percent, सभी का जवाब आ गया लगभग लगभग एटी परसेंट। अदिति, जैद, नीशु, अभिषेक, दिया, सभी का जवाब आ गया सर एटी परसेंट। ठीक है, चलिए चलिए, आप सभी का आंसर आ रहा है, इसका मतलब आपको सब कुछ समझ में आ रहा है इस चैप्टर में। अब दूसरा पॉइंट कर ले, फर्स्ट हो गया, सेकंड कहता है फाइनेंशियल डीएफएल निकालना है, दोनों को अब निकालना है डीएफएल, तो मैं दो बार लिख देता हूं डीएफएल। इसका डीएफएल क्या निकलेगा आपका? डीएफएल निकालने के लिए दो लाख डिवाइडेड बाय सो एक लाख, कितने आ गए? इसका दो आ जाएगा, इसका दो अस्सी डिवाइडेड बाय एक अस्सी, वन पॉइंट फाइव फाइव। ये लो, इसका भी आंसर मिल गया हमें, सभी बच्चों ने आंसर इसका भी दे दिया। अब अगला कहता है डीओएल निकालो, तो डीओएल क्या आएगा? चार लाख डिवाइडेड बाय दो लाख दो, और चार अस्सी divided by two eighty, one point seven one. Comment on the behaviour of operating financial leverage increase production of the one to one twenty. तो आप देखिए यहां पे फाइनेंशियल leverage दो है और यहां पे financial leverage घट गया और सेम operating leverage भी हमारा दोनों जगह पे DOL degree of operating leverage, ठीक है। तो हमारा बिहेवियर क्या है, जैसे जैसे हमारा प्रोडक्शन लेवल बढ़ेगा, यानी एक बात तो आपको समझ में आ गया होगा, सेल्स बढ़ाओगे तो operating leverage क्या होगा, घटता जाएगा, क्योंकि operating leverage, फाइनेंसिंग leverage ये सब किस पे डिपेंड करते हैं, फिक्स कॉस्ट पे ही है दोनों। तो जैसे जैसे सेल्स बढ़ाओगे तो फिक्स कॉस्ट का दबाव कम आता जाएगा आपके ऊपर, और जैसे जैसे फिक्स कॉस्ट का बर्डन आपके ऊपर कम आएगा आपका काम करने का तरीका और एक्सपेंड हो जाएगा उस केस। तो यहाँ पे फिक्स कॉस्ट आपके अर्निंग का ही बराबर का फिक्स कॉस्ट है, यानी वन रहता है तो दो है, तो जितनी आपकी अर्निंग है, अर्निंग देखो कितना है, दो है, और फिक्स कॉस्ट भी कितनी है, दो है। यहाँ पे आपके अर्निंग के डबल तो नहीं है, अर्निंग के बराबर नहीं है, अर्निंग से थोड़ा ज्यादा है, जो कि आगे हमारा कितना वन पॉइंट सेवन, यानी इससे तीस परसेंट का कम है एक तरीके से देखा जाए तो। बेस्ट आपके लिए कौन सा है, मैं बेस्ट पे मार्क कर देता हूं, ये बेस्ट और ये बेस्ट। कंक्लूजन अगेन सेम। बताइए कोई डाउट? यश का आंसर, अदिति का, राम का, निशु का, अर्श का, किसी का कोई डाउट? क्लियर है? Shrey, Bhavna, Yash, no doubt clear, Preeti clear, Kanak clear, Gupta, Anish clear, Diya clear. चलिए बहुत अच्छी बात है, सभी बच्चों का क्लियर क्लियर क्लियर। अंशु का कहना है सर एक बार आज की क्लास, एक होमवर्क हमने आपको ये वाला क्वेश्चन दे दिया और एक होमवर्क आपको ये वाला क्वेश्चन दे दिया। अगली क्लास में ये चैप्टर पूरी तरीके से हो जाएगा खत्म। एक ये एकदम छोटा सा क्वेश्चन है, मैं करा तो दूं, लेकिन मैं सोच रहा हूं यहाँ पे भी मैं लॉन्ग वाला करा दूं, और ये आप होमवर्क में करने के ट्राई करिएगा, होमवर्क में करने के लिए ट्राई करिएगा। बाकी मैं अगली क्लास में शॉर्टकट मेथड कैसे बना नहीं बना उस पर बताऊंगा। अगले पॉइंट पे आ जाओ। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बस इसमें पता है कितनी बार करना पड़ेगा। एक ये प्लान है, एक ये प्लान है, प्लान है, है वही आपको ऑपरेटिंग, ये भी मैं करा दूंगा। चलो बार बार क्वेश्चन, परसेंटेज ईपीएस ये भी डिफरेंस से ले लेंगे। चलो बाकी के तो मैं करा दूंगा, ये छोटे छोटे से क्वेश्चन है।
यानी चार से पाँच क्वेश्चन रहते हैं जो मुझे कराना है, एक दो क्वेश्चन आपने करना है। चलिए अब किसी बच्चे का कोई डाउट है तो डाउट पूछ सकते हैं। स्क्रीनशॉट नहीं ले पा रहे हैं, हाँ स्क्रीनशॉट नहीं लगेगा आपको, अभी वीडियो थोड़ी देर में मिल जाएगा, आप देख के नोट कर लेंगे। और ये जितने भी स्क्रीन पे हैं लिखे हुए आपको ये पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएगा। एवरीथिंग इज क्लियर, ओके। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अब जिन बच्चों के कुछ एक डाउट थे वो पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं, बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। नेक्स्ट क्लास कल है और कल की टाइमिंग सात बजे एग्जैक्ट रहेगी और कल इस चैप्टर को हम पूरी तरीके से कंप्लीट कर लेंगे। फिर अगला चैप्टर होगा हमारा कॉस्ट ऑफ कैपिटल का, ठीक है। जिसको नोटिंग वगैरह करना है वो नोटिंग कर ले। Thank you, good, welcome, welcome, good night. Six point Anshu का है, सिक्स पॉइंट एट का सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट कहता है डिग्री ऑफ financial leverage एक लाख यूनिट पे और एक बीस दोनों यूनिट पे, तो हमने एक लाख यूनिट और एक बीस पे निकाला ही है। अगर आपका डाउट है हैंड रेज कर सकते हो आप। हाँ जी दीक्षा बताइए, कोई डाउट है तो। कोई डाउट है आपका? स्पीकर तो ऑन है। यस दिया बताइए। एक मिनट रुके, एक मिनट मैं ना हेडफोन लगा लूं क्योंकि आवाज थोड़ी सी ब्रेक हो रही है। एक मिनट दीजिएगा, अभी दोबारा आप रिपीट कर देना बस, मुझे एक मिनट। कनेक्टेड है, यहाँ से हटा देते हैं, करते हैं कुछ।
हाँ जी बताइए दिया, अब बताइए आप। जिस जिसके डाउट है मैं एक एक करके ले लेता हूँ, मैं यहीं बैठा हूँ, कहीं जाना नहीं है, आराम से जाएँगे घर। अगर दिया मेरी वॉइस आप तक आ रही है तो आप बता दीजिए प्लीज। पता नहीं मेरे पास आवाज क्यों नहीं आ रही है। कुछ दिक्कत है क्या? हम्म, वैसे ही बता दीजिए मैं सुन लेता हूँ, चलो। आपने कहा शायद अ, आपने कहा कि दो leverages में जो डिफरेंस आता है, आप दोबारा एक बार बता दीजिए, क्योंकि उस टाइम आवाज ही नहीं आई मुझे बिल्कुल भी, और हेड हेड फ्री भी लगाया तो नहीं आया। हाँ, हाँ जी आ रही है। आपने क्या कहा, बेस्ट होता है मतलब? तीनों क्या हो, आपने क्या बताया तीनों? हाँ जित, जित, जितना कम होगा वो बेस्ट रहेगा हमारा। प्रैक्टिकल प्रॉब्लम आप मुझे बता देंगे कौन सा क्वेश्चन है तो मैं पढ़ के ही आपको एक्सप्लेन कर दूँगा। पेज नंबर 153 पे। अच्छा, एमसीक्यू एमसीक्यू क्वेश्चन नाइन ना? Which which combination is generally good of the firm? Higher of operating leverage, higher of financial leverage, lower of operating leverage, lower of financial leverage, high of operating leverage, low of none of this. तो आपको इसमें क्या कंफ्यूजन बताया आपने?
हाँ हाँ, see high the operating leverage. अब इसके अंदर ना यहाँ पे दो डिसीजंस बन, देखो क्वेश्चंस के अंदर अलग डिसीजन बनते हैं और यहाँ पे अलग डिसीजन बनते हैं आपके, ठीक है ना। तो यहाँ पे इन्होंने दे रखा है हाई और लो, तो हाई और लो का आपका, चलिए मैं अगली क्लास में इसके ऊपर पूरा थ्योरी बता दूँगा तो क्लियर हो जाएगा आपको, चेंज वाले में आ जाएगा ये पॉइंट। हाँ हाँ, सेल्स combined leverage होता है सेल्स अपॉन में ईबीटी नहीं, आपका कंट्रीब्यूशन अपॉन में ईबीटी, लेकिन कई बार परसेंटेज के केस में सेल्स अपॉन में ईबीटी भी आ जाएगा, परसेंटेज सेल्स अपॉन में, तो वो चेंज में आता है। वैसे आपका सेल्स और कंट्रीब्यूशन लगभग लगभग एक ही होता है, सेल्स अपॉन में ईबीटी भी कर सकते हो या कंट्रीब्यूशन, बाकी हमें प्रायोरिटी कंट्रीब्यूशन को देना होता है। हाँ तो ईपीएस अब देखो जहाँ पे हमारा आप टैक्स नहीं है, जहाँ पे टैक्स नहीं है, इसने क्या कर रखा है, कौन सा क्वेश्चन है ये? Sales and EPS combined leverage use measure the relationship between EBIT EPS, PAT EPS, sales EPS और सेल्स ईबीआईटी। तो आप देखोगे तो सिंपल सी बात है, इन तीनों में से सी ही करेक्ट जा रहा है। सपोज करो टैक्स है ही नहीं, टैक्स नहीं है तो हमारा ईपीएस ही ईबीटी बन जाता है टैक्स ना होने के केस में। आ, जो पुराने चैप्टर थे ना उसमें ना वर्किंग कैपिटल वगैरह, उसके मैं अलग से ले लूँगा, अब तो मैं ले सकता हूँ डाउट, तो उसके अलग से क्लास कंडक्ट कर दूँगा बिल्कुल। यूनिट फाइव मुझे दोबारा करवाना है तो जो जो डाउट है ना मैं वही करवा दूँगा दोबारा में भी। ठीक है ना। ओके। अर्श बताइए। दोबारा कनेक्ट करना है। यस अर्श बताइए कोई डाउट? हाँ जी बताइए कोई डाउट है? किसके बाद? अच्छा मतलब कि कमेंट इसमें मतलब कैसे कंक्लूजन कैसे देना है ये पूछ रहे हैं ना आप? कंक्लूजन मैं लिख के ही डाल दूँगा या अगली क्लास में मैं सामने आ, दोनों के कमेंट लिख के सामने डिस्प्ले कर दूँगा, आप नोट कर लीजिएगा। ठीक है।
आ, चलिए स्टूडेंट, सर आपने टैक्स कैसे निकाला था? टैक्स कैसे निकाला था मैंने? टैक्स दे रखा था क्वेश्चन में थर्टी परसेंट और मैंने इसका थर्टी परसेंट निकाल दिया था, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, और फिर कल ही क्लास है, कल इस चैप्टर को खत्म करेंगे, फिर इसके बाद एक और बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर स्टार्ट करेंगे, that is cost of capital. Good night, take care, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। परफेक्ट, अब ठीक है, ओके। चलिए तो <clears throat> हम क्या देख रहे थे? leverage, और आज leverage के दो क्वेश्चंस भी कर लेंगे और साथ के साथ जो डाउट्स अगर दो क्वेश्चन में थे वो भी कंटिन्यू कर लेंगे, ठीक है ना। आज हम दो साल का डेटा जो दे रखा होता है उसको भी देखेंगे। चलिए चलिए चलिए, हम्म हम्म। सर अभी तक leverage में क्या क्या देख लिया हमने? leverage में हम पहले फॉर्मूले के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस कर लेते हैं। leverage को कैलकुलेट करने के ना, वैसे कितने टाइप के leverage थे हमारे? तीन टाइप के leverage थे सर। कौन कौन से leverage तीन टाइप के हमारे? एक है हमारा व्हेन सिंपल डेटा गिवन, जो अभी तक करते आए वो सिंपल ही डेटा था, एक साल का दे देते थे, एक साल इन द सेंस के एक बार का डेटा दे देते थे, जस्ट उसी को करना था। When more than one year data जब हो, या फिर परसेंटेज चेंज वाला डेटा आपको दे दे तो कैसे कैलकुलेट करोगे? ठीक है सर, इस वाले केस में तो तीनों फार्मूले बड़े सिंपल सिंपल थे, वहां भी सिंपल ही है। इस वाले केस में आपने बताया सर डीओएल अगर होगा तो बहुत सिंपल सी बात है, हम कैसे निकालेंगे डीओएल के केस में, हम कर देंगे कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी। सर अगर हमारा क्या होता है सर, डीएफएल होता है तो हम क्या कर देंगे, EBIT divided by EBT. Sir अगर हमारा डीसीएल है तो, सर अगर हमारा डीसीएल है तो, तो क्या करेंगे, वेरी सिंपल, आप ये भी कर सकते हो डीओएल इंटू में डीएफएल, ठीक है, या इसके जगह पे आप क्या कर सकते हो, contribution divided by EBT. In case आपको ईबीटी नहीं पता चल रहा तो वहां पे ना आप ईपीएस भी लिख सकते हो, अभी पता चल जाएगा, मैं करवा दूंगा। कुछ बच्चों को दिक्कत आई होगी सर ईपीएस बोल रहे कहीं पे। जब परसेंटेज चेंज होता है तो अगेन तीन ही डेटा निकालने होते हैं हमें। क्या क्या होता है, अब फिर से हमें डीओएल निकालना होगा, लेकिन डीओएल का फॉर्मूला क्या हो जाता है, परसेंटेज चेंज, मैं चेंज के लिए डेल्टा बना रहा हूं, ठीक है ना, परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी, या मैं इसको थोड़ा सा ना अलग तरीके से लिखना चाहूंगा क्योंकि ये तो हो गया, आपको समझ में आ गया होगा, थोड़ा अलग से। इस वाले केस में तीन बातें होंगी, DOL is equal to percentage change in EBIT divided by percentage change in sales, priority sales रहेगा या फिर कंट्रीब्यूशन, अगर सेल्स नहीं पता तो कंट्रीब्यूशन। दूसरे फॉर्मूले की बात करें डीएफएल, इसका फॉर्मूला आता है परसेंटेज चेंज ईबीटी, या फिर अगर आप यहां पे ईपीएस भी ले सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, divided by percentage change in EBIT.
Percentage change in EBIT. Sir तीसरा DCL percentage change in EPS divided by percentage change in sales, या फिर जो कंबाइन करके हमें मल्टीप्लाई करके निकालते थे वो तो यहाँ पे भी रहेगा। तो कुछ एक फॉर्मूला ये है जिसके हेल्प से आपको operating leverage या combined leverage निकालना है। जहां जहां पे आपको बोला जाता था कि इतने परसेंट सेल इंक्रीज हो गया, जैसे एक क्वेश्चन हमने किया था कि इतने परसेंट अगर सेल्स इंक्रीज हो जाए तो बताओ, तो हम इस फॉर्मूले की मदद से परसेंटेज चेंज, क्योंकि हमारा जो leverage है ना, leverage बेसिकली क्या बताता है कि आपका चेंजेस क्या आ रहा है फिक्स कॉस्ट की वजह से, और हम नॉर्मली इसमें कंपैरिजन करते हैं डेटा कि हम अगर, क्योंकि आपको अगर पता चल जाए एक डिजिट के डेटा पे, अगर मैंने बोला 5000 यूनिट सेल है, उसी के ऊपर आपने operating leverage निकाल लिया तो कोई फायदा नहीं, आपको एक 6000 यूनिट पे भी निकालना पड़ेगा, तब कंपेयर कर पाओगे हाँ भाई बेटर है या फिर नहीं बेटर है उसके हिसाब से। तो जब कभी भी आपको परसेंटेज के फॉर्मेट में गिवन हो, अब आप एक चीज नोटिस करना, फॉर्मूले को याद करने का या रिमाइंड रखने का सिंपल सा तरीका है, इसका जस्ट अपोजिट हो गया। यहाँ पे कंट्रीब्यूशन, या मैं यहाँ पे सेल्स भी लिख देता हूँ सर, तो देखो यहाँ पे क्या हो गया, अपोजिट हो गया ईबीआईटी और ये नीचे आ गया, चेक करो, है ना। यहाँ पे क्या हुआ, ईबीआईटी अपॉन ईबीटी, यहाँ उल्टा हो गया, सेम यहाँ वाले पॉइंट में भी यही हुआ। तो फॉर्मूले याद रखने में कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है, आपको सिंपल वाले अगर याद है तो आप ये इजीली फॉलो कर सकते हो। जब आपको कंपैरिजन या परसेंटेज के टर्म्स में आपको पूछा जाए तो इस तरीके से आप निकाल सकते हो। ईबीआईटी क्या होता है हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, सेल्स कंट्रीब्यूशन क्या होता है हम पहले, और बाकी सारी चीजों पे हम पहले ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि किस तरीके से क्या रहता है, ठीक है। मैंने इससे रिलेटेड एक होमवर्क दिया था आपको, इससे रिलेटेड एक होमवर्क दिया था, calculate change in EPS if sale expected increase by 5%। अब चेंज वाला आ गया ना, और ईपीएस की अगर हम बात करें तो ईपीएस कहाँ यूज होता है सर? माइक्रो इकोनॉमिक्स डन हो गया, अच्छा बच्चे कह रहे हैं हो गया, हो गया, ठीक है।
देखिए ईपीएस कहाँ इन्वॉल्व है? एक तो ईपीएस एफ एफ में है financial leverage में, और एक है कंबाइन में, ठीक है। अगर आप डायरेक्टली निकालना चाहते हैं विदाउट वो डिटेल सॉल्यूशन, मैंने परसेंटेज चेंज करके भी बताया था वो विदाउट डिटेल सॉल्यूशन, तो आप क्या कर सकते हो, अगर आपको डीएफएल पता है तो आप इजीली परसेंटेज निकाल सकते हो। जैसे इस वाले सवाल में आपको इंफॉर्मेशन गिवन था EBIT, profit, profit before tax और क्या दे रखा था हमें, फिक्स कॉस्ट। कहता है calculate the percentage change in EPS. EPS में कितना परसेंटेज चेंज होगा अगर हमारा इंक्रीज हो जाए कितने परसेंट से, फाइव परसेंट से। क्या इंक्रीज हो जाए, सेल्स। अब आपको यहाँ पे क्या चाहिए, सेल्स की बात कर रहा है तो सेल्स किस किस पॉइंट में आएगा। एक तो सेल्स हमारा किस पॉइंट में आ जाएगा, अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो सेल्स एक तो इस वाले फॉर्मेट में आ रहा है, लेकिन हम ईपीएस नहीं निकाल सकते यहाँ से चेंज, एक इस वाले में आ रहा है, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पे क्या चाहिए, डीसीएल निकालना ही निकालना पड़ेगा। अगर आपने डीसीएल नहीं निकाला तो नहीं होगा। तो सिंपल सी बात है, ये आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हो और इस शॉर्टकट तरीके से भी कर सकते हो। तो अगर इसका जिस बच्चों ने आंसर बोला, सभी बच्चों ने बोला कि सर हमारा तो आ गया है आंसर, मैं फिर भी इसको दोनों तरीके से कर देता हूं, है ना। या जिसका आंसर मैच नहीं होगा, दो मिनट लगना है, मैच कर देते हैं, इसके बाद आगे चलेंगे। चलिए सर, सबसे पहले क्या लिख लें हम, सेल्स। क्वेश्चन में नहीं गिवन, छोड़ देते हैं। सीधा क्या दे दिया क्वेश्चन ने, ईबीआईटी दे दिया। क्वेश्चन ने क्या दे दिया, ईबीआईटी। माइनस में वीसी नहीं दे रखा, भी छोड़ देते हैं। अब कंट्रीब्यूशन नहीं दे रखा लेकिन निकाला जा सकता है। माइनस में क्या करते हैं हम, फिक्स कॉस्ट, और उसके बाद क्या आता है हमारा, सवाल ने ये दे दिया है, यानी ईबीआईटी कितने हैं, ग्यारह लाख। अगर फिक्स कॉस्ट हमें गिवन है कितना, सात लाख, तो ये माइनस करने के बाद ही आया होगा, तो हम इसको प्लस कर देंगे तो आ जाएगा अठारह लाख बीस हजार, ठीक है। अब इसने क्या पूछा, ईपीएस में are expected to increase by five percent. कहता है calculate the percentage change in EPS. EPS में कितना होगा अगर हमारा सेल्स कितना बढ़ जाए, पांच परसेंट से बढ़ जाए। तो सेल्स बढ़ना और कंट्रीब्यूशन बढ़ना बात एक ही है।
ठीक है, सेल्स बढ़ना या कंट्रीब्यूशन बढ़ना बात एक ही है, क्योंकि मैंने देखो कहीं कहीं पे आप ध्यान से देखो तो कहीं कहीं पे मैंने यहाँ पे आपको सेल्स और कंट्रीब्यूशन दोनों लिखा है, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट सेल्स यूनिट के टर्म्स में ही चेंज होता है हमेशा, है ना। वेरिएबल कॉस्ट जो होता है सेल्स यूनिट के टर्म्स में होता है। तो जैसे आपने पहले एक बार जो सिंपल हमने सीखा था उससे भी कर देते हैं इस सवाल को, और दूसरे से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे डी यू एल निकल जाएगा, du एल क्या आएगा बताओ, डिवाइड कर दो इसको जल्दी से। हाँ, वन पॉइंट वन पॉइंट सिक्स, ये आ गया du एल। अब हम चाहते हैं कि हमारा सेल्स कितना इंक्रीज हो जाए, पांच परसेंट। एक कॉलम इधर बना लेते हैं। तो पांच परसेंट सेल्स तो नहीं पता, लेकिन कंट्रीब्यूशन को इंक्रीज कर सकते हैं, पांच परसेंट बढ़ा दीजिए, उन्नीस लाख ग्यारह हजार, फिक्स कॉस्ट सेम रहेगा, माइनस सात लाख, बारह लाख ग्यारह हजार। मैं लॉन्ग मेथड ले रहा हूं, उसके बाद शॉर्टकट पे आ जाएंगे। और क्या इंटरेस्ट वगैरह दे रखा है आपको सवाल में? कुछ नहीं दे रखा। तो अगर मैं इसमें से माइनस कर दूं इंटरेस्ट जो नहीं पता तो वो जीरो होगा। तो इसका मतलब सर अगर वो जीरो हुआ तो हमारा ईबीटी भी कितना आ जाएगा, लेकिन हाँ प्रॉफिट बिफोर टैक्स दे रखा है तो बीच का डिफरेंस इंटरेस्ट होगा। एक मिनट, मैंने थोड़ा सा इसमें ना एक पॉइंट आगे ले जाना है, अभी डीएफएल छोड़ देते हैं। यहां आ गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स, और इसी को हम क्या बोलते हैं पता है, ईबीटी, जो कि हमें क्वेश्चन में गिवन था। क्या गिवन था क्वेश्चन में? तीन लाख बीस हजार, और यहाँ के बीच का जो डिफरेंस रहेगा वो क्या रहेगा, इंटरेस्ट। तो हमारा देख लेते हैं ग्यारह लाख बीस हजार, हाँ आठ लाख, हाँ कितने आ गए, सीधा आठ लाख है, ठीक है। तो इंटरेस्ट भी सेम ही रहेगा यहाँ भी।
मैं दोनों मेथड से करके दिखा रहा हूं, लॉन्ग भी और शॉर्ट भी। अभी बस पांच मिनट दीजिए क्योंकि मुझे कंपैरिजन करना है ना। यह आएगा चार लाख ग्यारह हजार, ठीक है। यहाँ पे हमें अब देखो, यहाँ पे ईपीएस है और ईपीएस हमेशा ईपीएस इज इक्वल टू, अब ध्यान रखना ईपीएस कई बार ईपीएस इज इक्वल टू आपका ईबीटी हो जाता है अगर आपके सवाल में टैक्स का रेट ना गिवन हो, टैक्स नो गिवन, समझे बात? क्योंकि टैक्स मान लो जीरो तो फिर उसके बाद माइनस करके तो ईपीएस ही आ जाएगा, वो वही आ जाता है एक बार। कई बार ईपीएस ईबीटी को मतलब बराबर ही मान लेते हैं एक बार को। आप ईपीएस का मतलब तो वैसे अर्निंग पर शेयर होता है, लेकिन हम यहाँ पे शेयर से डिवाइड ना करके हम सिंपली मान सकते हैं जो ये प्रॉफिट बचा है ना ये ईपीएस ही के बराबर ही है, क्योंकि टोटल के फॉर्म में वही ईपीएस ही आएगा, ठीक है। अब हम पहले डीयूएल निकाल लें। वैसे डीयूएल की जरूरत है नहीं, पूछा ही नहीं है। हमें चाहिए क्या डीएफएल। हमें ईपीएस किसमें यूज होता है? financial leverage में, तो डीएफएल चाहिए। डीएफएल निकालो, इसका क्या है, एक लाख ग्यारह लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय तीन बीस, थ्री पॉइंट फाइव। आप भी चेक करना क्या रहा है, थ्री पॉइंट फाइव। अब हमारे सेल्स कितना बढ़ गया, पांच परसेंट हमने बढ़ा दिया पांच परसेंट सेल, एक तरीके से नहीं गिवन था, मैंने बोला कंट्रीब्यूशन सेल्स को ही मान लो, बढ़ा दिया। अब पूछ रहा है कि भैया ईपीएस में कितने परसेंट इंक्रीमेंट लगेगा अगर हम सेल्स को इंक्रीज कर दे फाइव परसेंट तो ईपीएस में, एक तो हम यहां से चेंज निकाल सकते हैं, ईपीएस में चेंजेस आ जाएगा कैसे, इन दोनों का डिफरेंस तीन लाख बीस हजार माइनस तीन बीस माइनस चार लाख नाइन्टी वन और डिवाइडेड बाय बेस ले लो, बेस क्या है हमारा तीन बीस इंटू में हंड्रेड, तो कितने आ गए, कितने परसेंट, मेरा अलग क्यों आ रहा है, हाँ twenty eight point four three seven five. एक तो ये हो गया, अभी अभी फॉर्मूला लिखा है हमने, कहाँ चले गया, बार बार किधर चला जाता है, ये लिखा है। एक अगर आपको डीएफएल पता हो तो आप आराम से क्या निकाल सकते हो, परसेंटेज चेंज इन ईपीएस, क्योंकि आपको डीएफएल आप पता चल गया, आपको ईबीआईटी परसेंटेज चेंज पता है, ठीक है, और आपके बाद इसके बाद आपको ईबीटी यानी ईपीएस परसेंटेज ऑटोमेटिकली डिफरेंस आपका आ जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको दो चीजों को पता होना जरूरी है, एक तो हमें पता था पहले से, दूसरा आपको परसेंटेज चेंज इन क्या निकालना पड़ेगा, ईबीआईटी कितना परसेंट चेंज है, और एक आपका फिर ईपीएस निकल सकता है। तो इस वाले सवाल के अंदर देखा जाए तो हम इस मेथड से हमने दोनों चीजें निकाल लिया। दूसरा निकालना, दूसरे वाले जो परसेंटेज वाला मेथड बताया, आप करना चाहते हो तो कर सकते हो। फिर आपको क्या निकालना पड़ेगा, अल्टीमेटली आपको एक और निकालना पड़ेगा percentage change in EBIT. Percentage change in EBIT क्या है, थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा ये, हम बस एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और कुछ नहीं। ग्यारह लाख बीस हजार माइनस बारह लाख ग्यारह हजार नाइन्टी वन डिवाइडेड बाय ग्यारह लाख, सर ये आ गया eight point one two five into में हंड्रेड है एम्प्लाइड, आप मान लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, फॉर्मूला रखना है, percentage D F L is equal to percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT. DFL क्या आया था बताओ, three point five. Percentage change in EBIT, यहाँ ईपीएस रख दो, परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी क्या है eight point one two five, multiply कर लीजिए इसको थ्री पॉइंट फाइव से, तो वही आ गया हमारा। एग्जामिनर आपसे कभी भी ये नहीं कहेगा कि आपको यही तरीके से करना है, वो आपकी मर्जी है। बस इस सवाल में, इस क्वेश्चन में हमें क्या पता चला कि सर अगर हमें सेल्स का परसेंटेज बोले या कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज बोले, बात बराबर होता है, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट और इनके बीच में कॉम्बिनेशन की बात करें तो सेम रेशियो में परसेंटेज चेंज हो रहा होगा, ठीक है ना। अगर हमें और भी, अगर हमें सेल्स निकालने को बोला जाए, क्या हम सेल्स निकाल पाएंगे यहाँ? अगर जब तक हमें या तो कंट्रीब्यूशन का रेशियो दे देता ही है या हमें वेरिएबल कॉस्ट का रेशियो दे देता, किसी का भी दे देता तो हम निकाल पाते। यहाँ पे हमें क्वेश्चन को इसी तरीके से करना होगा। ये वाला जो पार्ट हमने किया है that is ये वर्किंग नोट में चला जाएगा और फेयर पार्ट आपका ये माना जाएगा जो फॉर्मूला लिख के कर सकते हो। आठ लाख इक्यानवे हजार बच्चे बता रहे हैं इंटरेस्ट, आठ इक्यानवे इंटरेस्ट देखना, चेक करो एक बार ठीक से, माइनस करो। नहीं यहाँ पे कैसे बढ़ेगा थोड़ी, इंटरेस्ट भी फिक्स रहता है सर, इंटरेस्ट भी आपका क्या रहता है, फिक्स रहता है, और फिक्स कॉस्ट भी वो बदलता नहीं है। हाँ मैं अब सारे क्वेश्चंस करूंगा। इंटरेस्ट कैसे आया, इंटरेस्ट देखिए आपका कैसे आया मैं बता देता हूं आपको। ये पॉइंट आपने निकाला, ये पॉइंट आपने निकाला, और ये वाला ना आपको देखो, ये वाला आपने गिवन था और ये वाला भी गिवन था, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस हमेशा इंटरेस्ट आएगा। ये डिफरेंस है, क्या है ये डिफरेंस।
डिफरेंस वाला मैंने क्या करा, यहाँ से सिर्फ परसेंटेज इंक्रीज कर दिया। कितने परसेंट, सवाल में खुद कह रहा था पांच परसेंट, तो मैंने पांच परसेंट बढ़ा दिया, इसलिए इंक्रीज का हो गया। अभी और भी खूब सारे क्वेश्चंस करने हैं जो कि समझ में आ जाएगा। कॉलम में E B P B T, PBT तो दे तो रखा है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स है ना, तो इसको ईबीटी कह लो या कह लो पीबीटी, दोनों बात एक ही है। अर्निंग बिफोर टैक्स या प्रॉफिट बिफोर टैक्स, दोनों का मतलब ही एक ही है, ठीक है। चलिए और भी क्वेश्चंस करते हैं फटाफट, बस मुझे अब प्रैक्टिकल क्वेश्चंस ही करने हैं। ये फॉर्मूला बस आपको थोड़ा रिमाइंड कराना था, ये सबसे लास्ट में करेंगे या ये होमवर्क दूंगा, एक मैं करके दिखाऊंगा, बाकी होमवर्क दूंगा। है बहुत सिंपल, बस समझाना है। चलिए आ जाइए इस वाले सवाल पे। हमने लास्ट क्लास में कितने क्वेश्चन कर लिए मुझे तो याद भी नहीं है। डिफरेंस कैसे लेते हैं, जो स्टार्टिंग के क्लास में बताया था, दोनों के बीच का difference divided by base year into में हंड्रेड, ऐसे परसेंटेज डिफरेंस निकल जाएगा। हाँ बिल्कुल, ईपीएस को माइनस करके भी निकाला जा सकता है, ठीक है। पहले यहां देखिए, आप एक क्वेश्चन करते हैं फिर आ जाएंगे फिर उसी पॉइंट पे। मैं फॉर्मेट बना लेता हूं फटाफट, कितने डेटा है ये भी देख लेते हैं, पहले एक बार पढ़ लेते हैं क्वेश्चन, है ना। कहता है the share capital of company, company का शेयर कैपिटल दे रखा है which share of face value दस रुपए का एक, तो मैं यहां लिख देता हूं नंबर ऑफ शेयर्स आ गया तो दस लाख डिवाइडेड बाय दस is equal to one lakh आ गया। The company has a डेप्ट छह लाख दस परसेंट, तो यहां इंटरेस्ट निकाला जा सकता है। इंटरेस्ट इज इक्वल टू छह लाख और दस परसेंट अगर इसका कैलकुलेट करोगे दैट इज साठ हजार। मैं पहले ही निकाल के चल रहा हूं। The sales of the firm तीस हजार यूनिट पर एनम और सेलिंग प्राइस है आपका पांच रुपए एंड वेरिएबल कॉस्ट है आपका तीन रुपए। द फिक्स कॉस्ट दे रखा है आपको दो लाख रुपए। द कंपनी टैक्स का रेट है पैंतीस परसेंट। अब जब टैक्स का रेट दे देना तो उस केस में हमारा ईबीआई, पीबीटी या ईबीआई, ईबीटी और ईपीएस अलग होगा उस केस में, ठीक है, क्योंकि बीच में क्या इन्वॉल्व हो गया हमारा टैक्स वाला पॉइंट आ गया। If sales increase by ten percent calculate, अब सेल्स आपको इंक्रीज करना है तो सर एक पहले परसेंट वाला तो निकाल ले, तभी तो सेल्स इंक्रीज करेंगे हम।
सर प्रेजेंट, प्रेजेंट में कितने यूनिट थे हमारे? सर ये तीन लाख यूनिट। और कहता है अगर हमारा सेल्स दस परसेंट से इंक्रीज हो जाए तो दस परसेंट से इंक्रीज होने का मतलब तीन लाख तीस हजार यूनिट पे बात कर रही है, है ना? समझ में आया पहले दस परसेंट कैसे इंक्रीज हुआ? अब सेल्स की हम बात करते हैं सर, सेल्स कैसे निकालेंगे? तीन लाख इंटू में एक का कीमत पांच रुपए है, सवाल में कह रखा है एक का कीमत कितना है पांच, तो तीन इंटू में पांच पंद्रह लाख। सर माइनस कर दो वेरिएबल कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट कैसे निकालोगे? तीन लाख यूनिट और तीन रुपए का एक यूनिट, क्वेश्चन में गिवन है तीन रुपए एक यूनिट, तो कितने नौ लाख। आप इंक्रीज वाला भी कर दो, थ्री पॉइंट थ्री इंटू में पांच, तो पंद्रह, सोलह लाख पचास हजार, सिक्सटीन पॉइंट फाइव लाख, और थ्री पॉइंट थ्री इंटू में तीन, नाइन पॉइंट नाइन लाख, ठीक है। ये क्या आ गया कंट्रीब्यूशन, कितने आ गए छह लाख। यहां पे क्या आ गया कंट्रीब्यूशन बताओ यहां पे। लास्ट क्लास देखो हो जाए मेरे हिसाब से तो बेस्ट है। कितने छह लाख साठ हजार, आप बताते जाइए बस। छह साठ बिल्कुल सही, छह साठ, छब्बीस लाख लिख दिया एक बच्चे ने, छह साठ, ठीक है। माइनस क्या कर दे हम फिक्स कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट क्या दे रखा है? अब क्या आ गया हमारे पास ईबी IT कितने आ गए चार लाख, ये चार लाख साठ हजार, माइनस कर दो क्या इंटरेस्ट, इंटरेस्ट कितना है हमारा निकाल लिया था साठ हजार और यहां भी साठ हजार। ये क्या आ गया हमारा ईबीटी, ईबीटी क्या आ गया हमारा थ्री और ये आ गया पूरे। अब माइनस क्या कर दो यहां से टैक्स कर दो, टैक्स क्या दे रखा है हमारा पैंतीस परसेंट, निकालो पैंतीस परसेंट, पैंतीस परसेंट टैक्स निकाल लो, थ्री पॉइंट फोर इंटू में थर्टी फाइव परसेंट, हाँ एक लाख उन्नीस हजार, ठीक है। माइनस करने के बाद आ जाएगा टू पॉइंट टू वन लाख, यानी दो लाख इक्कीस हजार। चार लाख पे वन पॉइंट फोर लाख और माइनस करने के बाद टू पॉइंट सिक्स लाख। ये जो है ना ये अर्निंग, इसे अब ईपीएस कहेंगे हम।
अब वैसे ईपीएस कहना टेक्निकली एकदम अगर आप कोई बच्चा जाता है तो वो डिटेल में गलत है, लेकिन एफएम में चलता है, अकाउंट्स में गलत है ईपीएस कहना इसको। इसे बोलते हैं अर्निंग फॉर इक्विटी शेयर। और ईपीएस कैसे निकालते हैं? जब हम इसको डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ शेयर से तो ईपीएस आएगा, बस इतना है। लेकिन बात तो वही आना है परसेंटेज चेंज करने के बाद, ठीक है। तो चलिए पहला पॉइंट पूछा गया है कि परसेंटेज चेंज इन ईपीएस बताइए। तो sir percentage if increase in sales then what the percentage change in EPS, दो तरीके से निकाल सकते हो। एक तो आपके पास ये पता चल गया डिफरेंस लेके, एक आप किसकी मदद से निकाल सकते हो, डीएफएल की मदद से। लेकिन डीएफएल वाले केस में आपको परसेंटेज चेंज किस चीज का भी चाहिए होगा, ईबीआईटी का भी चाहिए होगा आपको, तभी निकाल सकते हो। ऐसे सिचुएशन में मैं क्या करूँगा, सिंपली डिफरेंस लेके निकाल लूँगा। Percentage change in EPS is equal to आपका क्या होगा, डिफरेंस अमाउंट किसका, ईपीएस का, difference EPS divided by base EPS into में हंड्रेड। तो सर डिफरेंस कितना है, दो इक्कीस और दो साठ के बीच का डिफरेंस कितना हो जाता है, उन्नीस, उन्नीस हजार डिवाइडेड बाय दो लाख इक्कीस हजार इंटू में हंड्रेड, बताइए क्या आ गया। हाँ इसका दूसरे मेथड से करना चाहते हो करो, नहीं तो मैं तो कहूँगा ज्यादा उलझने से अच्छा है कि सिंपल। अगर सारा डेटा अवेलेबल हो ना, एक क्वेश्चन दिखाऊँगा उसमें मैं बताऊँगा तो वहाँ वो फॉर्मूला काम आएगा आपका। अगला कहता है degree of operating leverage of two lever, two level, दोनों लेवल पे। तो भैया इसलिए तो डेटा तैयार करा हमने, दोनों लेवल पे degree of operating leverage easily बना सकते हैं, ठीक है ना। चलिए डीयूएल, सर डीयूएल कैसे निकालोगे? अब सबसे पहले ये डिवाइडेड बाई ये है ना, इसको नाम दे दो ए, इसको नाम दे दो बी, इसको नाम दे दो सी। तो ए अपॉन में बी निकाल दो दोनों का, छह बटे में चार, वन पॉइंट फाइव। इसका बता दो अब, सिक्स पॉइंट सिक्स डिवाइडेड बाय हाँ ये उनतीस होगा, उनतालीस होगा शायद, बच्चे कह रहे हैं उनतालीस, चलो ये उनतालीस होगा फिर, ये थर्टी नाइन कह रहे हैं, इसको चेंज कर देते हैं, अब डिवाइड कर दो। और इसका भी आंसर बच्चों ने बता दिया सर, ये आएगा हमारा, ये सेवनटीन पॉइंट सिक्स बता रहे हैं, देखना, ठीक है। और इसका भी बता दो, डिफरेंस गलत ठीक कर लिया गुनगुन मैंने, सभी मैंने ठीक कर लिया, ठीक है। अब ये बता दो ये क्या है आगे, डिफरेंस बताओ। वन पॉइंट निकाल रहे हो या फिर ऐसे ही निकाल रहे हो ना वो? रतनदीप यस यस, प्रभात गुनगुन ठीक कर लिया मैंने। चलो दो पॉइंट डन कर लिया। देखो कितना आसान था। तीसरा डिग्री ऑफ financial leverage मेरे को पता था, इसलिए ना जब leverage वाला क्वेश्चन आता है ना तो डेटा तो पहले तैयार कर लिया करो। अब जो बच्चा पहला क्वेश्चन करेगा पहला निकालेगा, फिर दूसरा करेगा अरे ये भी करना है, फिर तीसरा करेगा। इससे अच्छा एक डेटा हमारा ये तैयार होता है ना, जो मर्जी पूछ लो भाई फटाफट निकाल लेंगे, बस फॉर्मूले लगाना है फिर तो। तो अब क्या निकाल लेंगे हम, डीएफएल क्या हो जाएगा, बी बटे में सी, बताइए। 1.4 आ गया, इसका अगला भी बताएं भाई। वन पॉइंट वन पॉइंट लो, तीनों आंसर्स दे दिए हमने और कुछ नहीं था इसमें। बताइए किसी बच्चे को कोई डाउट इस क्वेश्चन में? एक स्टूडेंट पता नहीं 1.17 कह रहा है, किसका आंसर है एक बार चेक करो भाई, गलत तो नहीं बताया आपने। किसका? इसका 17 है ये, फिर गलत क्यों बताया? अरे यार इसका 17 है। जिनके पास बुक है बुक में भी आप आंसर चेक कर सकते हैं। एक तो ये सबसे ज्यादा ना ऑनर्स वाली बुक देखा है, बहुत बच्चे परेशान रहते हैं, इसका क्वेश्चन कहाँ से शुरू हो रहा है और खत्म कहाँ हो रहा है, आंसर शुरू कहाँ से है। लेकिन अभी तक टैक्समैन को ये बात समझ में नहीं आ रही कि बच्चे कितने परेशान हो रहे हैं। सिंपल सी बुक बनाए थे, प्रोग्राम वाली बुक अच्छी है, सिंपल सिंपल, हाँ। अब महंगी भी कर रखी है और वो स्पेस भी बचा रहे, पता नहीं क्यों। बताइए इस क्वेश्चन में किसी को डाउट? हमने पूरा का पूरा पार्ट कवर कर लिया इसमें, क्लियर? और मेरा मानना है आपके एग्जाम में एग्जैक्टली इसी टाइप के क्वेश्चंस इस बार आने के चांसेस ज्यादा बनते हैं। इस बार के तीन चार चीजें पूछ लिया, और क्योंकि आपका क्वेश्चन 15 या 20 दो में से एक मान के चलो आता है, तो ये 12 नंबर का आएगा, तो 4 4 4 नंबर का दे देंगे वो। क्लियर?
पिछले क्वेश्चन का परसेंटेज चेंज इन ईपीएस यही तो निकाला है, पहले भी ऐसे करा था अब भी ऐसे करा है, पिछला एक एडवांस बताया था, अभी आगे आ जाएगा वो। <coughs> चलिए सर, अब मेरे को लग रहा है मैं बहुत तेजी में नहीं तो नहीं चल रहा। बारह सर क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। कहता है following information available in respect of, आपका एक कंपनी है दत्त, पीवीआर दे दिया, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो, इसका मतलब सर ये कौन सा रेशो है पता है? याद करो सारी क्लासेस इसलिए मैं पहले बता चुका हूं मैं चीजों को, कंट्रीब्यूशन रेशो है। अब सर इसने तो आंसर ही दे दिया, आंसर ही दे दिया इसने। operating leverage निकालना सीखते थे, ये दे रहा है हमें। फाइनेंसिंग leverage निकालना सीखते थे, दे रहा है। इंटरेस्ट लाइबिलिटी दे दिया इसने, टैक्स रेट दे दिया इसने, नंबर ऑफ इक्विटी दे दिया। अब कहता है prepare income statement and EPS. Sir अब पूरा डिटेल आप तैयार करो, इसका कहना ये है। कोई बात नहीं, बड़ा आसानी से कर लेंगे हम इसके पूरे के पूरे डिटेल को तैयार। अगर आप इस फॉर्मेट को आपको याद होता है, जितने बच्चे देखो नए डेली बच्चे एनरोल करते हैं, कुछ बच्चे लेट आ जाते हैं, तो मैं कहूँगा अब तो भाई थोड़ा सा इसमें आगे बढ़ चुके हैं, अगली क्लास में जब हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो उससे एनरोल हो जाएंगे, समझ में आ जाएगा। सबसे पहले मैं फॉर्मेट बना लूं सिंपल। सर सेल्स माइनस क्या करते हैं, बीसी, क्या आता है हमारा कंट्रीब्यूशन, माइनस क्या करते हैं ईबीआईटी, अरे माइनस ईबीआईटी थोड़ी करते हैं, माइनस क्या करते हैं फिक्स कॉस्ट, कोई आए क्या, फिक्स कॉस्ट क्या आएगा आपका ईबीआईटी, माइनस क्या करेंगे सर इंटरेस्ट, क्या आएगा हमारा ईबीटी, माइनस क्या करेंगे हम टैक्स, क्या आएगा हमारा ईएटी, और इसी को हम कर देंगे अर्निंग फॉर इक्विटी। ये बन गया इनकम स्टेटमेंट। इसको हम डिवाइड कर देंगे किससे सर, नंबर ऑफ शेयर से, तो क्या आ जाएगा ईपीएस। अब बस फिल इन द ब्लैंक्स हो गया क्वेश्चन, तो जो जो दे रखा है डिटेल पुट करते जाते हैं। Sir number of equity सर आपका टैक्स रेट थर्टी परसेंट दे रखा है, इंटरेस्ट दे रखा है कितने, आठ हजार। इंटरेस्ट क्या है, आठ हजार। अब इंटरेस्ट किसमें यूज होता है, कौन से leverage में, operating leverage में या फाइनेंसिंग leverage में? फाइनेंसिंग में यूज होता है। आप डीएफएल का फॉर्मूला ओपन करो, क्या होता है हमारा। अब मैं इसको थोड़ा स्टाइल से बदल के करता हूं, मैं कर देता हूं E B I T divided by E B I T minus interest, थोड़ा स्टाइल चेंज कर दिया बस, यही है ना, क्योंकि इंटरेस्ट फैक्टर दे रखा था तो हमने क्या करा सर, इंटरेस्ट थोड़ा सा यूनिक कर दिया यहाँ पे। बताओ इस फॉर्मूले में कोई कमी है या वही थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया, वही है सेम। अब हमें डीएफएल पता है, डीएफएल क्या दे रखा है हमें, financial leverage one point four two one is equal to EBIT question mark है तो ईबीआईटी को ईबीआईटी छोड़ देते हैं, नीचे भी ईबीआईटी क्वेश्चन मार्क है, ईबीआईटी रहने दो, माइनस में इंटरेस्ट दे रखा है आठ हजार, क्रॉस मल्टीप्लाई करने में तो हम शुरू से ही एक्सपर्ट हैं, तो इसको करेंगे तो one point one point four two one EBIT, पहले इसको मैंने इससे किया फिर इससे करो माइनस के करो, बताओ क्या आता है, ग्यारह हजार सिक्सटी एट ये आ गया, इज इक्वल टू क्या रह जाएगा, अकेला रह जाएगा, और जिसके आगे कुछ नहीं होता उसके आगे कौन होता है? <laughs> उसके आगे होता है एक, ठीक है, भगवान नहीं होता, उसके आगे एक होता है। अब कुछ बच्चे बता रहे हैं सर सत्ताईस हजार है, कोई माइनस मल्टीप्लाई गलत तो नहीं करा है, अब देख लो, चेक कर लो एक बार। अच्छा कंट्रीब्यूशन बता दिया शायद सीधा, चलो देखते हैं। अब हम क्या करेंगे, अमाउंट को एक साइड बिना एक्स वाले जैसे हम पहले करते थे, तो इसको अगर हम इधर लेके आए तो हमारा क्या आ जाएगा, ईबीआईटी, लेकिन zero point is equal to, अब सर ईबीआईटी का आंसर निकाल लो, मैं बहुत डिटेल में कर रहा हूं, शॉर्टकट भी कर सकता था, डिवाइडेड बाय, चलो अब बता दो, सत्ताईस हजार, दो छोड़ो ना अब, एक दो रुपए छोड़ो, वो पॉइंट की वजह से आ गया होगा, ठीक है। तो सत्ताईस हजार बच्चों ने निकाल दिया ईबीआईटी। तो सर एक चीज पता चल गया हमें, अब इससे हमें यह भी पता चल जाएगा, बनता जा रहा है, रास्ता बनता जा रहा है। कितने? आठ हज़ार माइनस करेंगे तो उन्नीस। सर टैक्स रेट क्वेश्चन में गिवन है तीस परसेंट, मजे की बात, तो फिफ्टी सेवन हंड्रेड माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा? तेरह हजार तीन सौ। ईपीएस तो ऐसे ही निकल गया, देख लो, डिवाइड करना है बस, है ना। इसको थोड़ा ऊपर करो भाई, अच्छा नहीं लग रहा इतना नीचे, है ना। चलो ईपीएस बाद में करेंगे। अब इससे हमें ऊपर जाना है। अब ऊपर जाने के लिए हमें इसका परसेंटेज दे रखा है कंट्रीब्यूशन का। कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज कितना है? चालीस। लेकिन सर कंट्रीब्यूशन पता तो चले। अब कौन, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, कौन बच्चा बताएगा वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज? वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज क्या होगा? क्वेश्चन में दिया है क्या वेरिएबल कॉस्ट? परसेंटेज नहीं दिया। हमने स्टार्टिंग में देखा था, हम हंड्रेड में से माइनस करके कर सकते थे ना, तो यहाँ पे क्या परसेंटेज होगा हमारा? साठ। वेरी सिंपल। अब सर ये दोनों जो बीच में फिक्स कॉस्ट आ रहा है ना, और फिक्स कॉस्ट का इन्वॉल्वमेंट पता है किसमें होता है? operating leverage में। अब operating leverage का फॉर्मूला ओपन करते हैं, नेक्स्ट पेज पे चल लेते हैं। operating leverage क्या कहता है? कंट्रीब्यूशन, थोड़ा स्टाइल चेंज कर सकते हैं। वैसे ईबीआईटी तो पता ही है, वैसे भी छोड़ो, स्टाइल चेंज करने की जरूरत नहीं है। नहीं तो मैं चाहता ना तो इसको ऐसे भी कर देता, कंट्रीब्यूशन ना कर, कंट्रीब्यूशन रखता और divided by contribution minus FC कर देता, ठीक है। तो जैसे पिछले वाले सवाल में किया था ये भी, लेकिन अब हमें ईबीआईटी पता है तो डायरेक्टली कंट्रीब्यूशन निकाल लेंगे हम। तो सर डीयूएल क्या पता है हमें? सर देखिए डीयूएल दे रखा है one point five, one point five is equal to contribution नहीं पता तो रहने दो सर। ईबीआईटी आपने सत्ताईस हजार निकाला है ना शायद, मल्टीप्लाई करो क्या आ गया? हाँ चालीस हजार पांच सौ आ गया कंट्रीब्यूशन। अगर आप फॉर्मूले पे आ जाए तो ये पता चल गया आपको चालीस हजार पांच सौ। तो अब इनके बीच में क्या रहता है? फिक्स कॉस्ट ही रहता है, क्योंकि आपका ये चालीस पांच सौ आया और ये सत्ताईस है, तो कुछ माइनस करके आया होगा, और दैट इज जो माइनस किया होगा वो क्या होगा सर? हमारा फिक्स कॉस्ट होगा। तो फिक्स कॉस्ट कितने बन गए बताओ? तेरह हजार पांच सौ। बच्चों का जवाब भी आ गया है तेरह पांच सौ, पांच सौ नौ रुपए, एक दो रुपए छोड़ देते हैं, ठीक है, तेरह पांच सौ। अब सर ऊपर जाते हैं, अगर आपको ये पता है तो आप कुछ भी निकाल सकते हो डायरेक्ट जाके, ठीक है। कैसे बताया था फॉर्मूले को रखने के लिए, मैं इधर कर देता हूं फॉर्मूले को रखने के लिए। आपको याद होगा मैंने बताया आपको चालीस पांच सौ है ये, और सेल्स डायरेक्ट निकाल सकते हैं, कितने परसेंट के बराबर है? चालीस। और आप अगर वेरिएबल निकालना चाहते हो तो ऊपर साठ रख दो, और अगर आप सेल्स निकालना चाहते हो तो ऊपर क्या रखो? हंड्रेड। यानी सेल्स का हमेशा परसेंटेज क्या ले लेते हैं हम? हंड्रेड ले लेते हैं। तो बताओ क्या निकालें, सेल्स या वेरिएबल? सेल्स। चलो निकाल लेते हैं सेल्स, फिर डिफरेंस ले लेंगे। कितने हो गए बताओ? एक लाख, एक लाख। अब इनके बीच में क्या होगा डिफरेंस? वेरिएबल कॉस्ट। या तो आप इसका सीधा साठ परसेंट निकाल लो या इन दोनों के बीच का डिफरेंस ले लो। कितने? एक भाई बच्चे तो बता रहे हैं एक लाख ग्यारह हजार दो सौ पचास, कुछ बच्चे एक लाख बारह सौ पचास भी बता रहे हैं। एक लाख बारह सौ पचास ज्यादा बच्चों का है, वही है। चलिए समझ में आ गया। अब देखो स्टार्टिंग में थोड़ा सा मुश्किल लग रहा था, लेकिन हमारा ये जो फॉर्मेट बनाया है ना हमने, ये बेस्ट है। आप एक बार इसको बनाओगे ना तो सीधा सीधा आपको पता चलता जाएगा, इससे ये निकलेगा, इससे ये निकलेगा, और बड़े आसानी से ये हो जाएगा। क्लियर? चले अगले सवाल पे चलते हैं। किसी को डाउट है इसमें बता दो फटाफट से। वेरिएबल कॉस्ट कैसे आया सर? आप डिफरेंस भी ले सकते हैं वेरिएबल कॉस्ट में, या आप इसका सिक्सटी परसेंट भी ले सकते हैं। ये कैसे आया? मैंने इधर ग्रीन मार्कर से करा हुआ है। दूसरा कैसे आया सर? इधर करा हुआ है। चिंता की कोई बात नहीं है। किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो बताइए। क्लियर है? समझ में आ रहा है पूरा? आगे देखें। अच्छा ईपीएस रह गया, ईपीएस भी बताइए दो भाई। दस से डिवाइड कर दोगे तो one point three three. Hand raise का कुछ बच्चों का आ रहा है तो हैंड रेज सबसे लास्ट में लेंगे, जब चैप्टर पूरा हम कर लेंगे ना तो फिर मैं आराम से बैठूँगा और आपसे फिर डिस्कस कर लूँगा। पॉइंट क्या बता दिया? Point four one two. Point four two one कैसे आया? कौन सा पॉइंट फोर टू वन? अरे इसमें से माइनस, इसमें से माइनस किया ना, ये देखो ये इक्वेशन, ये देखो ये पूरा एक इक्वेशन है, इस इक्वेशन को सॉल्व करो आ जाएगा। ये एक है, ईबीआईटी में से माइनस करोगे तो आ जाएगा, इस इक्वेशन को सॉल्व करना आ जाएगा।
Next page, okay done. ये देखिए, अब बच्चे कहेंगे सर हमें कैसे पता चला पहले कौन सा फॉर्मूला ओपन करना है। आप दोनों में से कोई भी कर सकते हो, लेकिन हमेशा ध्यान रखना है हमें उसी फॉर्मूले को पहले लिखना चाहिए जिसकी कोई एक जानकारी, दो जानकारी गिवन हो, क्योंकि दो इंफॉर्मेशन अगर उससे रिलेटेड गिवन होता है तो तीसरा फाइंड किया जा सकता है हमारा। कंट्रीब्यूशन पे 40% निकाला है, ये रहा आपका चालीस पाँच सौ कंट्रीब्यूशन निकाल लिया था, उसके डिवाइडेड बाय 40 इंटू में 100 परसेंटेज को रिवर्स करके डायरेक्टली सेल्स निकाल लिया है हमने। चलिए अब आगे चलते हैं। अरे बस 16 ही क्वेश्चन है, फिर आज ही खत्म हो जाएगा ये तो। चलिए एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। कहता है the following data available X Y Z, sales आपको गिवन है, वेरिएबल कॉस्ट आपको गिवन है, कंट्रीब्यूशन गिवन है, फिक्स कॉस्ट गिवन है। अरे क्या बात है, ये तो बना के दे रहा है हमें पूरा फॉर्मेट। क्या कहता है, using the concept of financial leverage को ध्यान रखते हुए by what what percentage will be taxable income, कहता है what percentage will the taxable income, taxable income का मतलब आपका वो इनकम जिस पर टैक्स देना है, यानी ईबीआईटी। टैक्सेबल इनकम का मतलब क्या होता है, क्योंकि टैक्स किस पे, सॉरी ईबीटी, टैक्स किस पे देते हो आप, ईबीटी पे, क्योंकि आपने अभी निकाला ना earning before interest and tax के बाद फिर इंटरेस्ट माइनस करते हो, तो क्या आप ईबीआईटी पे टैक्स देते हो? नहीं देते सर, पहले इंटरेस्ट माइनस करते हैं वो। तो taxable income if EBIT increase by 6%, बोलता है अगर हमारा ईबीआईटी इंक्रीज हो जाए 6% तो टैक्सेबल इनकम बताओ। तो टैक्सेबल इनकम का मतलब आपसे देख रहे हो कितना घुमा के पूछ रहा है, वो आपसे पूछ रहा है ईबीटी।
क्या पूछ रहा है? ईबीटी। कहता है अगर हमारा छह परसेंट से इंक्रीज हो जाए, क्या इंक्रीज हो जाए सर छह परसेंट से हमारा ईबीआईटी, तो बताओ कि हमारा ईबीटी क्या होगा। अभी बता देंगे निकाल के। पहला क्वेश्चन हो गया ये, ठीक है। अगला कहता है using of concept of operating leverage where the percentage will EBIT increase if there ten percent increase in sales. कहता है अगर सेल्स में दस प्रतिशत का चेंजेस आए तो आप मुझे ये बता दें कि ईबीआईटी में कितना परसेंट इंक्रीज होगा, ठीक है, कितने परसेंटेज इंक्रीज होगा। और ये भी परसेंटेज में ही पूछा है। अब चेंज वाला फॉर्मूला लगाएँगे और फटाफट निकाल लेंगे, लेंदी वाले तरीके से नहीं करने वाले, क्योंकि हमें डीएफएल चाहिए और हमें एक परसेंटेज, जो दो परसेंटेज गिवन है, एक डीएफएल या डीओएल निकाल लेंगे और परसेंटेज चेंज इन ईपीएस और जो भी गिवन है उसके हिसाब से निकाल लेंगे फटाफट। कहता है using the concept of leverage by what percentage will be taxable income increase if sales increase by छह percent, also verify the result. Also verify the result का मतलब क्या होता है, जो हम एक नए टेबल बना के बोलते हैं कि ये ऐसे ऐसे बढ़ा है, जो डिटेल में हम कर रहे थे, तो वो वेरीफाई कहलाता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो सिंपल सी बात है, हम इनकम स्टेटमेंट बना लेते हैं। सर इस प्योर चैप्टर फॉर्मूला भेज देना, मैंने लिख दिया है, आप नोट कर सकते हो, बाकी मैं लिख, आप शायद पढ़ा होगा, मैं भेज दूँगा आपको फॉर्मूला। तो मैं ना इसको देखो दोनों से करके दिखा देता हूँ। अब यहाँ पे सबसे पहले परसेंट जो कि दे रखा है हमें, क्या दे रखा है सर? सेल्स दे रखा है। और मैं ना थोड़ा सा जो जो रिक्वायरमेंट होगा ना डिटेल इधर चलते जाएँगे, ठीक है। क्या दे रखा है हमें? सेल्स। सेल्स कितने? आप सब कुछ दे ही रखा है, फिर भी हम लिख लेते हैं सेल्स दो लाख। एक बार इस फॉर्मेट को ही लिख लें, माइनस बीसी कितना है, और इसके मजे की बात है ये दे दिया है आपको, तो माइनस करोगे तो कंट्रीब्यूशन आ जाएगा एक चालीस, ये आ गया कंट्रीब्यूशन। और ये कितने परसेंट होगा? मैं बस एक नॉलेज टेस्ट कर रहा हूँ, सत्तर परसेंट, ठीक है। लिखना नहीं है आपको, बस मैं एक नॉलेज के पर्पस के लिए आपको लिखता जा रहा हूँ। Minus fix cost, fix cost question में गिवन है एक लाख, माइनस करोगे तो क्या आएगा? चालीस हजार, दैट इज ईबीआईटी।
माइनस क्या कर दो सर? इंटरेस्ट माइनस कर दो। इंटरेस्ट क्या है क्वेश्चन में? पाँच हजार। क्या आ गया हमारा? पैंतीस हजार। ये क्या हो गया हमारा? ईबीटी या फिर टैक्सेबल इनकम। एक और नाम सीखा हमने इसमें, इसी को क्या बोलते हैं हम? टैक्सेबल इनकम। अब टैक्स दे रखा है आपको, जो भी अब टैक्स लगेगा ना तो इस पे लगेगा, हालाँकि हमें बोला हुआ नहीं है। अब हम सिंपल सिंपल तीन चीजें निकाल लेते हैं। सर क्या निकाल लो? डीओएल। कुछ बच्चे लास्ट में देखेंगे ना बोलेंगे पता नहीं क्या चल रहा है। DOL, degree of operating leverage, degree of financial leverage. फटाफट आंसर बता दो, आंसर बताओ फटाफट। सर प्लीज प्रोग्राम वालों की बुक के पीडीएफ पीडीएफ कहाँ से आएगा? बुक खरीदनी पड़ेगी भाई, बुक के पीडीएफ किसी का नहीं है, खरीदनी पड़ेगी बुक तो। कितने? थ्री पॉइंट और डीएफएल वन पॉइंट वन फोर, सही सही बता रहे हो ना? डीसीएल डीसीएल थ्री पॉइंट, हाँ वही हो गया, चार ही हो गया, नाइन नाइन चार ही हो गया, लो चार लिख देता हूँ, ठीक है। अब हम क्वेश्चन पढ़ते जाएँगे और करते जाएँगे, दोनों तरीके से करके दिखा दूँगा, लॉन्ग भी और शॉर्ट भी। और शॉर्ट की बात करूँ, पहले शॉर्ट कर दूँगा, पीछे अगले पेज पे शॉर्ट कर देता हूँ मैं, अगले पेज पे शॉर्ट करेंगे, फिर यहाँ पे लॉन्ग प्रोसेस कर दूँगा। और मेरे हिसाब से तो शॉर्ट ही कर देना ज्यादा बेनिफिट रहेगा। सबसे पहले क्या दे रखा है ये परसेंटेज चेंज इन, कहता है कि आपका क्या परसेंटेज चेंज होगा ईबीटी में अगर हमारा ईबीआईटी का 6% इंक्रीज हो जाए। इंक्रीज का मतलब चेंज ही दे रखा है। तो सर ईबीआईटी और ईपीएस, ईबीआईटी और ईबीआईटी, ईपीएस या ईबीटी किससे रिलेटेड है सर? ये डीएफएल से रिलेटेड है। डीएफएल का एक और फॉर्मूला होता है percentage change in EBT divided by percentage change in EB. अब सारी जानकारी गिवन है। du डीएफएल निकाल लिया भाई, क्या निकाला? One point four one four is equal to EBIT का परसेंटेज चेंज नहीं पता, यही तो पूछा है। सॉरी ईबीटी का, मैंने ईबीआईटी ईबीआईटी दे रखा है कितने परसेंट? छह परसेंट। मल्टीप्लाई करिए, सिक्स पॉइंट एट फोर, ये आ गया लो आंसर। ये ज्यादा बढ़िया है, आपको इसी को फॉलो कर लो जब परसेंटेज वाला हो। सीख तो दोनों ही लिया आपने, मैं डिटेल वाला नहीं कर रहा, वेरीफाई वाला अगले पेज पे कर देंगे, या तो आपको बता दूंगा, आप खुद कर लोगे वेरीफाई। अब दूसरा बोलता है व्हाट द परसेंटेज leverage, आप operating leverage के हिसाब से बताइए, और नहीं भी बोलता तो भैया यहाँ पे बोला है इसने financial leverage से बताओ, ये लाइन नहीं भी लिखता तो हमारे पास दिमाग है कि भाई ये दोनों इसी के बीच का बात कह रहा है तो हम निकाल लेंगे, ठीक है ना। यहाँ कहता है ऑपरेटिंग, कहता है व्हाट परसेंटेज चेंज अगर हमारा सेल्स कितना इंक्रीज हो जाए टेन परसेंट, तो सर हमारा operating leverage का फॉर्मूला होता है percentage change in EBT EBIT divided by percentage change in sales. ये आ गया आपका three point five percentage change in EBIT. क्या था sir percentage change in EBIT? Ten है, नहीं सेल्स दे रखा है, ये तो निकालना ही है भाई, डिवाइडेड बाय ये टेन है तो पैंतीस परसेंट। आप आंसर को भी मैच करते जाइएगा अपने बुक से, ठीक है। अगला क्या कहता है, using the concept of leverage, बोलता है भैया leverage का कॉन्सेप्ट लगा लो जो मन में करता है। What the percentage taxable income, taxable income यानी फिर से क्या पूछ रहा है वो, ये क्या परसेंटेज चेंज होगा अगर हमारा क्या चेंज हो जाए, sales by six percent. Sales किससे चेंज हो जाए हमारा सिक्स परसेंट। तो मेरे हिसाब से आपको थोड़ा थोड़ा याद हो तो combined leverage में सेल्स भी आता है, combined leverage में क्या क्या आता है, सेल्स भी और ईबीटी भी आता है। तो डीसीएल क्या होता है, percentage change in EBT divided by percentage change in sales कह लो, कंट्री कह लो, मैंने बताया था। चलिए डीसीएल क्या है चार, और परसेंटेज चेंज इन सेल्स आपको दे रखा है कितने, सिक्स, और परसेंटेज चेंज इन ईबीटी तो चौबीस आ गया। लीजिए जी फटाफट आंसर। बुक में शायद मैंने क्योंकि पॉइंट नाइन नाइन को कुछ चेंज किया था तो चौबीस पॉइंट वन या तेईस पॉइंट निन्यानवे ऐसा कुछ आ सकता है। हमने तीनों के तीनों के जवाब दे दिए, अब ऐसा कुछ बचा ही नहीं कि इसको जवाब दें। और कहता है ऑल्सो वेरीफाई, वेरीफाई का मतलब आपको तीन कॉलम और क्रिएट करने होंगे, सुन लो, नहीं लास्ट वाले को वेरीफाई बोलता है, एक कॉलम और क्रिएट करने होंगे। लो मैं कर ही देता हूं वेरीफाई। अरे मैं वेरीफाई करने के लिए इधर कॉलम ही बना लेता हूँ एक। साइड हो जाओ भाई, और इधर कॉलम एक। ये वाला जो कॉलम बना रहा हूं मैं, ये वेरीफाई के लिए बना रहा हूं। कितने परसेंट सेल्स इंक्रीमेंट लगा? दस परसेंट, यानी कितने हो जाएंगे? आप ध्यान देना, मैं जल्दी जल्दी कर दूंगा इसको। सर सेल्स में इंक्रीमेंट, क्योंकि इस वाले क्वेश्चन में सिर्फ वेरीफाई बोल रहा है, सेल्स में इंक्रीमेंट छह परसेंट है भाई, बताते जाओ, मैं दस कर देता अभी। छह बारह, दो लाख बारह हजार हो जाएगा ये, हाँ कि नहीं? तीसरे पॉइंट को वेरीफाई करना है बस, ठीक है। इसके बाद अगर ये है तो इसका तीस परसेंट निकाल लो, कितने हो जाएंगे? चार बारह चार सॉरी बारह का कितना होगा तीस परसेंट? हाँ अरे क्या बात कर रहे हो, बारह ये होगा। अब बताओ माइनस करके, और माइनस करो, ये इंटरेस्ट इंटरेस्ट आ गया। अरे ये ये भी माइनस नहीं कर पा रही है, पांच हजार माइनस करो, चलो बन गया स्टेटमेंट। अब वेरीफाई कर दो कि कितना चेंज होगा। तो हम कैसे निकालते थे, डिफरेंस ले लेते थे दोनों में, तो कितना डिफरेंस हुआ, परसेंटेज चेंज इन ईपीएस या ईबीटी कह लो, तो डिफरेंस अमाउंट हो गया हमारा पैंतीस और तिरतालीस, कितने हो गए डिफरेंस लेना, डिवाइडेड बाय पैंतीस और आठ और इंटू हंड्रेड, तो क्या आ जाएगा साहब, वेरीफाई हो गया बस। प्रैक्टिस देखो करना पड़ेगा मेरे हिसाब से, जितने भी बच्चे रेगुलर क्लास में है ना स्टार्टिंग से, तो उनको लगेगा हाँ क्वेश्चन जैसे जैसे मैं कराता जा रहा हूँ तो क्लियरिटी बढ़ती जा रही है। एक बार आप भी इस क्वेश्चन को प्रैक्टिस करोगे तो बिल्कुल लगेगा ये तो आसान है, हो ही गया ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर था चौदह, किसी को डाउट है क्या? चौबीस परसेंट, तिरतालीस पांच सौ, अड़तालीस चार सौ सभी बच्चों ने निकाल के बता दिया था। चलिए अरे अगला क्वेश्चन पंद्रह, सोलह में क्या है, सोलह भी कर देंगे, दो मिनट का काम है। चलिए find the operating leverage, data given है, sales, variable cost, fix cost, ये लो एक पार्ट। दूसरे पार्ट में कहता है फाइंड द financial leverage, अगर डेटा गिवन है net worth, debt equity ratio given है और इंटरेस्ट गिवन है आपको रेट और ऑपरेटिंग प्रॉफिट। ऑपरेटिंग प्रॉफिट का मतलब होता है सर ईबीआईटी, E B I T, ये सारे नाम जो लिख रहा हूं ना, ये सारे आपको पता होना चाहिए। ऑपरेटिंग प्रॉफिट का मतलब क्या होता है, ई बी आई टी। कहीं पे आप जब नोट्स बनाओगे तो जितने नाम लिखे हैं ना उनके डिफरेंट डिफरेंट, क्योंकि पेपर में कोई भी नाम यूज हो सकता है आपका। चलिए फटाफट से पहले स्टेटमेंट ही बना ले हम। ये दो क्वेश्चन है ना, शायद दो पार्ट है ना, तो स्टेटमेंट का एक बनाए फिर फॉर्मूला लगा के कर देते ना, फिर भी एक तो छोटा सा बनाना पड़ेगा। नहीं बुक में तो देखो बहुत चीजें शॉर्ट में भी कर देते हैं, मेरे को तो, मुझे तो डिटेल में कराना पड़ता है ना। सेल्स बताइए कितना है सर, माइनस में वीसी कर दीजिए साठ परसेंट, दैट इज बचा कितने, बीस हजार। ये आ गया कॉन्ट्री, माइनस कर दीजिए एफसी बारह हजार, दैट इज आ गया आठ हजार। ये आ गया ई बी आई टी और डी ओ एल निकाल दीजिए, country divided by E B I T, करिए डिवाइड, करो डिवाइड एक बार, हाँ टू पॉइंट फाइव आ गया पहले का आंसर। अब देखो डेट इक्विटी रेशियो का फॉर्मूला लिख देता हूं, आपके लिए नई बात नहीं है ये। इसका फॉर्मूला होता है डेट अपॉन में, ये आपने बारहवीं क्लास में करा हुआ है और अभी सेमेस्टर में कॉर्पोरेट में भी कई जगह पे पूछा गया है ये डेट इक्विटी रेशियो, और इवन दो क्वेश्चन भी आ गया था रेशियो का एक बार। तो डेट इक्विटी रेशियो का फॉर्मूला जिसको नहीं पता, पहले नहीं पढ़ा हुआ, तो सिंपल सी बात है, एक फॉर्मूला होता है हर रेशियो निकालने का, डेट इक्विटी का डेट अपॉन में इक्विटी, बस एक ही फॉर्मूला है ये, इसके अलावा कुछ नहीं है। अब डेट इक्विटी रेशियो आपको दे रखा है three by one is equal to debt नहीं पता, डेट का मतलब डेट, और सर यहां पे आपका नेटवर्थ का मतलब होता है इक्विटी, नेटवर्थ का मतलब होता है इक्विटी, हमेशा याद रखना, मैं कुछ चीजें नाम लिखता जा रहा हूं। इक्विटी कितने हैं तो डेट निकल जाएगा यहां से। सर डेट क्यों निकाल रहे हो? सर इंटरेस्ट निकालने के लिए, क्योंकि डिग्री ऑफ financial leverage पूछ लिया इसने, और financial leverage के लिए आपको इंटरेस्ट तो जानना बहुत जरूरी है, बिना इंटरेस्ट के तो बात ही नहीं बनेगी। पिछहत्तर लाख आ गया सर, डेट का परसेंटेज दे दिया बारह परसेंट, तो इंटरेस्ट क्या आ जाएगा यहाँ?
नौ लाख। अब question number part number two करते हैं। सर हमें ईबीआईटी पता है, सवाल में ऑपरेटिंग प्रॉफिट दे रहा है कितने लाख रुपए ये बीस लाख। इसको दूसरे मार्कर से कर लेते हैं, इसको व्हाइट से करते हैं, ठीक है। और इंटरेस्ट पता है हमें, निकाला है सर, पता नहीं था, निकाला है। कितने आ गए? ग्यारह लाख। ये क्या आ गया? ई। अब तो डिवाइड कर दो, वन पॉइंट नाइन वाइन हुआ कुछ आएगा देखो। अरे बीस डिवाइडेड बाई ग्यारह कर दिया करो ना, जीरो भूल जाए करो। वन पॉइंट एट वन क्यों अलग आ रहा है? ठीक है। सभी बच्चों का आंसर आ गया, ये क्वेश्चन भी डन। नीशु आपका नाइन वन आ रहा है, नाइन वन नहीं आना चाहिए, एट वन आना चाहिए। चलिए लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन में क्या कहता है, the following detail banker given है हमें, कोई बात नहीं। Operating leverage, financial leverage, interest दे रखा है, कॉर्पोरेट टैक्स का मतलब इनकम टैक्स ही होता है, इनकम टैक्स को ही कॉर्पोरेट टैक्स बोल देते हैं हम। इसके बाद variable cost percentage sale sixty percent, prepare income statement of the company. मैं पता है इसको क्यों कर रहा हूं, क्योंकि अगर मैंने आपको दिया तो बच्चा डाउट ले आएगा और फिर अगली क्लास में मेरा मन है मैं न्यू चैप्टर कराऊं। हालांकि ये सेम टाइप का क्वेश्चन किया है शायद हमने आज, है ना। पहले फॉर्मेट बना लेते हैं sir. Sales minus variable cost क्या आएगा, कंट्रीब्यूशन माइनस एफसी क्या आएगा, ईबीआईटी माइनस में इंटरेस्ट क्या आएगा, ईबीटी। और कुछ पूछा है इसने, प्रिपेयर इनकम स्टेटमेंट करना है, ईबीटी टैक्स दे रखा है, माइनस में टैक्स आ जाएगा ईएटी। अब जो जो जानकारी है सामने फिल करता जाऊंगा। सर इंटरेस्ट दे रखा है बीस लाख, इंटरेस्ट दे रखा है ठीक है। अब सर कौन सा फॉर्मूला ओपन करें, ऑपरेटिंग या फाइनेंसिंग? फाइनेंसिंग leverage क्योंकि इंटरेस्ट है। DFL divided by minus interest, ये फॉर्मूला बना लिया हमने। सर डीएफएल कितना है हमारा पता है, दो, ये आसान है। EBIT divided by EBIT minus बीस लाख, क्रॉस मल्टीप्लाई करो टू ईबीआईटी माइनस चालीस lakh is equal to EBIT. अब इधर माइनस करोगे तो बचेगा अकेला EBIT is equal to forty lakh plus में हो जाएगा। तो ईबीआईटी आ गया हमारा, और ये आता है माइनस करने के बाद, तो इसको माइनस करने के बाद आ जाएगा, टैक्स दे रखा है आपको पचास परसेंट, तो पचास परसेंट आएगा, इसमें तो कैलकुलेटर भी नहीं चाहिए। अब ऊपर चलते हैं, एफसी दे रखा है, नहीं दे रखा। एफसी के लिए कौन सा फॉर्मूला लगा लें, डीओएल ई कंट्रीब्यूशन। सर उसका डेप्ट बता दो एक बार, सिक्स पॉइंट वन अभी बता देते हैं। कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी, तीन is equal to country EBIT क्या था, चालीस लाख, मल्टीप्लाई करो वन पॉइंट एक सौ बीस लाख, एक करोड़ बीस लाख यानी एक सौ बीस लाख, ये आ गया एक सौ बीस लाख, एक सौ बीस लाख। अब एफसी क्या आएगा, अस्सी लाख, सही तो है हाँ। अब इसके बाद हमारा वेरिएबल कॉस्ट कितने परसेंट है, तो ये कितने परसेंट होगा, तो निकाल दो आप, हंड्रेड परसेंट सेल्स हो जाएगा, एक सौ बीस लाख इंटू में सौ डिवाइडेड बाय साठ, साठ है ना, नहीं चालीस, तीन सौ लाख है ना, और साठ परसेंट निकाल दो एक सौ अस्सी लाख, तो एक सौ बीस आ गया, हो गया।
थ्री करोड़ वन पॉइंट टू, ठीक है ठीक है ठीक है। आ, प्रथम ने बोला सर उसका एबिट बता दो एक बार, किस क्वेश्चन का आप क्वेश्चन नंबर भी लिख दो, ठीक है। आगे आए, सारे क्वेश्चन हो जाता है। अब एक बार स्टार्टिंग से देख रहे हैं कोई बीच में रह तो नहीं गया। एक क्वेश्चन रह गया था मुझे याद है, नहीं एक और भी रह गया, वो होमवर्क में दूंगा, ये रह गया। इस क्वेश्चन को देख के ना बच्चे डर जाते हैं। सर कौन सा क्वेश्चन है जिसको देख के डर लग जाता है बच्चों को? ये, और पेपर में आया हुआ है ये क्वेश्चन, और इतना आसान है, फॉर्मूला पुट करना है आपको। चेंज इन सेल दे रखा है, change in EBIT, change in क्या निकालना है देखो, operating leverage तीनों का है, दो ही है, combined leverage. तो फॉर्मूला हर किसी का अलग अलग निकालोगे, यानी आपका मैं सिर्फ फर्म ए का बता दूं, ए का क्या आएगा operating leverage, क्या होता है formula, percentage change in EBIT divided by percentage change in sales, है ना। तो सर पहले पॉइंट का देखो एक आंसर क्या आएगा, परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी दे रखा है 25 डिवाइडेड बाय 27, आंसर बताते जाओ। बी का क्या आएगा 24 डिवाइडेड बाय 25, सी का क्या आएगा 21 डिवाइडेड बाय 23, डी का क्या आएगा 23 डिवाइडेड बाय 21। फटाफट फटाफट बता दो। Nine two zero point zero point, रुक क्यों गया अभी तो फटाफट बता रहे थे। नाइन फाइव, बस। डीएफएल होमवर्क हो जाएगा, डीएफएल भी। तो आपको ये क्वेश्चन देख के वैसे मुश्किल लगेगा जिन बच्चों ने परसेंटेज चेंज वाला फॉर्मूला ना किया हो, क्योंकि बहुत बच्चे ऐसे करते हैं ना, फर्स्ट क्लास देखा यार सब समझ में आ गया छोड़ो आगे बढ़ते हैं, ये चैप्टर तो हो ही जाएगा अब, फिर वो परसेंटेज चेंज वाला यहाँ पे काम आएगा, दूसरा कोई तरीका ही नहीं है सर इसका, ठीक है। चलिए ये भी हो गया। अब देखते जाते हैं कौन सा रह गया, कौन सा रह गया, ये भी कर लिया। ये होमवर्क दिया था, हो गया था, ये तो आसान था, पिछली क्लास में बता दिया बच्चों ने, हो गया। ये भी हो गया था, क्लास में ही हो गया ये तो। ये होमवर्क दिया था, बताओ हो गया सिक्स, सिक्स पॉइंट नाइन।
सिक्स पॉइंट नाइन हो गया। Yes sir. Sir six point one zero में परसेंटेज चेंज इन ईपीएस इक्यानवे हजार कैसे आया? अरे इक्यानवे हजार तो डिफरेंस था, अभी आ रहे हैं आगे। अब ये क्वेश्चन रह गया, ये कह रहा है इक्यानवे हजार कैसे आया, और इक्यानवे हजार देखो ऐसे आया, इन दोनों का डिफरेंस इक्यानवे हजार है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन होमवर्क है, मैं इसको बताता हूं कैसे करना है। देखो फिक्स कॉस्ट दे रखा है आपको कितना, अरे फिक्स कॉस्ट ध्यान देना, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, मैं करवा नहीं रहा इसलिए। फिक्स कॉस्ट कितना है, हजार। एक बार आपको प्लान वन के साथ ये फिक्स कॉस्ट लगा के करना है, एक बार प्लान टू के साथ ये फिक्स कॉस्ट लगा के करना है, एक बार प्लान थ्री के साथ यही फिक्स कॉस्ट लगा के करना है पूरा। सर डेट किसके इंटरेस्ट के काम आ जाएगा निकालने के, इक्विटी। क्वेश्चन में क्या कहता है, X Y Z three financial plan one two three plan है, calculate the operating financial leverage और फर्म बेसिस फॉलोइंग इंफॉर्मेशन अवेलेबल, ठीक है। आपको यूनिट ऑफ प्रोडक्शन दे दिया, सेलिंग प्राइस दे दिया, वेरिएबल कॉस्ट दे दिया, ये तो दे गिवन ही है। एक फिक्स कॉस्ट से कितने क्वेश्चन बने, तीन। फिर अब दूसरे फिक्स कॉस्ट को उठाना है, फिर तीन बार करना है, कितने क्वेश्चन हो गए, तीन और तीन छह। अब फिर इस फिक्स कॉस्ट को निकालना है, फिर तीन बार करना है, यानी सर ये अकेला नौ क्वेश्चन के बराबर है। नहीं आया हुआ एग्जाम में पिछले साल मेरे ख्याल, अभी तो मैंने सॉल्व करके दिया था ये पेपर में, कब दिया था, शायद पिछले से पिछले साल ही आया था एग्जाम में ये पेपर में। मैं पेपर बना रहा था तो मैंने देखा था कि इसमें सॉल्यूशन जब मैं कर रहा था तो आया हुआ है, ऐसा नहीं है बोलना कि नहीं आया हुआ, आया हुआ है पेपर में टेन ईयर में। हो जाएगा ये क्वेश्चन, बस इसके अंदर आपको ज्यादा बार मेहनत करनी है, उसका कुछ है नहीं, वो तो करना ही पड़ेगा सर। बीसीडी में सर वैल्यू गलत डाल दिया है मैंने, बच्चे कह रहे हैं सर बीसीडी में वैल्यू गलत डाल दिया, चलो चलो देखते हैं। आप लोग ध्यान नहीं देते ऑफलाइन वाले बच्चे, ऑनलाइन वाले ज्यादा अलर्ट हैं। बी में क्या डाला, चौबीस, अरे हाँ ये चौबीस ले लिया, बत्तीस लेना था ना भाई, ये सब गलत हो गया क्योंकि मुझे लेना था बत्तीस, छत्तीस और चालीस, ठीक है। तो सही हुआ गलत होमवर्क में मिल जाएगा आपको ये, ठीक है। वो वैल्यू गलत ले लिया मैंने। सिक्स पॉइंट नाइन का इंटरेस्ट वाला पार्ट बता दो, सिक्स पॉइंट नाइन सर अगली क्लास में नए चैप्टर करने वाले हैं हम, बिल्कुल है। 6.9 में इंटरेस्ट वाला पार्ट देखिए बता देते हैं, अभी लेते हैं, हैंड रेज वालों का भी डाउट लेते हैं। देखो डिबेंचर दे रखा है आपको और ये दे रखा है आपको लोन का अमाउंट, तो कंपनी ए का कैसे निकलेगा, 4 5 और उसके ऊपर 12%, तो इंटरेस्ट आ जाएगा सर 4 और 12% कितने बनते हैं, 48। ये कंपनी ए का बन गया। और कंपनी बी का ऐसे निकाल दोगे 6,50,000 पे इंटू में 12%, 12% ही ना, हाँ जो भी आएगा व्हाट एवर, ये इंटरेस्ट आ जाएगा। सर प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग की क्लास है, वो रिकॉर्डेड क्लास होगी, प्रिंसिपल ऑफ मार्केट की लाइव क्लास नहीं होगी। सुनैना अठहत्तर अठहत्तर अठहत्तर, अच्छा 78 ये बता दिया, ये 78 आएगा, ये 78 आ गया। जिस बच्चे का डाउट था क्लियर हो गया वो।